Hello and Jai Hind student, welcome back to your own channel Sir Tarun Rupani. Yes, you are back and back with a bang for all biology one shot. Yes, मैं यही कहूंगा, ये पढ़ लिया बायोलॉजी में तो मतलब सब कुछ पढ़ लिया। हाँ, हम बायोलॉजी को आज ही फिनिश कर देंगे, क्योंकि जो कल करे सो आज कर, और जो आज करे सो अब, क्योंकि पल में परलय होएगी, बहुरी करेगा कब। क्या बात है। चलिए, आप वाकिफ हैं इस साखी से, क्या कहते हैं, और आपके पास है गोल्डन टाइम। हाँ, अगर आपको लगता है कि बायोलॉजी से पहले आप थमने वाले हैं, रुकने वाले हैं, तो आप मेरे सच्चे सुपरस्टार्स नहीं हो सकते हैं। मेरा सच्चा सुपरस्टार तो वही है जो जब तक फाइनल बोर्ड नहीं दे देता है, अपना लास्ट पेपर भी नहीं देता है, और वो भी पूरे ताकत, पूरे जोश, पूरे एनर्जी के साथ नहीं देता है, मैं मानूंगा कि उसने अपने आप को let down किया, अपनी एनर्जी को, अपने हिम्मत को, अपने ताकत को let down किया। और सुपरस्टार हो तो सुपरस्टार बनो, फोड़ करके आखिरी तक रखना है, और साइंस का एवरेज इंप्रूव करना है तो बायोलॉजी को भी बेस्ट बनाना है। हमारे बायोलॉजी में जो मार्क्स कट रहे थे पहले, हाँ, अपनी मिस्टेक से सीखना है। आपने प्री बोर्ड्स में देखा कि आपके कहां मार्क्स कट रहे थे, आपने अपनी प्री बोर्ड की आंसर शीट्स देखी, उससे सबक लेते हुए कि कहां कमी रह गई, उसको कवर करना है, उसको और बेटर ऑन करना है, और ये मेक श्योर करना है कि बायोलॉजी को फुल से कम कुछ नहीं। चलिए इसी के साथ सीरीज शुरू करते हैं। एंटायर बायोलॉजी, एंटायर बायोलॉजी एक शॉट में, एक ही बार में, वो भी लगातार करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं, और आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि एक भी पार्ट मिस आउट मत करिएगा, क्योंकि biology is all about diagrams. हाँ, कोई भी डायग्राम जिसे आपको लगता होगा कि अरे इसमें से क्या आएगा सर, जी हां, वही डायग्राम आ जाएगा। और डायग्राम सिर्फ लेबलिंग के लिए नहीं आएगा, डायग्राम ड्रॉ करने को भी आ रहा है। तो प्लीज अपने, यस, अपने हाथ को थोड़ा सा घुमाइए, ड्रॉ करना शुरू करिए। प्लीज कॉमन डायग्राम्स जिसके बारे में मैं कहूंगा ड्रॉ करिए, प्लीज उसको ड्रॉ करिएगा, और जिसके बारे में कहूंगा लेबलिंग के लिए है, प्रैक्टिस के लिए, तो उसको लेबलिंग के नजर से देखिएगा। चले स्टार्ट करते हैं। तो पहला चैप्टर हमारा है cell cycle and cell division. अगर सेल साइकिल शुरू करने से पहले आपको एक, एक स्पेसिफिक फिगर दिखा दूं तो हाँ, ये फिगर होगी आपके लिए ये वाली। चलिए क्या होगी फिगर देखिए।
हाँ, आपने देखा कि ये तो एक एनिमल सेल का आउटर सेल मेम्ब्रेन सेल ने बना दिया। हाँ, एनिमल सेल में बना रहा था। आपने देखा कि बड़ा सा न्यूक्लियस भी सर ने बना दिया है, ठीक है। तो एक सेल के तीन कंपोनेंट्स टिपिकली पाए जाते हैं। मैं तीन कंपोनेंट्स आपको बता दूं जो हर सेल के अंदर होते हैं। पहला, all cell contains cell membrane. Cell membrane is also called as plasma membrane. All cell contains cytoplasm, the semi-liquid substance in which all organelles are there, and the innermost darker part called as nucleus. तो हर सेल में ये तीन पार्ट्स होते हैं। चलिए, ये है typical parts, typical parts of all cell. कोई भी सेल, प्लांट सेल हो, एनिमल सेल हो, हर सेल में ये टिपिकल पार्ट्स आपको मिलेंगे, ठीक है। हमारा टॉपिक क्या है, आइए ध्यान दीजिए। हमारा टॉपिक है इसमें न्यूक्लियस पर, हमारा फोकस है इस पर, न्यूक्लियस पर। ध्यान से देखिएगा, न्यूक्लियस के अंदर डेंस लिक्विड भरा हुआ है। क्या ये डेंस लिक्विड, थिक लिक्विड, मैं डॉट से रिप्रेजेंट कर रहा हूं, खूब भरा हुआ है, खूब होगा इसके अंदर, पूरे में भरा होगा। सेंटर में एक डार्कर सा ओवल या सर्कल बना होगा और कुछ आपको थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स ऐसे नजर आएंगे। हाँ, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर कंबाइंड भी हो सकते हैं और ऐसा लगेगा कि किसी ने छोटे-छोटे, हाँ, अर्थवॉर्म छोड़ दिए हैं इसके अंदर। अगर मैगी नूडल्स अच्छा लगता है तो सोच लो बहुत सारा इसके अंदर मैगी नूडल्स पड़ा हुआ है, ठीक है। अब आप जो चाहे सोच लें क्या है ये स्ट्रक्चर। आइए एक एक करके सारे पार्ट्स को समझेंगे। ये समझ लेंगे तो मैं प्रॉमिस कर रहा हूं आपको आगे सेल साइकिल, माइटोसिस समझना इजी हो जाएगा। तो एक न्यूक्लियस को आपने देखा, मैं अभी पूरा डॉट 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 नहीं भर रहा हूं। तो न्यूक्लियस के अंदर आपको ये जो डॉट डॉट दिख रहा है ये है न्यूक्लियोप्लाज्म। क्या है? न्यूक्लियोप्लाज्म, जो कि dense liquid inside the nucleus है। ये जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये थ्रेड कुछ और नहीं, ये है क्रोमैटिन फाइबर या सिंपली क्रोमैटिन।
ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है, इसी में है जेनेटिक मटेरियल। और जो सेंटर मोस्ट में दिख रहा है ये, ये है न्यूक्लियोलस। क्या है ये? न्यूक्लियोलस। एक तरह से इन सबका कंट्रोल सेंटर है इसके पास। और ये जो आउटर मोस्ट बाउंड्री है, न्यूक्लियस की जो आउटर मोस्ट बाउंड्री है, इसका नाम है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। चार पार्ट्स आपने देख लिए, थोड़ा ध्यान से चारों पार्ट्स पे फोकस करिए। चार पार्ट्स मैंने आपको दिखा दिए न्यूक्लियस से जुड़े हुए, एक दो तीन चार। क्रोमेटिन फाइबर जो कि थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है, ठीक है, यही, यही क्रोमेटिन फाइबर क्रोमेटिड्स बन जाएंगे, सिस्टर क्रोमेटिड्स बन जाएंगे, डबल्ड और कंडेंस हो जाएंगे ड्यूरिंग सेल डिवीजन स्टेज। जब सेल डिवाइड करेगी, जब आरएनए डीएनए मटेरियल क्या हो जाएगा, और ब्रेक डाउन होगा और सिंथेसाइज होगा, हम इसे कहेंगे, हाँ हम इसे कहेंगे डिवीजन स्टेज। जब ये डिवीजन स्टेट में आएगा तो ये क्रोमेटिन नहीं रहेगा बल्कि क्रोमेटिड्स बन जाएगा और क्रोमोसोम्स बन जाएंगे। जी क्या बन जाएंगे? क्रोमोसोम्स बन जाएंगे। यही बनेगा ये क्रोमेटिन फाइबर जो थिन दिख रहा है, थ्रेड लाइक दिख रहा है, वो थिकन्ड हो जाएगा, कंडेंस्ड हो जाएगा, बन जाएगा क्रोमोसोम्स। क्लियर है स्ट्रक्चर? आइए अब आपको ले चलते हैं सेल साइकिल की ओर। ये आपको स्ट्रक्चर की जरूरत पड़ने वाली थी, इसीलिए मैंने दिखा दिया। चलिए, तो एक सेल में न्यूक्लियस है और न्यूक्लियस के अंदर मौजूद होता है डीएनए, ठीक है। डीएनए किसके अंदर है? डीएनए क्रोमोसोम्स के अंदर है। डीएनए का फुल फॉर्म है डीऑक्सीरिबोन्यूक्लिक एसिड। ये एक तरह का ऐसा केमिकल है जो पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग तक जाता है। हाँ, आपके डीएनए से हम टेस्ट करके बता सकते हैं कि आपके पेरेंट्स कौन है, पता है कि नहीं आपको? तो DNA, yes, each chromosomes contain one long DNA molecule with many protein. In proteins को हम स्पेशल नाम से जानते हैं हिस्टोन्स, ठीक है। हर क्रोमोसोम में आपको यही मिलने वाला है, डीएनए एंड प्रोटीन्स। याद रखिएगा, इस पूरे डीएनए और प्रोटीन के, इसको कहते हैं हम लोग स्ट्रक्चर को कहते हैं क्रोमेटिन। आपको क्रोमेटिन फाइबर मैंने दिखाया था। ये रहा, ये रहा क्रोमोसोम। कैसा लग रहा है आपको? कोई लग रहा है किसी ने एक्स बना दिया बेसिकली, एक्चुअली में ये एक्स है नहीं, ठीक है। अच्छा, when the cell is not dividing, मतलब जब सेल किसी डिवीजन स्टेज में नहीं होती है तो सेल के अंदर क्या होता है? क्रोमेटिन होता है, क्रोमेटिन फाइबर होता है, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है, एज लॉन्ग लॉन्ग थ्रेड्स। हाँ, मैंने दिखाया, मैंने आपको मैगी का याद दिलाया, मैंने अर्थवॉर्म का केचुए का याद दिलाया, आपको दिखाया था ना अभी। पर यही जब सेल डिवीजन स्टेज में आ जाती है, सेल रिप्रोडक्शन स्टेज में आ जाती है, सेल ग्रोथ स्टेज में आ जाती है, तो more DNA more RNA synthesize होने लगता है और ये ये क्रोमेटिन कंडेंस होके क्रोमोसोम बन जाता है। तो आया कहां से chromosome? Chromatin fibres get converted into chromosome. Actually chroma, chroma शब्द जो है वो कलर्ड बॉडी वर्ड से बनाया गया। एक्चुअली क्रोमा मतलब कलर होता है और सोमा मतलब बॉडी होता है, तो क्रोमोसोम मतलब कलर्ड बॉडी है। एक्चुअली में इसका कलर से कोई खास मतलब है नहीं, ठीक है। वॉल्टर फ्लेमिंग नाम के एक महान साइंटिस्ट ने सिलेमेंडर नाम के एक, एक एम्फीबियन पर, हाँ अर्थवर्म की तरह, सॉरी फ्रॉग की तरह ये एक, एक जानवर होता है सेलेमेंडर, पानी में भी रह सकता है, यस, ब्रीड पानी में करता है बेसिकली और लैंड में रहता है। उसकी बॉडी से उन्होंने देखा था, उनके जो लार्वा होते हैं, हाँ, उनकी बॉडी से आप उन्होंने पहली बार इसको देखा था। He called it mitosis. Actually the word mitosis word जो है उसका भी वर्ड का मीनिंग है थ्रेड। तो क्रोमेटिन थ्रेड लाइक मटेरियल होता है, इसीलिए क्रोमेटिन फाइबर बोलते हैं, ठीक है। आइए फिर से आते हैं क्रोमेटिन पे। मैंने आपको क्रोमेटिन दिखा दिया, कहां था क्रोमेटिन, कहां था क्रोमेटिन लिखो अभी। हाँ, अगर आपने अभी स्टार्टिंग से देखा है तो आप मुझे बता पाएंगे क्रोमेटिन कहां आपने देखा और कब क्रोमेटिन पाया जाता है सेल के अंदर। लिखो राइट now. मैं जब तक आगे बढ़ रहा हूं ये मानते हुए कि आपने मेरा लेसन अभी स्टार्टिंग से ही देखा है, तो मैं ही बता देता हूं। क्रोमेटिन आपने अभी देखा मेरे साथ। हाँ, जो लोग लेट ज्वाइन कर रहे हैं उनको एक बार फिर से दिखा दे रहा हूं। आपने क्रोमेटिन देखा किसके अंदर? न्यूक्लियस के अंदर। हाँ, ये मैगी टाइप का लगेगा आपको, हाँ, राउंड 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 लगेगा, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होगा, लॉन्ग लॉन्ग थ्रेड होंगे, खूब सारे होंगे, आपस में जुड़े भी हो सकते हैं, ऐसे ऐसे लॉन्ग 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 लॉन्ग, हाँ खूब सारे होंगे ऐसे जुड़े हुए। इसे कहते हैं क्रोमेटिन, ठीक है। ये सेल डिवीजन स्टेज से पहले दिखाई देते हैं। आइए वापस ले चलूं, अब आपको ले चलता हूं क्रोमेटिन जब सेल डिवीजन होने लगता है तो क्या बन जाता है? बन जाता है डीएनए के पार्ट में। डीएनए, आइए डीएनए का फुल फॉर्म मैंने बताया, डीऑक्सीरिबोन्यूक्लिक एसिड। तो डीएनए में होता क्या है? डीएनए के अंदर होता है न्यूक्लियोटाइड। सर ये कहां है, कैसा दिखता है, आओ दिखाएं, आओ दिखाएं। आपको कुछ इस तरीके से दिखेगा। हाँ, क्या दिखेगा? कुछ इस तरीके से दिखेगा, कुछ इस तरीके से दिखेगा डीएनए। आपको स्ट्रैंड दिखाई देंगे, जैसे लगेगा कि किसी ने क्या कर दिया है, जो राउंड वाली स्टेयर्स होती है ना, हाँ बहुत सारे घरों में राउंड वाली स्टेयर्स होती हैं जिनमें राउंड करके सीढ़ी ऊपर चले जाती है। क्या आपके घर में भी है क्या? ये इसे कहते हैं डबल हेलिक्स मॉडल।
हाँ, वॉटसन नहीं, क्रिक्स ने, जी क्रिक्स ने इसको दिया था। इसके लिए भी उनको क्या मिला था, इस, इस, इस मॉडल के लिए उनको नोबेल प्राइज मिला था, हाँ, इस स्ट्रक्चर के लिए। तो कुछ इस तरीके से है ये। किससे बना हुआ है ये? ये जो डीएनए है वो उसका स्ट्रैंड बना हुआ है न्यूक्लियोटाइड से। किससे बना हुआ है? न्यूक्लियोटाइड। ये है इसका strand, S T R A N D, ये है स्ट्रैंड। आप देख पाएंगे इसमें कलर दिख रहा होगा आपको, ये जो कलर रेड वाला कलर है और ये ब्लू वाला कलर है, यही हम बात कर रहे हैं, हम इसी स्ट्रैंड को दिखा रहे हैं आपको। एक स्ट्रैंड दिखा रहा हूं यहां पर। ये जो स्ट्रैंड है न्यूक्लियोटाइड से बना हुआ है, इसमें है फॉस्फेट, शुगर। क्या क्या है यहां पर? फॉस्फेट है यहां पर, शुगर है इसके आगे, और क्या है? शुगर का क्या रूप है? हाँ, एक शुगर का रूप है पेंटोस, ठीक है। और क्या है इसके बेस में, यहां स्टार्टिंग में, यहां पर, यहां पर स्टार्टिंग पे है नाइट्रोजीनियस बेस, ठीक है। और क्या है, इस नाइट्रोजीनियस बेस को वो दूसरे स्ट्रैंड से कंबाइन करता है। इस तरफ से भी एक और ऐसा कर्व्ड स्ट्रैंड है, याद रखिएगा कर्व्ड होता है ये, स्ट्रेट नहीं होता है, कर्व होता है, ठीक है ना। और जो इसके बेस है, ये जो बेस है इसका, यहां पर, यहां यहां जो बेस है, ऐसे लगेगा कि मानो लेडर्स हैं, ऐसे लगेगा कि मानो ये क्या है, लेडर्स है, राउंड स्टेयर्स में जाता हुआ एक लेडर जा रहा है ऊपर की तरफ, ठीक है। A adenine, G guanine, C cytonine, sorry cyte cytosine and last thymine. ये रहा जी और C complementary to each other है। क्या चीज है? कॉम्प्लीमेंट, मतलब जी रहेगा तो सी रहेगा साथ में, जी के साथ ए नहीं आ सकता, जी के साथ सी आएगा या सी के साथ जी आएगा। ए और टी क्या? एडिनाइन और थाइमाइन। ध्यान दीजिए, ए टी और जी सी हमेशा क्या करते हैं, साथ में रहते हैं सेंटर में। स्ट्रक्चर को ध्यान दिया होगा तो अभी आपको क्लियर स्ट्रक्चर हो जाएगा। ये double helix structure of DNA है, एक कंप्लीट टर्न आप देख पा रहे हो इसके अंदर, दिख रहा है टर्न। चलिए, ये रहा वो स्ट्रक्चर मैं आपको जो दिखाना चाह रहा था। स्ट्रक्चर को ध्यान से देखिए, आपको दिखाई देगा कि ये है न्यूक्लियोटाइड। स्ट्रक्चर ए को ध्यान से देखिए, ये जो एक स्ट्रैंड दिख रहा है, ये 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 न्यूक्लियोटाइड का जो स्ट्रैंड है, ये किससे बना है? फॉस्फेट से बना है। फॉस्फेट के साथ साथ इसके पास है शुगर, आप देख पा रहे हैं फॉस्फेट को सर्कल से रिप्रेजेंट कर दिया गया है, शुगर को पेंटागन से रिप्रेजेंट कर दिया गया है, और यहां पे है नाइट्रोजीनियस बेस। मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूं एनआईटी, नाइट्रोजीनियस बेस। आगे देखिए, इसी नाइट्रोजीनियस बेस में ए का एडिनाइन का थाइमाइन के साथ और साइटोसाइन का ग्यूनाइन के साथ, ए का टी के साथ और जी का सी के साथ क्या है, हाइड्रोजन बॉन्ड बनता है। तभी जाकर ये कंप्लीट, ये कंप्लीट क्या हो रहे हैं, कंबाइंड स्ट्रैंड बन रहे हैं। क्या बन रहा है, दो पैरेलल स्ट्रैंड दिखाई दे रहे हैं, एक ये रहा सिंगल, एक यहां रहा सिंगल। क्लियर है? ये है एक्चुअली में हमारा एक डीएनए का स्ट्रैंड। आइए थोड़ा हिस्टोन के बारे में बताना है। मैंने बताया कि हर डीएनए में आपको क्या मिलेंगे, सॉरी हर क्रोमोसोम में क्या मिलेंगे, आपको डीएनए मिलेगा। डीएनए आप जान गए, डीएनए का स्ट्रक्चर आपने देख लिया, डीएनए समझ गए, डीएनए का स्ट्रक्चर देख लिया। अब क्या मिलेगा साथ में, हिस्टोन्स मिलेंगे। हिस्टोन्स क्या होते हैं, ये प्रोटीन होते हैं। अक्सर ये कॉइलिंग में और पैकिंग में मदद करते हैं, डीएनए को पैक कर लेते हैं, ठीक है, into structure unit called as nucleosome. क्या बन जाते हैं ये, हिस्टोन्स न्यूक्लियोसोम बन जाते हैं। न्यूक्लियोसोम बनाने के लिए इसमें आठ आठ, अरे सात बन गया, मैं आठ दिखा देता हूं, हाँ आठ, अब आठ हो गया, एट, एट हिस्टोन प्रोटीन होता है। डायग्राम से दिखाता हूं। पहले देखा आपने क्रोमोटिड्स, ये रहा, ये जो क्रोमोटिड्स थे, देखिए कितनी थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है, देखिए कितना thread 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 minute thread like structure है। ये मैगी लग रहा है आपको, है ना, ठीक है। कहां मिलेगा आपको, मैंने बताया इनसाइड द न्यूक्लियस, ये रहा, यही क्रोमोसोम्स बन जाते हैं, ठीक है, ये क्रोमेटिन फाइबर्स। और जब ये सुपर कॉइल्ड होते हैं और कॉइल्ड होते हैं, देखिए नीचे की तरफ आइए, देखिए अब आपको दिखाई देगा, अब आपको दिखाई देगा ये डीएनए, ये है डीएनए, डबल हेलिक्स मॉडल दिखाई दे रहे हैं आपको। अभी मैंने दिखाया था डीएनए, और क्या दिखाया मैंने, आठ, देखिए नंबर लिखा हुआ है। ये डायग्राम आपकी बुक से ही लिया गया है, आपके पास जो बुक है सेलिना पब्लिकेशन से लिया गया है। एट, ये जो राउंड दिख रहे हैं, ये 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 प्रोटीन है। क्या है ये? प्रोटीन। एट प्रोटीन गिनिए, देखिए आठ तक प्रोटीन होंगे, आठ बॉल होंगे। डीएनए को अंदर रैप कर रहे हैं, पैक कर रहे हैं, पूरे का नाम है हिस्टोन। और आठ protein with DNA are together called as nucleosome. क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोसोम। न्यूक्लियोसोम क्या हो जाते हैं? बहुत कॉइल्ड हो जाते हैं। देखिए खूब कॉइल्ड हो गए हैं न्यूक्लियोसोम, और कॉइल्ड होने के बाद खत्म नहीं होता है, सुपर कॉइल्ड हो जाते हैं। आपके घर में टेलीफोन है लैंडलाइन वाला, आपके घर में लैंडलाइन वाला टेलीफोन होगा तो उसकी जो तार होगी ऐसे कॉइल्ड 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 तार होगी, अगर आपने ध्यान दिया होगा। आपके घर में जो लैंडलाइन फोन होगा, हाँ जो पहले वाला ट्रिन ट्रिन वाला फोन, बस वो वाला, उसकी बात कर रहा हूं, उसमें ये तार ऐसी राउंड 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 होती है, क्यों? हेड और रिसीवर में ऐसे होती है। तो ये है वो सुपर कॉइल्ड न्यूक्लियोसोम की तार। ये न्यूक्लियोसोम एक्चुअली में क्रोमेटिन थ्रेड है, क्रोमेटिन फाइबर है, यही क्रोमेटिन फाइबर बने हैं किससे? क्रोमोसोम से। क्लियर हो गया?
चलिए, आपने पूरा स्ट्रक्चर देख लिया, हाईली मैग्नीफाइड स्ट्रक्चर देख लिया पूरे का। आइए आगे बढ़ जाते हैं, आपको अब स्ट्रक्चर ऑफ क्रोमोसोम्स की तरफ ले चलते हैं। जरा डायग्राम को फिर से देखिए। अब आपको क्रोमोसोम जो दिखाई देगा वो क्या है, तो chromosome is condensed and visible only during the start of cell division. मैंने कहा था जब सेल अपने आप को डिवीजन कर रही है तो दो सिस्टर क्रोमेटिड्स, क्या दो सिस्टर क्रोमेटिड्स ज्वाइंट हो जाती हैं। क्या क्या वर्ड है? दो सिस्टर क्रोमेटिड्स ज्वाइन हो जाती हैं। आपको ज्वाइन होते हुए दिखाई दे रही है यहां पर, देखिए इस पॉइंट पे ज्वाइन होती नजर आ रही है, यहां ज्वाइन होती नजर आ रही है। जिस पॉइंट पे ज्वाइन होती है उसे हम कहते हैं क्या? सेंट्रोमियर। क्या बोलते हैं उस पॉइंट को? कहते हैं सेंट्रोमियर, जहां पे दो सिस्टर क्रोमेटिड्स बांध देती हैं। ठीक है, ये जो हथकड़ी है दोनों हाथों में बांधी गई है, दो सिस्टर क्रोमेटिड्स हैं और इस पे बांध दी गई है हथकड़ी। अब याद रहेगा हथकड़ी, हाँ, जो पुलिस चोरों को बांधती है, अपराधियों को बांधती है हथकड़ी। तो हथकड़ी का नाम है सिस्टर, इसलिए कहा क्योंकि दोनों एक जैसे हैं, ये दोनों हाथ एक जैसे हैं ना, ये दोनों एक जैसे दिखते हैं। ठीक है, देखिए, चलिए क्या करती है ये क्रोमोस सेंट्रोमियर करता क्या है? It serves to attach spindle during cell division. जब सेल डिवीजन चल रहा होता है यहीं से स्पिंडल फाइबर टच करता है, ठीक है, उसका अटैचमेंट का काम करता है, इसीलिए जरूरी होता है सेंट्रोमियर। आइए जीन्स का वर्ड का इस मीनिंग जाने। तो जीन्स क्या है? Specific sequence of nucleotide. आपने न्यूक्लियोटाइड देखा, फॉस्फेट से बना, देखा था आपने? आपने देखा कि फॉस्फेट है, शुगर बेस है, देखा था न्यूक्लियोटाइड ने आपको स्ट्रैंड दिखाया था ना। तो इसी का एक सीक्वेंस है, एक हिस्सा है जिसके अंदर एक पर्टिकुलर टाइप का प्रोटीन है किसी एक बॉडी के फीचर को। जैसे मैंने कहा आपका ये आईब्रो, आपके ये लिप्स, आपका ये नोज, आपका ये ईयर का शेप, इन सब का एक जीन होता है। सच कह रहा हूं, इन सब का एक पर्टिकुलर जीन होता है हमारी बॉडी में। कहां से आया है? हमारे पेरेंट्स से आया है। समझ गए ना? तो जीन्स, जीन्स क्या है? यूनिट ऑफ हेरिडिटी है। कीवर्ड याद रखो, यूनिट ऑफ हेरिडिटी है जो हमें मिले हैं हमारे पेरेंट्स से, पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग पे आते हैं। ठीक है, कीवर्ड याद कर लो, यूनिट ऑफ हेरिडिटी। तो सेल हर वक्त ये काम कर रही है। क्या कर रही है? Divide, grow, redivide. चलिए सबसे पहले फेज की बात करते हैं। जब हम सेल की बात करते हैं सेल साइकिल में, तो सेल में एक फेज जब सेल ग्रो नहीं कर रही होती है, सेल आराम कर रही होती है, हम इसे कहते हैं स्लीपिंग।
हाँ सही कह रहे हो, स्लीपिंग इंटरफेज। तो ये एक्सटर्नली देखोगे तो आपको लगेगा कि कोई चेंज नहीं हो रहा है। इस फेज में सच में सेल में एक्सटर्नल कोई चेंज नहीं आएगा, पर इंटरनली सेल तैयार हो रही होती है अगले स्टेज के लिए, जिसका नाम होता है एम फेज, एम माइटोसिस। ठीक है, तो इंटरफेज के अंदर क्या है? मैंने कहा इंटरफेज आगे जाकर के डिवाइडेड है फर्स्ट ग्रोथ फेज, इसमें कोई चेंज नहीं होता है क्रोमोसोम्स में जो बाहर से दिखाई दे, इसलिए मैंने कई बार बोला ये क्या है, सोने का स्टेज है सेल का, आराम करने का स्टेज है। मैंने बोला रेस्टिंग फेज भी है। इसके बाद क्या आता है, फर्स्ट ग्रोथ, जिसको हम जीवन के नाम से जानते हैं, क्या, जीवन स्टेज। इसके बाद आता है एस फेज। एस फेज में डीएनए और क्रोमोसोम्स अपने आप को डुप्लीकेट करते हैं, और फिर जी टू, जी टू में आरएनए अपने आप को सिंथेसाइज करता है, और इसके बाद शुरू होता है एम फेज। जब रेस्टिंग स्टेज पूरा हो जाएगा, हो सकता है सेल फिर क्या करे, हाँ फिर रेस्ट कर ले, फिर इंटरफेज में चले जाए, नेक्स्ट में चले जाए फेज में, और या तो सेल डिवीजन आ जाए। सेल डिवीजन दो टाइप का आएगा, एक आएगा माइटोसिस, दूसरा आएगा मियोसिस। याद रखिएगा, आपको जब चोट लग जाती है, आप गिर जाते हैं, हाथ पैर छिल जाता है, हाँ हड्डी टूट जाती है, क्या कहते हो, कौन सा टाइप ऑफ डिवीजन हो रहा है? याद रखिएगा, जब तक आपकी सेल रिपेयर रिप्लेस, ध्यान सुनिएगा, रिपेयर रिप्लेस हो रही है और कोई एक पेरेंट इन्वॉल्व है सेल में, साइकिल में, तो समझ जाइए माइटोसिस हो रहा है। माइटोसिस में सेल आपकी, जैसे आपको चोट लगी, हाँ चोट लगी, आपका हाथ घिस गया, छिल गया, आप गिर गए थे, कुछ देर बाद देखते हैं, कुछ दिनों बाद देखते हैं वहां कुछ ब्राउनिश सी कोटिंग आ जाती है, ब्लड क्लॉट हो चुका होता है, वहां पे एक नई स्किन की लेयर आ जाती है। माइटोसिस, माइटोसिस। आप जब पैदा हुए थे बहुत कम, बहुत छोटे थे, बहुत कम वेट था, नंबर ऑफ सेल थी कम, सेल बढ़ती चले गई आपकी, आपकी हाइट बढ़ गई, आपका वेट बढ़ गया, आपका साइज बढ़ गया, क्या हुआ? माइटोसिस हो गया। तो माइटोसिस में क्या होता है, सेल डिवीजन टेक प्लेस करता है, जिसमें सेल की ग्रोथ होती है, सेल का डेवलपमेंट होता है। पर एक कीवर्ड है, सेल क्या हो जाती है, डिप्लॉइड, डबल डिप्लॉइड। और माइटोसिस में क्या होता है, सेल का रिप्रोडक्शन होता है, सेल हैप्लॉइड हो जाती है, हाफ दी सेल, हाँ half the chromosome from mother and half the chromosome from father. याद रखिएगा, माइटोसिस और मियोसिस में सबसे बेसिक सा डिफरेंस यही है कि यहां पर डिप्लॉइड सेल्स होती हैं, ग्रोथ और डेवलपमेंट और रिपेयर में मदद करती हैं, जबकि मियोसिस में डॉटर सेल्स पैदा होती हैं, नई नए गैमेट्स पैदा होते हैं, जाइगोट जिसे हम कहते हैं वो पैदा होता है। इसका मतलब है एक नया बॉर्न बेबी की जब बात करोगे तो मैं कहूंगा मियोसिस, और मैं कहूंगा तुम्हारा ही खुद का ही चोट लग गई, रिपेयर हो गया, तुम्हारा ही डेवलपमेंट हो गया, तुम्हारी ही साइज ग्रोथ हो गई, तो ये सब क्या हुआ?
माइटोसिस। माइटोसिस, माइटोसिस आपके साथ, आपके साथ जीवन भर चल रहा है। आपकी पुरानी सेल, डेड सेल आपके स्किन में आ रही है, आप नहा रहे हैं, धो रहे हैं, वो डेड सेल्स रिमूव हो जा रही है और नीचे से नई डेड, नई सेल्स ऊपर आ जा रही हैं। आपका बाल ग्रो हो रहा है, आप बाल कटवा ले रहे हैं, ट्रिम करा ले रहे हैं, हाँ लड़के हैं तो शेव कर ले रहे हैं, तो ये सब क्या हो रहा है, नई cells regenerate, regrow, life long चल रही हैं, माइटोसिस चल रहा है। इसमें किसी दूसरे पेरेंट की जरूरत नहीं है, सेम सेल से ग्रोथ हो रही है, हाँ सेम बॉडी सेल से ग्रोथ हो रही है। पर जब दो मदर, यस, दो अलग अलग सेल्स, एक मदर एक फादर की सेल्स की जरूरत पड़ रही है, तो होगा मियोसिस। क्लियर है? माइटोसिस वर्ड मैंने कहा थ्रेड वर्ड से बनाया गया है। एक सेल डिवीजन है जिसमें वन पेरेंट, क्या कीवर्ड क्या है, एक पेरेंट चाहिए, सिर्फ मदर या सिर्फ फादर, एक पेरेंट चाहिए और दो आइडेंटिकल सेल्स, इसीलिए डिप्लॉइड। क्या वर्ड था? डिप्लॉइड। दो डॉटर सेल्स को प्रोड्यूस करते हैं। याद रखिएगा माइटोसिस में नॉर्मल क्रोमोसोम, कीवर्ड याद कर लीजिए क्या होगा, माइटोसिस में normal chromosome number is maintained. और हम लोग की बात करें, इंसान की बात करेंगे तो हम लोग में 46 क्रोमोसोम होता है। आप में, मेरे में कितने हैं? 46 क्रोमोसोम। कितने? 46 क्रोमोसोम 23 पेयर्स के रूप में होते हैं। कितने के रूप में होते हैं? 23 पेयर। क्रोमोसोम्स हमेशा पेयर में मिलेंगे, जोड़े में मिलेंगे आपकी और मेरी बॉडी में। ह्यूमन बॉडी बात कर रहा हूं, ठीक है, मतलब मैं यहां से और तुम वहां पर, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की हो, कितने होंगे? 23 पेयर्स होंगे। इसमें से 22 पेयर्स, 22 पेयर्स ऑटोसोम्स कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? ऑटोसोम्स, क्योंकि वो एक जैसे होते हैं, सिमिलर इन शेप साइज होते हैं, सिमिलर इन शेप साइज। कितने? 22। बचा वन पेयर, बचा वन पेयर, इसे कहते हैं सेक्स क्रोमोसोम। सर ये क्या होता है? यही बताता है कि आप लड़का बनोगे कि लड़की। एक्स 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 वाई, याद रखोगे अब। हाँ, ये लास्ट वाला क्रोमोसोम ट्वेंटी थर्ड पेयर, तेईसवां, ट्वेंटी थर्ड पेयर ऑफ क्रोमोसोम बताएगा। इसमें दो होते हैं, मैंने बता दिया, बताएगा कि आप बॉय या गर्ल बनने वाले हैं। आइए जब हम माइटोसिस की बात करते हैं तो माइटोसिस दो स्टेज में टेक प्लेस करता है। कैरियोकाइनेसिस, जब हम कैरियो की बात करते हैं तो वर्ड कैरियो मींस न्यूक्लियस। क्या? न्यूक्लियस। कैरियो का मतलब है न्यूक्लियस और काइनेसिस का मतलब होता है डिवीजन। तो पहले स्टेज में क्या होती है? कैरियोकाइनेसिस होती है। बाद वाले स्टेज में क्या होती है? साइटोकाइनेसिस। अब कैरियोकाइनेसिस के अंदर चार फेज आने वाली है, हम लोग चारों फेज करेंगे और ये डायग्राम आ रहा है, कहीं नोट कर लो मेरी बात को। This diagram is there in your board papers, please इस डायग्राम से कोई हल्के में मत लीजिएगा, इसको फुल लेबल्ड डायग्राम, क्या full labelled diagram you have to do, you have to do करना है आपको, फुल लेबल्ड करना है और आपको ड्रॉ करना भी प्लीज आना चाहिए। ध्यान से सुन लीजिए मेरी बात को, जिसको कह रहा हूं सिर्फ लेबल्ड उसको आप सिर्फ लेबल्ड नहीं करिएगा, पर मैं कह रहा हूं कि नहीं, ड्रॉ एंड लेबल्ड। समझ जा, थम जा, सर की बात मान ले, फुल पाना चाहता है तो चार फेज हैं। पहला फेज प्रोफेज है। प्रोफेज पहले फेज को कहते हैं। इस फेज में क्या होता है, इस प्रोफेज में, फर्स्ट फेज में क्या होता है, इस माइटोसिस में nuclear membrane disappear, nucleolus disappear. याद है मैंने दिखाया था, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन दिखाया था, न्यूक्लियस दिखाया था आपको ना, न्यूक्लियस में थोड़ी देर पहले दिखाया था ना, डिसअपियर। और क्या हो जाएगा, जो सेंट्रोसोम होता है, कहां होता है सेंट्रोसोम? एनिमल सेल में होता है, सेंट्रोसोम होता है, सेल के बाहर होता है। ये विद सेंट्रियोल क्या करने लगता है, दो अलग अलग पोल्स की तरफ चला जाता है, वो एस्टर्स बन जाता है और वो अलग अलग पोल्स की तरफ चला जाता है। They move to the different poles, opposite poles. और मेटाफेज में आते ही, ये सबसे छोटा फेज है, सबसे शॉर्टेस्ट फेज है, सेकेंड फेज मेटाफेज। यहां पर जो एस्टर्स हैं वो स्पिंडल डेवलप कर लेते हैं, स्पिंडल फाइबर सेंट्रोमियर से पास होने लगता है और क्रोमोसोम्स अपने आप को इक्वेटोरियल एक्सिस में, कहां पर chromosomes arrange themselves in equatorial axis, मतलब सेंटर मोस्ट में आ जाते हैं। एना मतलब सेपरेशन, एना मतलब ब्रेक। तो यहां पर क्या होने लगता है, ये क्रोमोसोम्स सिस्टर क्रोमेटिड्स में ब्रेक हो जाते हैं, हाँ डिटैच हो जाते हैं and move towards the asters, opposite asters की तरफ वो क्या करने लगते हैं, मूव करने लगते हैं। और एक, एक, एक किंक, एक डेप्थ बन जाती है, हाँ एक कह सकते हैं कटिंग बन जाती है। ये कटिंग आगे जाके टेलोफेज में डिपेंड हो जाती है, क्या डिपेंड हो जाती है, और वापस, वापस क्रोमेटिड्स डेवलप हो जाते हैं, क्रोमोसोम्स क्या बन जाते हैं, वापस क्रोमेटिन्स बन जाते हैं, न्यूक्लियस मेम्ब्रेन रीअपियर हो जाती है, न्यूक्लियोलस रीअपियर हो जाता है और दो डॉटर, दो डॉटर सेल्स आ जाती हैं। ये है पूरा माइटोसिस। तो रिपेयर के समय, ग्रोथ के समय, आपके ग्रोथ मैंने बताया था, तुम्हारी, तुम पैदा उतने नहीं हुए थे ना, तुम पैदा छोटे हुए थे, पर आज जी हाँ इसी वजह से, सब माइटोसिस की वजह से।
चलिए मियोसिस, तो माइटोसिस थ्रेड वर्ड से लिया गया है, जबकि मियोसिस कहां से लिया गया है? मियोसिस कहां से लिया गया है? मियोसिस लेसन वर्ड से लिया गया है। क्या लेसन? क्यों लेसन क्यों? क्योंकि इसमें नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स क्या होने वाले हैं? हाफ, आधे होने वाले हैं क्रोमोसोम्स। क्या चीज? आधे, डबल नहीं, ठीक है। और याद रखिएगा ये सिर्फ मदर फादर की वजह से होने हैं, सिर्फ और सिर्फ रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स में होते हैं, थ्रू आउट द बॉडी नहीं होते हैं। इसमें क्रोमोसोम्स का नंबर हाफ हो जाता है, जीन्स मदर और फादर की। कई बार तुम्हें लोग देख के कहते हैं अरे तुम्हारे तो आंखें तुम्हारी तो तुम्हारी माँ जैसी है, और जो तुम्हारा चेहरा है या तुम्हारे जो गाल हैं वो तो पापा जैसे हैं। तो ये क्या बता रहे हैं? वो तुम्हारे जीन्स के बारे में बता रहे हैं। जीन्स मैंने बताया था एक यूनिट ऑफ क्रोमोसोम होता है, यूनिट होता है उसका। तो कहां टेक प्लेस करता है माइटोसिस? अगर पूछेंगे तो मैंने कहा बॉडी सेल्स में टेक प्लेस करता है। मियोसिस कहां टेक प्लेस करता है? तो मियोसिस टेक प्लेस करता है रिप्रोडक्टिव सेल्स में। कहां पर? रिप्रोडक्टिव सेल। मैंने पहले ही बताया क्योंकि इसके लिए मदर फादर दोनों की जरूरत है। किसके लिए? मियोसिस के लिए। इसका मतलब आपकी बॉडी में मियोसिस नहीं टेक प्लेस कर रहा है, आपकी बॉडी में अंतिम सांस तक माइटोसिस, माइटोसिस टेक प्लेस कर रहा है। कितना इंपॉर्टेंट है माइटोसिस हमारी बॉडी की ग्रोथ, रिप्लेसमेंट, रिपेयर, इन सब के लिए। इसमें गैमेट फॉर्म होता है। क्या? गैमेट, जिसको हम आगे जाके बोलते हैं जाइगोट। हाँ, और यही आगे जाके फीटस, और या तो कहें बाद में जाके ऑफस्प्रिंग या न्यू बेबी बन जाता है। यही समझ गए। और क्या होता है? ये थ्रू आउट द लाइफ चलता है, मैंने पहले ही बताया था माइटोसिस पूरी लाइफ लॉन्ग चलता है, जबकि ये सिर्फ रिप्रोडक्टिव एज में ही होगा। इसमें दो डॉटर सेल्स पैदा होती हैं और इसमें फोर डॉटर सेल्स पैदा होती है। ध्यान दीजिएगा, नंबर याद करना बहुत जरूरी है। कई बार ऐसा आएगा कि give difference between mitosis and meiosis on the basis of number of daughter cells produced, या आएगा on the basis of number of chromosomes. तो मैंने बताया फुल क्रोमोसोम्स है ना, फुल क्रोमोसोम्स ट्रांसफर होते हैं, that is diploid the number, double the number. यहां पे क्या होता है? Half the chromosome, half chromosome, twenty three, twenty three from father and twenty three from mother, तब जाके बनता है 46। समझ गए? इसमें एक सिंगुलर न्यूक्लियर डिवीजन होता है, इसमें टू डिवीजन होने वाला है। इसमें क्रोमोसोम्स आइडेंटिकल बनेंगे, इसमें रैंडम बनेंगे। क्या? रैंडम। कोई दो बच्चे एक जैसे क्यों नहीं दिखते हैं? रैंडम वेरिएशंस की वजह से नहीं दिखते हैं। समझ गए? आइए आगे बढ़ते हैं हम लोग।
मैंने फेजेस सारे डिस्कस कर लिए, मैं सिर्फ इनको बस अब ऊपर चला देता हूं। जैसे ही जैसे ही मियोसिस ओवर हो जा, सॉरी, काइरियोकाइनेसिस ओवर हो जाता है, उसके बाद क्या आता है? काइरियोकाइनेसिस के बाद आता है साइटोकाइनेसिस, जिसमें साइटोप्लाज्म का डिवीजन हो जाता है, एक क्लीवेज, एक डेप्थ फॉर्म होती है फरो से, और दो डॉटर सेल्स बन जाती हैं। चलिए, क्या इंपॉर्टेंट है, सिग्निफिकेंस है मियोसिस का? तो मियोसिस में मैंने बताया कि फर्टिलाइजेशन के प्रोसेस में, हाँ, न्यूबॉर्न बेबी के प्रोसेस में जरूरत पड़ती है। और ये डायग्राम भी देख लीजिए जरा, इस डायग्राम को देखिए और क्या पूछा जा रहा है समझिए। जो मां का क्रोमोसोम है, ध्यान से देखिए, जिसे हम कह रहे हैं मैटरनल, ये रहा मदर का chromosome get mixed with the father. इस पहले इस डायग्राम को देखिए, इतने पार्ट को देखिए, प्लीज सी दिस पार्ट. क्या हो रहा है? फर्स्ट रिडक्शन डिवीजन। क्या वर्ड है? First reduction division. ये प्लेयर, ये प्लेयर, ये सॉरी, ये पेयर बन रहा है मदर और फादर के क्रोमोसोम्स के मिक्स होने पर, ठीक है ना। ध्यान ये भी देना है कि यहां पर जिस पॉइंट पे दोनों मीट कर रहे हैं, पॉइंट ऑफ क्रॉसिंग ओवर, क्या कीवर्ड है? पॉइंट ऑफ क्रॉसिंग ओवर, जहां ये दोनों मिल रहे हैं, कहां? पैटर्नल और मैटरनल क्रोमोसोम जिस पॉइंट पे मिल रहे हैं, वहीं से क्या हो रहा है, मदर के क्रोमोसोम्स फादर के पास और फादर के मदर के पास चले जा रहे हैं। देखिए अगले का स्ट्रक्चर, येलो कलर देखिए वहां चला गया पिंक वाले के पास, तो यहां पर एक्सचेंज टेक प्लेस कर रहा है। जहां एक्सचेंज टेक प्लेस कर रहा है वहीं पे हो रहा है क्रॉसिंग ओवर। क्या वर्ड है, कीवर्ड क्या है, क्या टेक प्लेस कर रहा है यहां पर? क्रॉसिंग ओवर। जहां पर मां का और पिता का क्रोमोसोम सेपरेट हो रहा था, ठीक है ना, यहां पर chromatid materials get in exchange. क्या हुआ यहां पर? मदर का क्रोमेटिन मटेरियल फादर के पास ये रहा और फादर का मदर के पास क्या हो गया, गेट मिक्स्ड हो गया, ठीक है ना। एक नया जेनेटिक कॉम्बिनेशन बना, नाम बना चैस्मा। क्या वर्ड है? चैस्मा इसलिए वर्ड है क्योंकि ये एक्स शेप स्ट्रक्चर है। क्या बन रहा है देखिए, एक्स बन रहा है, ध्यान से देखिए इस स्ट्रक्चर क्या बन रहे हैं, एक्स बन रहा है, एक्स बन रहा है, ठीक है। Due to the crossing of the non sister chromatids. Non sister इसलिए कह रहे हैं, एक मदर का एक फादर का, इसीलिए बोल रहे हैं चैस्मा। चलिए जेनेटिक्स की शुरुआत करी दी है तो आइए जेनेटिक्स से आगे बढ़ जाते हैं। व्हाट इज जेनेटिक? देखिए डेफिनेशन, जेनेटिक्स की definition, genetics study of heredity. Genetics बताती है कि पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग्स जो जो कैरेक्टर्स स्केच जा रहे हैं, जीन्स जा रहे हैं, और उनको लिए क्या लॉज लगाए जाते हैं। सबसे पहले एक, एक ग्रीक, हाँ, एक फिलोसफर थे, नाम था ग्रिगोर मेंडल, कई बार इनको फादर ऑफ जेनेटिक्स कहा गया है। ये एक मॉन्क में पढ़ाते थे, एक मोनास्ट्री में सॉरी पढ़ाते थे, और बाद में यूनिवर्सिटी ऑफ वीना में भी गए, और इन्होंने ही बनाया लॉ ऑफ इनहेरिटेंस। इन्होंने ही बताया कि आपके और मेरे जो पेरेंट्स हैं उनसे हमें जीन्स मिलती है। ये, ये ग्रिगोर मेंडल ने। तो उन्होंने मॉडर्न एप्लीकेशन ऑफ जेनेटिक के बारे में बताया। इन्होंने बताया कि आज जेनेटिक इंजीनियरिंग पॉसिबल है, आज हम ऑर्गेनिजम्स को जीन्स अल्टर करके बना सकते हैं। Yes, you have heard it right, organisms के जीन्स बदले जा सकते हैं। जैसे एक बीमारी है हीमोफीलिया, ये एक बीमारी है उनको जिनकी बॉडी से ब्लड लॉस बहुत ज्यादा होता है, हल्का सा भी चोट लग जाता है तो उनका ब्लड रुकता नहीं है, नाम है हीमोफीलिया। ठीक है, ये होती है, तो इसको भी ठीक किया जा सकता है। जेनेटिक ट्रीटमेंट है ये इसका, क्योंकि ये जेनेटिक बीमारी है, मतलब जिसकी फैमिली में ये बीमारी चलेगी उनके बच्चों और उनके बच्चों और उनके बच्चों होती रहेगी। दूसरी बीमारी है थैलेसीमिया, नाम सुना होगा, सिकल सेल एनीमिया। इन सारी बीमारियों का क्योर अब जेनेटिक तरीके से संभव हो पाया है। आइए वर्ड आता है heredity. Heredity means transmission of genetic based characteristics. क्या जो जेनेटिक कैरेक्टरिस्टिक्स है उसका पेरेंट्स पे ऑफस्प्रिंग तक ट्रांसफर होना, जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन, आपके पूरी बॉडी का जीन्स का स्टडी, ये है हेरिडिटी। तो पॉपुलेशन इतनी वैरायटी की क्यों आती है? तो मैंने कहा एक बेसिक सा रीजन है कि हम जो बन रहे हैं वो किससे बन रहे हैं, मदर और फादर के जेनेटिक मटेरियल से बन रहे हैं। तो जब ये जेनेटिक मटेरियल ट्रांसफर होते हैं, there is lot of new chemical changes take place and that is why it results in variation. क्या वेरिएशन टेक प्लेस करता है? अच्छा, कैरेक्टर और ट्रेट्स को समझते हैं। एनी इनहेरिटेबल फीचर, जो भी फीचर आपको आपके पेरेंट्स से मिल सकता है, इनहेरिटेबल मतलब होता है जिसको हम ट्रांसफर कर सकते हैं, जिसको हम ट्रांसफर कर सकते हैं। अब hair colour, eyebrow shape, lips shape या कलर, तो ये क्या है? ये एक कैरेक्टर है जो अल्टरनेटिव रूप में हमारी बॉडी में आता है, तो उसका नाम हो जाता है ट्रेट। जैसे एग्जांपल है कलर ऑफ द आई, ये तो कैरेक्टर है, क्योंकि क्या रंग होगा आपकी आँखों का, काली होगी कि भूरी होगी आपके आँखें, हाँ ब्राउन होगी कि ब्लू होगी, ठीक है ना। तो ब्राउन ब्लू ट्रेट है, कलर ऑफ द आई शब्द क्या है आपका, कैरेक्टर है। क्रोमोसोम्स, तो मैंने पहले ही बताया क्रोमोसोम्स बने हैं जी, क्रोमोसोम्स बने हैं किससे? डीएनए और हिस्टोन से बने, ठीक है। और अगर क्रोमोसोम्स का एक चार्ट होता मेरे पास, क्या चीज, एक chart, one word question, MCQ question, a chart which shows all 23 chromosomes, हर एक क्रोमोसोम इसके अंदर दिखाई दे रहा है। देखिए तो मैंने बना दिया आपके लिए, ये कुछ इस तरीके से होता है। मैं कोशिश कर रहा हूं आपको दिखाने की, पूरे 23 क्रोमोसोम्स होंगे इसके अंदर। इस चार्ट को कहते हैं कैरियोटाइप, अ चार्ट और अ डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन, हाँ, a diagrammatic presentation of arrangement of chromosomes. हमारे बॉडी में 23 पेयर मैमल्स हैं, हम लोग याद रखिएगा, ह्यूमन बॉडी बात कर रहा हूं उनमें, ठीक है। नेक्स्ट, मैंने कहा हर स्पीशीज के अपने अलग-अलग क्रोमोसोम नंबर हैं, हमारे में 46 होमोसोम्स क्रोमोसोम्स हैं। क्रोमोसोम्स जब भी होंगे तो किसमें होंगे? पेयर में होंगे। क्या होंगे? पेयर में। एक जैसे शेप, एक जैसे साइज को हम कहते हैं होमोलोगस। क्या चीज? Homologous. Chromosomes of same shape and size. आगे जो क्रोमोसोम्स हैं, मैंने पहले ही बताया कि अगर पहले 22, क्या मैंने वर्ड बोला, पहले से लेके 22 तक, 23 टोटल होते हैं, मैंने बताया था पेयर में, पहले 22 क्रोमोसोम्स एक जैसे होते हैं, इन्हें हम एक स्पेशल नाम से जानते हैं ऑटोसोम्स। क्या बोलते हैं इनको? ऑटोसोम्स। यही ऑटोसोम बताते हैं आपका रंग कैसा होगा, आपकी हाइट कैसी होगी, आपका सीड, हाँ भाई तुम्हारा रंग कैसा है, तुम्हारी आंखें कैसी हैं, तुम्हारा बाल कैसा है, सिल्की है, वेवी है, ब्लॉन्ड है, ये कौन बता रहा है? ऑटोसोम बता रहा है। समझ गए? पर तुम लड़का हो लड़की हो, ये कौन बता रहा है? ट्वेंटी थर्ड क्रोमोसोम, तेईसवां पेयर, ठीक है। ये जो ट्वेंटी थर्ड पेयर है, तेईसवां है, यही क्रोमोसोम सबसे अलग होता है। ये बताता है कि तुम लड़का हो लड़की। अगर एक्स एक्स पेयर हुए तो समझ जाओ कन्या रत्न की प्राप्ति हुई है। हाँ, मुस्कुराइए, आपके घर में बालिका आई है। और एक्स वाई क्रोमोसोम्स हैं, एक्स वाई देखिए तो समझ जाइए कि हाँ मेल मेंबर आया है। देखा, फीमेल्स में, हर फीमेल्स में, आपकी मदर में, आपकी सिस्टर में, हाँ आपके हर नॉन फीमेल में यही होंगे, X X same number, X X chromosome तो फीमेल, और एक्स वाई होगा तो मेल, ठीक है।
आइए आगे बढ़ते हैं। अब अब आप नहीं भूलेंगे इसको, तो पक्का नहीं भूलेंगे। ये रहा कैसे तय होता है कि लड़का है कि लड़की है। मैंने बताया था मियोसिस के टाइम पर। क्या मियोसिस के टाइम पर देखिए फादर से एक्स वाई और मदर से एक्स एक्स। अब आप जैसे ही इनको क्रॉस करेंगे, क्रॉस करेंगे मतलब जैसे ही मिक्स करेंगे, एक फादर से एक मदर से लेंगे, एक फादर से एक मदर से लेंगे, तो आप देखेंगे 50% चांस है बॉय का, 50% है चांस गर्ल का। चलिए क्रोमोसोम्स मैंने पहले ही बताया जीन्स को कैरी करते हैं। The word chromosomes से बाद जो वर्ड आया जीन, कौन सा वर्ड? जीन। जीन शब्द को किसने बताया? विल्हेम जोहानसन। कौन है? Wilhelm Johannsen. Next आ जाइए, जीन को एलिली का बोलते हैं। जरा शेप को देखिए, एक ऐसी जीन, देखिए दो जीन्स बनी हुई है। जीन एक स्पेसिफिक सीक्वेंस होती है, ठीक है ना, क्या एक स्पेसिफिक सीक्वेंस होती है। अब अल्टरनेटिव रूप में अलग अलग शेप में अलग, देखिए यहां पर भी पी है तो यहां पर भी पी है, यहां पर है तो यहां ए है, पर यहां पे कैपिटल भी है, यहां पे स्मॉल भी है। क्या है ये? ये शो कर रही है जीन। अल्टरनेटिव जीन के अलग अलग सेम पोजीशन पे होमोलोगस क्रोमोसोम्स में, जो कि बता रहे हैं किस तरीके से रखा जा सकता है, ठीक है। अब जीन दो टाइप की होगी, डोमिनेंट होगी। डोमिनेंट वो जीन होगी जो अपने आप को एक्सप्रेस कर पाती है। क्या? जो जीन अपने आप को एक्सप्रेस कर पाती है उसे कहते हैं डोमिनेंट। जैसे एग्जांपल है कि गार्डन पी, हाँ गार्डन में उगने वाला पी का पेड़, वो ज्यादातर टॉल होता है क्योंकि टॉलनेस उसकी क्या है, जेनेटिक, उसकी जेनेटिक में डोमिनेंट वाली एलएलई है, ठीक है। जबकि रिसेसिव क्या है, जो जो एक्सप्रेशन दबा, सप्रेस कर दिया जाए, ठीक है। जेनोटाइप और हाँ जीन के टाइप, तीन सिचुएशन आएगी इस जेनोटाइप फेनोटाइप को समझने में। मैं आपको इसकी सिचुएशन भी दूंगा। तो पहला सिचुएशन है आर आर, जिसमें व्यक्ति क्या होता है, टंग रोलर हो जाता है। दूसरे में देखिए कैपिटल आर के साथ स्मॉल are है, मतलब एक डोमिनेंट है, जो बड़ा लेटर है वो डोमिनेंट को रिप्रेजेंट करता है। डोमिनेंट शब्द का मतलब आप मुझसे पूछेंगे तो वो कैरेक्टरिस्टिक्स जो आप कर, आपके पास ऑफस्प्रिंग के पास आने के चांसेस है, जैसे बाल का रंग, मेरा और आपका बाल का रंग क्या होगा, आपके पेरेंट का, आपके मदर का, आपके सिस्टर का, आपके इवन ब्रदर्स का, आपके घर वालों का यूजुअल हेयर कलर ब्लैक होगा। कॉमन आप देखेंगे क्या कहते हैं, कौन सा कलर है, ये है आपका डोमिनेंट, ठीक है, ये है डोमिनेंट कैपिटल। अब यहां पे रोलर जो होंगे, रोलर मतलब अपनी टंग रोल करने वाले, जरा टंग रोल करो अपनी, ऐसे करो, क्या हो रहा है यहां पर, हाँ मतलब बीच में डॉग आ गया था क्लास में अंदर। <laughs> या ऊपर ऊपर ही डॉग, इसलिए मैंने जोर से अच्छा आवाज दे दी, आपको आवाज भी आ रही होगी। चलो हाँ वापस, हाँ आ जाओ आ जाओ वापस आ जाओ। तो मैंने कहा आप टंग रोल करके देखिए, क्या रोल कर पा रहे हैं, करके देखिए, तो उसका मतलब आप टंग रोलर हैं। तो ये क्या है, हाँ करके देखो भाई, अभी मेरे सामने करके देखो। अगर आप अपनी टंग को रोल और ट्विस्ट कर पा रहे हैं, अंदर की तरफ ऐसे साइड रोल कर पा रहे हैं, तो इसका मतलब आप रोलर हैं और ये एक डोमिनेंट करेक्टर है, ज्यादातर बच्चों में पाया जा रहा है, पर सब में नहीं होगा। मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं ऑल मेरे स्टूडेंट जो अभी लाइव बैठे होंगे सब नहीं कर पा रहे होंगे, ठीक है। अगर आर आर है तो उसका मतलब है सब में हो रहा होगा, सारे जेंट्स में हो रहा होगा। एक आर और एक आर है तो ज्यादातर क्या है, डोमिनेंट ही क्या करता है, एक्सप्रेस होता है। और अगर दोनों आर हुआ तो उसका मतलब है कि बच्चा नॉन रोलर होगा। तो अगर आप नहीं कर पा रहे हैं टंग रोल तो आपका जेनेटिक टाइप और हम लोगों का क्या होगा, मेरा क्या होगा, मैं तो रोल कर ले रहा हूं, मैं रोल कर ले रहा हूं, आप लोग भी कर देखिए। क्लियर, आप समझ गए क्या होता है डोमिनेंट और रिसेसिव। क्लियर हो गया कौन सा एलीली डोमिनेंट है जो आने वाले ऑफस्प्रिंग पे, इसका मतलब मेरे पेरेंट्स भी रोलर रहे होंगे, टंग रोलर रहे होंगे ना। तो जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन जो कि क्या करता है, बताता है जीन्स को, जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन बताने वाले को कहते हैं जेनोटाइप, और जो एक्सप्रेशन को हम लिखते हैं उसे कहते हैं फेनोटाइप। याद रखिएगा अगर होमोजाइगस है इसका मतलब है दोनों सेम होंगे। जैसे आर आर लिख रहा था मैं, मैं आर आर लिख रहा था बड़ा वाला या छोटा आर आर लिख रहा था, दोनों ही होमो, होमो मतलब एक जैसे, आर आर कैपिटल या आर आर, हाँ भाई आर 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 नहीं कर रहा हूं। और, और हेट्रोजाइगस में क्या हो जाएगा, एक बड़ा एक छोटा, ठीक है। आइए बात करते हैं जेनोटाइप की। क्या जीनोटाइप वन वर्ड है, सिचुएशन याद करिएगा, the set of genes present, clear word, geno है वर्ड तो जीन्स प्रेजेंट, खत्म। और F E N O, pheno, pheno मतलब होता है ऑब्जर्वेबल कैरेक्टरिस्टिक्स, अर्थात जो कैरेक्टरिस्टिक्स आप आने वाली ऑफस्प्रिंग्स पे देख रहे हैं उसे कहते हैं फेनोटाइप। मैं अपने लाइव का एक रियल एग्जांपल बताऊंगा, आप शायद माने या ना माने, मेरे पास इसका लाइव तस्वीर भी है। सही मैं कह रहा हूं, मेरे पास इसकी लाइव ओरिजिनल मेरे लाइफ की मेरे आंखों देखी तस्वीर है। नहीं मानेंगे, मैं आपको दिखाता हूं मैंने क्या देखा। मेरे पास इसका एक प्रमाण भी है, मौका मिलेगा तो आपको दिखा दूंगा। इसे कहते हैं प्यूनेट स्क्वायर। क्या? Punnett square.
प्यूनेट स्क्वायर क्या करता है, बताता है कि F1 generation, F2 generation में जो आने वाले ऑफस्प्रिंग हैं उनमें कौन सा ऑब्जर्वेबल हाँ जेनोटाइप या फेनोटाइप होगा, उनका जेनेटिक मटेरियल क्या होगा। देखिए अगर हम बताएं मदर के बारे में, चलो मैं एग्जांपल से कर रहा हूं, अपने मन से कर रहा हूं, थोड़ी देर मैं एग्जांपल बता रहा हूं। मदर, मदर का कलर है व्हाइट, कौन सा कलर है? व्हाइट। तो W इसका कैपिटल, और ये पूरा क्या है? होमो, क्या वर्ड है ये पूरा क्या है? होमोजाइगस है। तो दोनों W रख दिया, दोनों ही क्या है? कैपिटल लेटर होमोजाइगस में। फादर जो है, फादर जो है वो कैसा है? वो एक W मतलब व्हाइट कैपिटल और एक मतलब हेट्रोजाइगस। ध्यान से देख लीजिएगा इसको, ये मैं रियल लाइफ किस्सा बताने जा रहा हूं। वैसे मदर कौन है? मदर डॉग है, बिच है, और फादर क्या है? डॉग है। रियल लाइफ एग्जाम्पल मेरे सामने का एग्जाम्पल है। दोनों ही ऐसे थे, दोनों ही वाइट वाइट थे। फर्स्ट जनरेशन जब इनकी आई तो क्या हुआ देखिए, तो F1 generation, यहां है डब्ल्यू डब्ल्यू मदर का और यहां पर है W और स्मॉल डब्ल्यू फादर का। देखिएगा प्यूनेट स्क्वायर में क्या हो रहा है, ये समझाने के लिए आपको, कंसेप्ट देने के लिए, जब फेनोटाइप जेनोटाइप समझाना होता है आपको, उसके नंबर लिखने होते हैं, तब आपको कैसे लिखना है ये बताने के लिए। देखिए इधर पहले में क्या होगा, पहला जो ऑफस्प्रिंग होगा वो दोनों डब्ल्यू कैपिटल होगा, ये भी कैपिटल है ये भी कैपिटल है। यहां पर भी क्या होगा, दूसरा भी क्या होगा, कैपिटल होगा। यहां देखिए ये कैपिटल डब्ल्यू और स्मॉल डब्ल्यू, और ये देखिए दोनों में से एक कैपिटल एक स्मॉल हो गया। क्या पता चला, दो होमोजीनियस फिर से हो गए, दो होमोजीनियस हो गया और दो हेट्रोजीनियस हो गया, हेट्रोजाइगस हो गया। आप देखेंगे कि चारों बच्चे, चारों ऑफस्प्रिंग क्या होंगे, इसके वाइट ही होंगे, क्योंकि W क्या है, कैपिटल वाला सब में पाया जा रहा है, इसका मतलब डोमिनेंट, डोमिनेंट एलीली हाँ वाइट है। अब जरा इसका, इसी का देखिए आगे का पार्ट, F2 generation में, फिलहाल 2 में, F2 में, ये F1 था, ठीक है, इसमें मदर है फादर है, ये है मदर ये है फादर। जरा देखिए तो क्या होने वाला है, ध्यान से देखिएगा।
डब्ल्यू कैपिटल और ये स्मॉल, अगेन डब्ल्यू कैपिटल और ये स्मॉल। ध्यान से देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा मेरी बात। मैंने ये खुद अपनी आंखों से देखा था ये वाला केस। ये इसमें डब्ल्यू डब्ल्यू आ रहा है, दोनों कैपिटल है डब्ल्यू। यहां कलर चेंज कर देता हूं, यहां पे आ रहा है एक कैपिटल डब्ल्यू है, एक स्मॉल डब्ल्यू है, और यहां पे देखिए एक कैपिटल है और एक स्मॉल है। पर इस केस में क्या हो रहा है, दोनों स्मॉल हो रहे हैं। इसका मतलब है कि दोनों के पास हेट्रोजाइगस अगर है, क्या है, हेट्रोजाइगस है अगर, तो आप देखिए दोनों का कैपिटल डब्ल्यू नहीं है, एक कैपिटल और एक स्मॉल डब्ल्यू है। मैंने white character, white colour of the skin की बात कर रहा हूं, डॉग की बात कर रहा हूं। ये मदर है और ये फादर है, मतलब बिच एंड डॉग है। हाँ, ये मेरी आंखों देखा केस है। मैंने देखा कि तीन व्हाइट और एक ब्लैक बेबी बॉर्न हुए, थ्री इज टू वन का रेशियो आया। सच कह रहा हूं, जेनेटिक मटेरियल का ये जेनोटाइप था इसका। जेनोटाइप मतलब जेनेटिक मटेरियल। तीन क्यों? क्योंकि डब्ल्यू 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 तीन में कैपिटल है। ध्यान से देखिए, तीन व्हाइट एक ब्लैक। और जब फेनोटाइप देखा इसका, जब फेनोटाइप देखा इसका तो देखा one is to two is to one. One किसके लिए? होमो, ध्यान दीजिए डब्ल्यू डब्ल्यू वाले के लिए। ये टू किसके लिए? हेट्रो। हेट्रो किसके लिए? ये भी हेट्रो है, ये भी हेट्रो है। और ये फिर से वन किसके लिए? इसके लिए। तो one is to two is to one. ध्यान दीजिए, एक सिंगल करेक्टर, हम इसे कहते हैं मोनो हाइब्रिड। क्या एक सिंगल करेक्टर को इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जा सकता है प्यूनेट स्क्वायर में? आइए आपको, ये मेरी आंखों का देखा केस है। मेरे पास मदर फादर दोनों व्हाइट, हाँ व्हाइट रंग के डॉग और चित कबरा, हाँ व्हाइट कलर का पूरा फादर और लगभग ब्राउनिश और व्हाइटिश कलर की, थोड़ा ब्राउन पैचेस वाली मदर, पर व्हाइट उसमें डोमिनेंट कलर था। मैंने देखा था अपनी आंखों से, मेरे पास आज भी उसका फोटो भी है, सच कह रहा हूं। और जब मैंने इनके दोनों के, इनके दोनों बच्चों देखे तो मैंने देखा ये दिखाई दिया मुझे, तीन इसमें व्हाइट बेबी दिखाई दिए और एक ब्लैक बेबी। आज भी उनमें से दो जिंदा है, दो मर चुके हैं, दो व्हाइट मर गए, कार के नीचे आके मर गए, एक तो बीमार होके मर गया, पर उनमें से एक ब्लैक बेबी और व्हाइट बेबी आज भी मेरे घर घूमते रहते हैं। आपने देखा होगा शायद मेरे किसी वीडियो में। हाँ, अगर आप जिद करेंगे तो मैं उनका वीडियो भी आपको दे दूंगा इसको साबित करने के लिए। चलिए कम टू द स्टडी, आइए आते हैं, आपको दिखाते हैं आगे का पार्ट।
क्लियर हो गया? अपने लाइफ के आसपास जो हो रही घटनाएं हैं उसको थोड़ा ध्यान से देखा करो, ठीक है, बहुत सारी चीजें यूं याद हो जाएंगी। अरे बायोलॉजी तो तुम खुद हो अपने आप में, तेरा बॉडी बायो मतलब लाइफ एंड लोगोस मतलब स्टडी, तो स्टडी ऑफ लिविंग, समझ गए, स्टडी ऑफ लाइफ, ये वो समझाना चाहते थे, ठीक है। टंग रोलर वाला एग्जांपल देके समझाया था मैंने, अभी बताया कि कौन सा क्रोमोसोम मदर का होगा, कौन सा फादर का होगा। क्या कोई एक्स लिंक्ड इनहेरिटेंस भी है क्या, कोई एक्स से जुड़ा कलर ब्लाइंडनेस जैसे फॉर एग्जांपल है, ये एक मेल, मेल ओरिएंटेड डिजीज है, इसमें लड़कों को ज्यादातर होने वाली डिजीज है, रेयरली टू फीमेल होती है। उसमें से एक और एग्जांपल है होमोफीलिया, ये भी क्या होता है, रेयर केस, मेल में रेयर होता है बल्कि फीमेल में कॉमन है। आइए मैं आपको monohybrid ratio in F two generation, filial two generation, मैंने पहले ही बताया था मोनोहाइब्रिड रेशियो में, यस, फोनोटाइपिक और जेनोटाइपिक, ओ ओ मैंने थ्री इज टू वन और one is to two is to one में अपोजिट नाम लिख दिया। फेनोटाइपिक में थ्री इज टू वन है और जेनोटाइपिक मटेरियल में one is to two is to one है, है ना। ध्यान दीजिएगा, मैंने नंबर उल्टा लिखा है, यहां सही करना है आपको। नेक्स्ट है डाई हाइब्रिड रेशियो, जिसमें दो करेक्टर का ट्रांसफर होने वाला है, तो उसमें फेनोटाइपिक है three nine is to three is to three is to one, और जेनेटिक मटेरियल आप इसका क्या नहीं कर पाएंगे, वेरी कॉम्प्लेक्स है, नहीं बता पाएंगे, ठीक है। आइए ग्रिगेर के लॉ, मेंडल्स के लॉ ध्यान से देखिए, इंपॉर्टेंट है, एक ना एक लॉ आना है। पहला है लॉ ऑफ डोमिनेंस। इसमें बताया है कि अगर कोई दो, अगर कोई दो कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर प्रेजेंट हैं तो उनमें से एक ही अपने आप को एक्सप्रेस कर पाएगा। मैंने बताया था वही एक्सप्रेस करेगा जो डोमिनेंट नेचर का होगा, याद है ना, जैसे डब्ल्यू कैपिटल वाला, तो जो डोमिनेंट वाला होगा वो एक्सप्रेस कर जाएगा और जो रिसेसिव वाला होगा वो अनएक्सप्रेस रह जाएगा। इसी का नाम है law of dominance. Out of the two characteristics the dominant will express itself, इसका नाम है लॉ ऑफ डोमिनेंस। दूसरा लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, इसमें क्या बताया गया है, इसमें बताया गया है कि अगर two pairs, two pair sorry two members of a pair of factor separate, जब जाइगोट बनता है, गैमेट बनता है, मेल फीमेल का जब गैमेट मिलता है तो क्या होता है, दे डू नॉट ब्लेंड. ऐसा होकर के ब्लेंड होकर कोई नई चीज नहीं पैदा हो जाती है, बल्कि they combine by random fusion. क्या होता है, रैंडम फ्यूजन होता है और जाइगोट फॉर्म होता है। इसका मतलब है at any time anything can be form, मतलब मेल भी और फीमेल भी आने का पूरा चांसेस होता है, ठीक है। सेग्रीगेशन हो जाता है, सेपरेशन हो जाता है, उसमें लिखा है ना, फैक्टर्स क्या कर जाते हैं, separate. The word separate means segregate.
और क्या है, लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट क्या बताता है कि जब दो पेयर, मैंने एग्जांपल दिया था, दो पेयर ऑफ कैरेक्टर्स हों, जैसे मैंने कहा रोलर और नॉन रोलर, ठीक है ना, distribution of alleles of one character is independent on the distribution of other. एक का इफेक्ट, जैसे एक, एक पी प्लांट है, ध्यान से सुनिएगा, एक पी प्लांट है, अब वो ग्रीन है कि येलो है, इनमें से कोई एक होगा, दोनों नहीं हो सकता वो। और वो शॉर्ट है कि टॉल है, तो ये शॉर्टनेस और टॉलनेस में से कोई एक एलिली और ग्रीन और येलो में से, ग्रीन और येलो में से एक एलिली, तो एट अ टाइम ये अलग है, ये अलग है, इसमें से इंडिपेंडेंट अलग अलग, कभी ग्रीन के साथ शॉर्ट हो जाएगा, कभी तो ग्रीन के साथ टॉल भी हो सकता है। उसी तरह से येलो के साथ शॉर्ट और येलो के साथ भी टॉल हो सकता है। तो कहां काम आता है? इतना मेंडल का लॉ पढ़ लिए, इतना मेंडल जी के बारे में पढ़ लिए, इतना उन्होंने लिख दिया, तो इनकी नॉलेज से हमको आज पता चल सकता है कि आने वाली जो हाइब्रिड करने पे क्या जनरेशन पैदा होने वाली है। आप प्रिडिक्ट कर सकते हैं, बता सकते हैं पहले से ही। इवन आज हम प्लांट्स और एनिमल्स के ब्रीडिंग में भी इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। हाँ, आपको पता होना चाहिए कैप्टिव ब्रीडिंग टेक्निक से हम नए नए varieties of plants and even animals produce कर रहे हैं। आपको पता होगा शायद ये बात। और तो और नए टाइप ऑफ प्लांट्स, नए टाइप के कैरेक्टर्स पैदा करते हैं हाइब्रिडाइजेशन मेथड से। आम की इतनी सारी वैरायटी कैसे आ गई? यही टेक्निक से आई है। हाँ, आम की ढेरों वैरायटी है, तोतापुरी, लंगड़ा, आपुस। और आपके शहर में कौन सा आम है? हाँ भाई, तुम्हारे यहाँ कौन सा आम है बताओ, तो इसी से बना है वो। आइए, म्यूटेशन मतलब sudden change in one और मोर जीन्स। ये चेंज किसी एबनॉर्मल कंडीशन में होगा, ये चेंज होगा जब उसके सेल के कैरेक्टर को चेंज कर दिया जाए, मतलब जीन बदल गया अगर आपका, तो आप इमेजिन करिए आप नहीं, आपके आने वाली जनरेशन भी वैसी ही रहेगी जो जीन है। ऐसा न्यूक्लियर वॉर के दौरान भी हुआ था, जब हिरोशिमा नागासाकी पे बम गिरे ना, तो भी क्या हो गया, म्यूटेशन हो गया, सिकल सेल अनीमिया हो गया जापानीज लोगों को, उसकी एनीमिया सेल्स, यस, जो आरबीसी सेल होती है वो डिस्ट्रॉय हो गई वहां के लोगों की। ऐसा रेडियोएक्टिव मटेरियल के दौरान भी होता है। आइए अब चैप्टर पढ़ते हैं, सारा चैप्टर प्लांट से रिलेटेड आने वाला है। चलिए, पहला चैप्टर है एब्जॉर्प्शन बाय, एब्जॉर्प्शन बाय फ्रेश दो, एब्जॉर्प्शन बाय रूट्स। आइए देखते हैं तो इसको किस हेडिंग के अंदर पढ़ेंगे, प्लांट फिजियोलॉजी। बायोलॉजी का वो हिस्सा, मैं कह रहा हूं बायोलॉजी मतलब फिनिश, थोड़ा कंसंट्रेट करिए, मैं सब फिनिश कर दूंगा फटाफट। तो बायोलॉजी लाइफ के बारे में स्टडी करती है। अगर प्लांट के फंक्शन, प्लांट के मेटाबॉलिज्म में स्टडी करें तो उसका नाम क्या हो जाएगा? प्लांट फिजियोलॉजी, ठीक है, क्योंकि हम स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं, फंक्शन की बात कर रहे हैं। रूट्स का फंक्शन आपको मालूम है क्या है, रूट क्या करती है? रूट प्लांट को फिक्स करती है सॉइल में, ठीक है। रूट वाटर एब्जॉर्ब करती है, मिनरल एब्जॉर्ब करती है और वहां से रूट से कहां पहुंचाती है? लीव्स तक, ठीक है ना, ये तो आप जानते हैं। आइए, पानी और मिनरल्स क्यों चाहिए प्लांट को? क्या जरूरत है वाटर मिनरल्स की? फोटोसिंथेसिस के लिए चाहिए, ट्रांसपिरेशन के लिए चाहिए, ट्रांसपोर्ट के लिए चाहिए और सबसे इंपॉर्टेंट चीज स्टिफनेस, कड़कपन के लिए चाहिए। अगर पानी नहीं मिलेगा तो प्लांट की रूट्स, प्लांट की रूट्स डिपेंड नहीं जा पाएंगी और शूट सीड से बाहर नहीं निकल पाएगा अगर स्टिफेंड नहीं होगा तो। चलिए समझ गए, आगे बढ़े। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ रूट, तो ऐसा क्या है रूट्स में भैया? डायग्राम ये भी आ सकता है, कौन सा? क्या आपको लगता है डायग्राम कभी आएगा? एकदम आ सकता है, पर यह पूरा चांस है कि लेबलिंग के लिए आएगा, ठीक है। मैंने पहले ही बताया biology is all about diagrams. इस डायग्राम को ध्यान से देखिए, ये इतना छोटा सा स्ट्रक्चर है रूट का, ये हिस्सा मैं आपको इलेबोरेट करके दिखा रहा हूं। तो ये क्या है? रूट का एक हेयर। सोचिए कितना बड़ा माइक्रोस्कोप लगा दिया आपके लिए। सबसे पहले आउटर मोस्ट पार्ट की बात करते हैं। मैं नंबर देने वाला हूं, रूट के इसी स्ट्रक्चर से सारा काम क्लियर होने वाला है कि ऐसा रूट में क्या है, ऐसा रूट में क्या है कि वो पानी एब्जॉर्ब कर लेती है भाई, ऐसा क्या फीचर है? तो पहला है रूट में सेल वॉल होता है, सेल वॉल डेड होता है, फ्रीली ट्रांसफरेबल होता है, फ्रीली परमेबल होता है, कुछ भी मटेरियल आ जा सकता है। सिर्फ प्लांट में ही सेल वॉल होता है, एनिमल में नहीं होता है। कोई और डिफरेंस मालूम है प्लांट सेल और एनिमल सेल में? लिखो, टाइप करो। हाँ भाई अभी लिखिए आप लोग। तो क्या होता है, मैंने कहा सेल वॉल होता है सबसे आउटर मोस्ट, उसके अंदर, ठीक अंदर क्या है? सेल मेम्ब्रेन, लेयर नंबर टू, मैं नंबर डाल रहा हूं। अब ये जो सेल मेम्ब्रेन और साइटो, सेल वॉल और सेल मेम्ब्रेन है, ये दोनों एक्चुअली में क्या है, इतनी थिन है, इतनी पतली है कि इसका एक स्पेशल नाम है। क्या नाम है? स्पेशल नाम है एपिडर्मल सेल। ये थिन लेयर की सेल है, ये पूरी लेयर क्या है? एपिडर्मल लेयर है, आउटर मोस्ट लेयर है। किसकी? प्लांट सेल की सेल वॉल और cell membrane together is called as epidermal, outer dermal, dermis.
इसके ठीक अंदर आएंगे, मैंने नंबर नहीं दिया इसलिए ध्यान दीजिए इस पे, क्योंकि बताने के लिए कि दोनों इससे मिलके बने, वन और टू मिलके बनाया एपिडर्मल। जो पार्ट नंबर थ्री है वो ठीक इसके अंदर है, हम सीक्वेंस से चल रहे हैं, वन सबसे बाहर, टू उसके बाद, थ्री उसके अंदर। देखिए धीरे धीरे अंदर जा रहे हैं, हम आ रहे हैं चौथे पार्ट की तरफ। सेल के अंदर क्या भरा हुआ है? वैक्यूल। वैक्यूल एक एम्प्टी स्पेस होती है जिसके अंदर सेल सेप भरा होता है। क्या? Vacuole contains cell sap. Cell sap में लिक्विड होता है, हाँ सेमी लिक्विड सब्सटेंस होता है, डेंस मटेरियल होता है, हाई कॉन्सेंट्रेशन मटेरियल होता है। और क्या होता है देखिए, अब ये है रूट हेयर, नाम है फुल ग्रोन रूट हेयर, इसके टिप में पाया जा रहा है फिफ्थ पार्ट न्यूक्लियस। आप देख सकते होंगे ब्लैक रंग इस डॉट इसकी पहचान है, ये ब्लैक डॉट इसकी पहचान है। तो ये जो एपिडर्मल सेल है यही इसमें अंदर कमाल की चीज है, ठीक है ना, यही थिन लेयर है जो हेल्प करती है। तो सबसे पहले क्या है रूट में? मैंने कहा रूट में बहुत सरफेस एरिया है। क्या है? लार्ज सरफेस एरिया है, पतले पतले रूटलेट्स हैं। दूसरा है इसके अंदर जो रूट हेयर के अंदर जो सेल सेप है, वैक्यूल के अंदर है, मैंने दिखाया था, उसका कॉन्सेंट्रेशन हायर है, ठीक है। देखिए root hairs are extension of epidermal cells. किससे बनी है? Epidermal cells. हाँ मैं पानी ले लेता हूं बस, बाकी रख दो। आइए देखते हैं, क्लियर है? Then root hairs have thin walls. Root hair मैंने बताया था उसकी सेल वॉल जो होती है बहुत थिन हो जाती है, और मैंने पहले ही बताया cell wall thin and permeable होती है। आगे बढ़ते हैं, रूट्स में कई तरह के, हाँ प्लांट सेल में कई तरह के मूवमेंट्स होते हैं, ठीक है। मिनरल्स के वाटर के कई तरह मूवमेंट होते हैं। सबसे पहला बात करते हैं इम्बिबिशन। जब सेल टू सेल ऑस्मोसिस होने लगेगा, वो लिविंग हो चाहे डेड हो, तो उसे कहते हैं इम्बिबिशन। गर्मी के दिनों में, हाँ गर्मी के दिनों में आपके जो घर के दरवाजे होते हैं कई बार लड़ने लगते हैं, टकराने लगते हैं, कभी ऐसा होता है? सॉरी गर्मी मैंने बोला, रेनी डेज में, क्योंकि उसकी वुड जो होती है स्वेल कर जाती है। हाँ सच में। तो पानी सरफेस टू सरफेस क्या होता है, अट्रैक्ट करता है। ऐसा ड्राई सीड्स करती हैं, ऐसा वुडन डोर्स करते हैं, रेन के दौरान करते हैं। और जब डिफ्यूजन की बात करेंगे तो उसका मूवमेंट होगा, किसका? Movement of molecules from region of high concentration to low concentration, but एक कीवर्ड है, they should be in close contact, ठीक है।
ऑस्मोसिस, जिसपे ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, डिपेंड करता है। ऑस्मोसिस वाटर का मूवमेंट है, सॉल्वेंट का मूवमेंट है from region of high concentration to low concentration. Keyword है सॉल्वेंट का मूवमेंट है, वाटर का मूवमेंट है फ्रॉम हाई टू लो। और एक और कीवर्ड है सेमी परमेबल मेम्ब्रेन। क्या सेमी परमेबल मेम्ब्रेन नहीं होगी तो ऑस्मोसिस नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा। तो ये रही डायग्राम। ये जो बीच में आप डॉटेड लाइन ब्लैक देख रहे हैं वो एक सेमी परमेबल मेम्ब्रेन है। इस तरफ आप देखिए, यहां है हाई कॉन्सेंट्रेशन, यहां है लो कॉन्सेंट्रेशन। क्या होगा देखिए, ध्यान से देखिए क्या होने वाला है। ये जो बड़ा वाला है ये वाटर है, ये जो छोटा वाला है ये शुगर है। तो वाटर के मॉलिक्यूल, वाटर के मॉलिक्यूल क्या होने वाले हैं देखिए, movement of water molecule from region of high concentration to low. देखा ध्यान से, वाटर के मॉलिक्यूल कहां ज्यादा है? उस तरफ। मैंने वैसे गलत नाक लिख दिया, मुझे उसके लिए उल्टा लिखना था शायद, मैं कट कर दूं। हाँ एक बार और फिर से देख लेते हैं प्लीज। ये रहा शुगर और ये रहा वाटर। तो देखिए इसमें जो मॉलिक्यूल के लिए जो स्पेस है इसका नाम है semi permeable membrane. Semi permeable membrane का एग्जांपल आप ले सकते हैं सेलोफिन, हाँ, जैसे कि प्लांट या एनिमल की ऊपर की लेयर, एपिडर्मल लेयर, ठीक है। ये जो सेमी परमेबल मेम्ब्रेन है ये पानी के मॉलिक्यूल्स को जाने तो दे रही है, देखिए पानी के मॉलिक्यूल्स तो जा पा रहे हैं, पर ये जो सॉल्वेंट के अलावा सॉल्यूट के मॉलिक्यूल हैं ये यहां पार नहीं हो पा रहे हैं क्योंकि इसकी साइज इसको अलाउ नहीं कर रही है। हम लोग इसको कहते हैं osmosis, from high concentration to low concentration through semi permeable membrane. ध्यान दीजिएगा, मैंने छोटे वाले को, छोटे वाले को वाटर बोला है, पहले मैंने बड़े को कहा था। अब इसमें भी क्या होता है, एंडोस्मोसिस होता है, जब पानी इनवर्ड आने लगता है, जब सेल के अंदर पानी आने लगेगा सेल स्वेल हो जाएगी, सेल फूल जाएगी और उसका उल्टा कर दो एक्सॉस्मोसिस, जब सेल क्या कर रही है, अपना पानी लूज कर रही है। ध्यान दीजिएगा सेमी परमेबल मेम्ब्रेन होना जरूरी है क्योंकि सेमी परमेबल मेम्ब्रेन ही अलाउ करती है मॉलिक्यूल्स को पार करने देना। और सेमी परमेबल का एग्जांपल है विस्किंग बैग, सेलोफेन पेपर। आइए एक एग्जांपल देखते हैं। इस एक्सपेरिमेंट के डायग्राम को देखिए, आपको दिख रहा है एक ऑस्मोसिस होता हुआ। ध्यान दीजिए, पहले वाटर का लेवल यहां तक था, ठीक है। इस थिस्टल फनल के अंदर क्या भरा हुआ है? शुगर सोल्यूशन है, जो कि है लो कॉन्सेंट्रेशन। हाँ भाई, पानी कम है उसके अंदर, पानी के कॉन्सेंट्रेशन की बात हो रही है। और बाहर इस बीकर के अंदर वाटर में क्या है? हाई कॉन्सेंट्रेशन ऑफ वाटर है। तो क्या होगा, इस सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन जो कि नीचे लगाई गई है थिस्टल फनल के, यहां से वाटर के मॉलिक्यूल हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाएंगे। नतीजा क्या होगा, देखिए पहले ओरिजिनल लेवल यहां तक थी, अब न्यू लेवल क्या हो गई है, राइज हो गई है। क्या इन शो कर रहा है? शो कर रहा है कि वाटर एडअप इंक्रीज कर रहा है लेवल ऑफ शुगर, ठीक है। ये है ऑस्मोसिस। क्या अगर हम इस जगह हाँ रबर शीट यूज कर लें तो क्या होगा, मुस्लिम बैग कर लें तो क्या होगा? अगर यहां पर रबर शीट कर लेंगे यूज सेमी परमेबल की जगह, तो रबर शीट क्या है, इम्परमेबल लेयर है, अर्थात पास ही नहीं होने देगी वाटर के मॉलिक्यूल को, काम बंद। सेमी परमेबल होना चाहिए। और अगर मुस्लिम बैग यूज कर लें, मुस्लिम क्लॉथ यूज कर लें, उसमें पोर इतने बड़े होते हैं, इतने पोर बड़े होते हैं कि फ्रीली ट्रांसफरेबल हो जाता है वाटर और शुगर दोनों के मॉलिक्यूल्स, तो दोनों केस में काम नहीं करेगा। तो ऑस्मोसिस कब तक चलता है? जब तक कॉन्सेंट्रेशन बोथ साइड का सेम ना हो जाए, ठीक है। ऑस्मोटिक प्रेशर क्या है? वो प्रेशर है जो कि पैसेज पे लगता है, वो जो सेमी परमेबल मेम्ब्रेन थी ना उस पे लगता है, किसका? सॉल्वेंट का, ठीक है। To prevent the solvent molecule entering into the solution, ठीक है। आ रहा है टॉनिसिटी। टॉनिसिटी बताता है कंडीशन रिलेटिव कॉन्सेंट्रेशन की। अगर आइसोटोनिक है, इसका मतलब है कि सेल के अंदर और सेल के बाहर सेम कॉन्सेंट्रेशन का लिक्विड है, नो नो ऑस्मोसिस, मूवमेंट नहीं होगा। जरा इसको देखिए, आइसोटोनिक, ठीक है। अब देखिए हाइपोटोनिक, हाइपोटोनिक में क्या हो जाएगा? हाइपो को ऐसे याद करिए, हाँ हिप्पो से याद कर लीजिए। किससे वर्ड याद से याद कर लीजिए? हाइपो अगर भूल जाते हैं आप तो आप हिप्पो याद कर लीजिए। हिप्पो याद आया? हिप्पोपोटामस नहीं याद है आप लोग को? आप कभी देखे नहीं है हिप्पोपोटामस को? देखा होगा ना, एक हर्बीवोरस एनिमल है, बड़े मुंह वाला जानवर होता है, बहुत बड़ा, गिरने जैसा दिखता है। तो उससे याद करो कि इसमें सेल क्या हो जाती है, फूल जाती है, स्वेल कर जाती है। हिप्पो से याद कर लो, देखिए सेल क्या कर रही है, वाटर मॉलिक्यूल का इंटेक कर रही है। तो इसमें क्या हो रहा है, सोल्यूशन आउटसाइड द सेल, जहां लोअर कॉन्सेंट्रेशन था, से अंदर आ गया, सेल स्वेल हो रही है। स्वेल मतलब फूल जा रही है, ठीक है। एक एग्जांपल दूं, किशमिश देखा है आपने? किशमिश घर में होगा ना, उसको पानी में रख दो, हाँ नॉर्मल पानी में किशमिश को रख के छोड़ दो, करके देखना एक दिन दो दिन, क्या होगा, किशमिश क्या बन जाएगी? अरे बादाम ही रख लो भाई, बादाम फूल के सॉफ्ट हो जाएगी और किशमिश फूल के अंगूर बन जाएगी। समझ गए? हाइपरटोनिक इसका ठीक रिवर्सल है। जब सेल क्या करेगी, अपना वाटर लूज कर जाएगी, हम लोग कहते हैं प्लाज्मोलाइज्ड हो जाएगी। अच्छा, एक्टिव में क्या होता है, लोअर से हाई को, अभी तक तो हर जगह high concentration to low concentration, high to low, पर यहां पे बोल रहा हूं लोअर टू हायर। पहला है lower to higher through a living cell, keyword है एक लिविंग सेल के अंदर ही हो सकता है, और साथ में उसके लगने वाली होती है एनर्जी, ठीक है ना। चलिए, पैसिव ट्रांसपोर्ट में फ्री मूवमेंट हो रहा है, वैसे याद कर लीजिए। जब एक ऐसी कंडीशन जब सेल और पानी अकोमोडेट ना कर सके, आपने एक ग्लास, दो ग्लास, तीन ग्लास, चार ग्लास, पांच ग्लास, दस ग्लास पी लिया है, और पीने की हिम्मत, शायद दस ग्लास भी मैंने ज्यादा बोल दिया, यहां तक पानी भर गया है, अब टर्जिड हो गए हो तुम। क्या हो गए हो? टर्जिड हो गए। तुम्हारी स्थिति क्या है? टर्जिड। समझ गए? अब जब और क्या कर नहीं पाओगे, वाटर इनटेक कर पाओगे। और टर्जर प्रेशर क्या है? तो ये जो सेल का कंटेंट है, जो पानी भर गया, मैंने एग्जांपल दिया, ये सेल के वॉल्स पे प्रेशर लगा रहा है, इसका नाम है टर्जर या टर्गर प्रेशर। और क्या सेल का वॉल प्रेशर नहीं लगाता होगा कंटेंट पे? जी हाँ, सेल का वॉल भी देखिए डायग्राम को, इस डायग्राम को देखिए, ये जो कंटेंट है अंदर वाला, ये, ये जो प्रेशर लगा रहा है इसका नाम है टर्जर प्रेशर। और ये जो वॉल्स हैं ये भी तो इलास्टिक होती हैं, ये भी अंदर प्रेशर लगा रही होती हैं, नाम होता है वॉल प्रेशर। जब सेल क्या करती है, श्रिंक कर जाती है, सेल वॉल श्रिंक कर जाती है, तो हम लोग कहते हैं प्लाज्मोलिसिस। और इस कंडीशन को कहते हैं यस फ्लैसिड हो जाना। टर्जिड का उल्टा होता है फ्लैसिड। आगे अब तो कर लिए सब चीजें। तो टर्जिडिटी हेल्प करती है प्लांट्स के टिश्यूज को, लीव्स को।
टर्जिडिटी हेल्प करती है हार्ड ग्राउंड से सीड्स को बाहर निकलने में। चलिए, ओपनिंग और क्लोजिंग भी टर्जिडिटी पे डिपेंड करती है। रूट प्रेशर, जो प्रेशर रूट्स में डेवलप होता है, किस लिए? क्योंकि इनवर्ड मूवमेंट ऑफ वाटर हो रहा है। पानी जैसे जैसे रूट्स में अंदर जा रहा है वो क्या कर रहा है, वाटर को अपवर्ड क्या कर रहा है, ऊपर भेज रहा है, असेंट ऑफ सेप कर रहा है। इसका नाम है root pressure. Guttation, loss of water in the form of water vapour from the leaf margin in the early mornings is called as guttation. किस किस प्लांट में होता है, कुछ एग्जांपल दूं तो ये रूट प्रेशर की वजह से होता है, बनाना में होता है, टोमेटो में होता है, ग्रास में होता है, क्योंकि वहां पे एक्सेसिव वाटर एब्जॉर्ब हो जाता है रूट्स द्वारा। चलो, पानी का, यस, वाटर और मिनरल्स क्या होते हैं मैंने पहले ही बताया, जाइलम द्वारा। कौन? जाइलम नाम की जो टिश्यू होती है, हाँ, वो रूट्स से अंदर ले जाती है, कहाँ? अपर पार्ट तक वाटर और मिनरल्स को। और फ्लोएम क्या करती है? फ्लोएम का फंक्शन क्या लिखो, तो किस वजह से ये रू ये पानी राइज कर रहा है, ये लिक्विड राइज कर रहा है, तो चार रीजन दिया है। रूट प्रेशर की वजह से, इस कैपिलैरिटी होने की वजह से, कैपिलैरिटी मतलब होता है narrowness, thin and narrow structure की वजह से, और एक पुल जो कि पानी के लॉस की वजह से पैदा हो रहा है, नाम है ट्रांसपिरेशन। और चौथा पॉइंट है कि इसकी वजह से एडहेशन। आइए इस डायग्राम को देखिए। इस डायग्राम में आप देखेंगे कि जाइलम जरूरी है। यहां दिखा रहा है कि रूट का एक हिस्सा वाटर में डेप्थ है, लीफ अभी भी टर्जिड है। इसका मतलब है कि जाइलम वाटर को, मिनरल को ऊपर तक पहुंचा रहा है, ऊपर की सरफेस गायब है। अब देखिए अंदर से जाइलम को कट कर दिया गया है, फ्लोएम तो मौजूद है। देखिए लीफ क्या हो गई है, लीफ प्लाज्मोलाइज्ड हो गई है, प्लाज्मोलाइज्ड हो गई है, प्लाज्मोलिसिस हो गया है। पानी ऊपर पहुंच नहीं रहा है, पानी ऊपर जा ही नहीं रहा है, लीफ क्या हो गई, श्रिंक कर गई है। आइए ये एक्सपेरिमेंट देखिए, आपके लैब में आ चुका है टेस्ट में। ये एक्सपेरिमेंट है, इसमें से ये रहा कंट्रोल एक्सपेरिमेंट जिसमें सिर्फ क्या रखा है, टेस्ट ट्यूब में ऑयल रखा है। इस टेस्ट ट्यूब में एक कट ट्विग, एक पेड़ जिसको कट करके लगा दिया गया है। देखते हैं ऑयल इसलिए रख देते हैं चेक करने के लिए कि ट्रांसपिरेशन कहां से हो रहा है और क्या पानी चाहिए क्या। तो देखते हैं कि रूट्स पानी एब्जॉर्ब करती हैं और देखिए प्लांट्स ग्रो कर रहे हैं और ये देखिए पानी का लेवल डाउन हो गया है। दिखाना चाहते हैं कि वाटर is absorbed, पानी यहां से नीचे चला गया, पानी एब्जॉर्ब हो गया, ठीक है ना। ये दिखाना चाहते हैं कि रूट पानी एब्जॉर्ब करती है और पानी ट्रांसपिरेशन से ऊपर जा रहा है भाई।
आगे transpiration, loss of water in the form of water vapour. ध्यान सुनिएगा, पानी पानी के रूप में नहीं निकलता है प्लेन प्लांट से, पानी भाप के रूप में निकलता है प्लांट से, वाटर वेपर के रूप में निकलता है। कहां से? Aerial parts of the plant. All part of the plant above the root level is called as aerial part, और उसको कहते हैं हम लोग ट्रांसपिरेशन। ठीक है, और हर वक्त हो रहा है, कितना परसेंट हो रहा है? 98% पानी प्लांट का। और यही ट्रांसपिरेशन ना होता तो बादल ना होते, बारिश ना होती, और आप समझ लीजिए कितनी प्रॉब्लम्स होती। समझ गया ना? सिर्फ 2% पानी ही फोटोसिंथेसिस में इस्तेमाल हो रहा है। ये रहा एक पॉटेड पॉट का एक्सपेरिमेंट, जिसको हम क्या कर रहे हैं, एक ग्लास या एक बेल जार के अंदर कर रहे हैं। देखेंगे कि इसमें जो लिक्विड कलेक्ट हुआ है, क्या ये पानी है कि नहीं है। तो ब्लू कलर का कोबाल्ट क्लोराइड पेपर यहां रख देंगे, इस लिक्विड को टच कराएंगे, अगर ये पिंक हो गया तो ये प्रूव हो जाएगा एक्सपेरिमेंटली कि पानी ही प्रोड्यूस हो रहा है और वो होगा ही। ठीक है, कितना पानी लॉस हो रहा है इसको मेजर करने के लिए एक मेजरिंग तरीका लगाया गया है, नाम है वेइंग मेजर। ये जितना पानी लॉस होगा, पानी यहाँ पे कम होता जाएगा, क्योंकि यहाँ से पानी लॉस होगा, पानी यहाँ पे कम होता जाएगा। और तरीका है पोटोमीटर, इंपॉर्टेंट है पोटोमीटर। पोटोमीटर एक इंस्ट्रूमेंट है जो कि पानी का इंटेक बताता है, ट्रांसपिरेशन नहीं बताता है। पर हम जानते हैं कि इसी पानी के इंटेक में से सिर्फ 2% पानी प्लांट को काम आता है, बाकी 98% तो उड़ जाता है, ट्रांसपिरेशन होता है। तो इसीलिए आंसर आ जाता है। ध्यान से देखिए पोटोमीटर को, गैनोंग पोटोमीटर। यहां रहा एयर टाइट कंटेनर, यहां पे एक फ्रेशली कट ट्विग, एक प्लांट, एक डंठल, एक डाली जिसको कट करके लगाया गया है, इसमें टैप लगा हुआ है, यहां से इसको बबल क्रिएट करते हैं। यहां पर ये बबल, बबल क्या करता है, ऊपर पर आता है, यहां से मार्किंग से चेक कर लेते हैं। यहां पे स्केल बनी होती है जिससे हम चेक कर सकते हैं कि कितने देर में कितना पानी का लॉस हो रहा है। चलिए कुछ सावधानी, पोटोमीटर का प्रिकॉशन ये है कि ये पोटोमीटर वाटर टाइट होना चाहिए, ट्विग को ऑब्लिक कट करना चाहिए। और कुछ कमी है पोटोमीटर की, ये जो बबल इंट्रोड्यूस करने नाम का जो काम होता है जिससे हम मेजर कर सकें, वो थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग काम है, वो थोड़ा मुश्किल काम है। और ट्विग बहुत समय तक, पेड़ की डाली जो है बहुत समय तक अलाइव नहीं रहती है, डेड हो जाती है। और बाहर का टेम्परेचर प्रेशर चेंज होने से भी बबल क्रिएट करने में प्रॉब्लम आती है।
चलो, ट्रांसपिरेशन लीफ से होती है, हम लोग कहते हैं लीव्स के स्टोमेटा से। स्टोमेटल ट्रांसपिरेशन सबसे ज्यादा ट्रांसपिरेशन सबसे ज्यादा कहां से हो रही है? लीफ के स्टोमेटा से। वो जो माइन्यूट पोर्स लीव्स के स्टोमेटा में होती हैं उसकी बात कर रहे हैं। उससे कम ट्रांसपिरेशन होती है लीव्स के सरफेसेस से, हम लोग उसको कहते हैं क्यूटिकुलर ट्रांसपिरेशन। कहां से? लीफ के ऊपर एक लेयर है, एक पतली सी थिन लेयर है, नाम है क्यूटिकल्स, क्यूटिकुलर ट्रांसपिरेशन। और lenticels, small minute pores on the old and weaker stems, old and weaker stems, छोटे छोटे छेद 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 बने हुए हैं जो ओपन थ्रू आउट रहते हैं, कभी बंद नहीं होते हैं, उन्हें कहते हैं हम लोग हाँ लेंटिसेल्स। और वहां से होती है लेंटिसुलर ट्रांसपिरेशन। तो ट्रांसपिरेशन स्टोमेटा से होती है। स्टोमेटा बीन शेप्ड ऑर्गन्स होते हैं, इनमें दो गार्ड सेल्स होते हैं, आप देख पा रहे हैं दो गार्ड सेल हैं। तो इसमें स्टोमेटा है क्या? ये ये जो खाली स्पेस है, ये जो स्टोमा लिखा है, सिंगुलर ऑफ स्टोमेटा, यही है, ठीक है। ज्यादा ट्रांसपिरेशन लीफ के अंडर सरफेस पे होती है, ज्यादा ट्रांसपिरेशन पत्तियों के नीचे वाले से होती है। पर कौन से प्लांट की पत्तियां? डाइकॉट लीफ, ठीक है। स्टोमेटा को कंट्रोल करना है, ट्रांसपिरेशन को रोकना है, तो मैंने बताया गार्ड सेल वो ऑर्गन है जो डिसाइड करती है स्टोमेटा खुलेगा कि बंद रहेगा। और ड्यूरिंग डे कई बार क्या होता है, कुछ प्लांट्स विल्ट कर जाते हैं, झुक जाते हैं डे में ही। तो झुक क्यों जा रहे हैं? क्योंकि वो इतना ज्यादा ट्रांसपिरेशन कर लेते हैं कि एब्जॉर्प्शन कम हो जाता है, लीव्स क्या हो जाती हैं, विल्ट कर जाती हैं। चलिए, क्यूटिकल्स क्या होते हैं? मैंने कहा था एक वैक्सी सी लेयर होती है, लीफ के सरफेस में होती है, ठीक है ना। और जितनी थिक कोटिंग होगी, हाँ अगर आप कैक्टस देखे होंगे तो आपको ये याद आ जाएगा, या बनाना की लीफ देखे होंगे, बनाना लीफ देखा है कि नहीं? केले का पत्ता, थिक सी वैक्सी सी कोटिंग होती है। साउथ इंडियन तो उसी में खाना भी खा लेते हैं, हाँ बहुत मजेदार होता है उसका स्वाद। लेंटिसेल्स मैंने बताया ओपनिंग्स होती हैं, बता दिया the amount of transpiration from lenticel is more than the cuticle. सबसे कम ट्रांसपिरेशन, सबसे कम पानी का लॉस क्यूटिकल से, उससे ज्यादा लेंटिसेल से, और सबसे ज्यादा स्टोमेटा से, ठीक। Factors that affect transpiration, transpiration पे सनलाइट का असर पड़ता है। दिन के समय सनलाइट होती है, धूप पड़ती है, पानी भाप बन जाता है, उड़ जाता है प्लांट से। और किस पे डिपेंड करता है? टेम्परेचर पे। अगेन हाई टेम्परेचर, ज्यादा पानी लॉस होगा। दूसरा पानी ट्रांसपिरेशन किस पे डिपेंड करता है? हवा पे। अगर विंड ब्लो करेगी हवा तेज होगी तो ट्रांसपिरेशन भी ज्यादा होगा, और उल्टा कर दो फिर ट्रांसपिरेशन डिपेंड करता है ह्यूमिडिटी पे। इसका मतलब अगर एयर में पहले से ही बहुत मॉइस्चर है तो क्या एयर की मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी कम हो जाएगी, ट्रांसपिरेशन कम होगा। समझ गए? ट्रांसपिरेशन कार्बन डाइऑक्साइड पे भी डिपेंड करता है, और प्लांट, प्लांट के बाहर 0.03%, ध्यान दीजिए, नंबर याद कर लीजिए, इतना ही कार्बन डाइऑक्साइड हो तो, तो अच्छा है। इसके बियॉन्ड कार्बन डाइऑक्साइड इंक्रीज होने से थोड़ी देर तक तो ट्रांसपिरेशन इंक्रीज होगा, बट नॉट लंबे समय तक। ठीक है, आ सकता है एटमॉस्फेयर प्रेशर, तो प्रेशर और ट्रांसपिरेशन का अपोजिट रिलेशन है। ये तो हो गया एक्सटर्नल फैक्टर, कुछ इंटरनल फैक्टर भी हैं। इंटरनल फैक्टर है कि पानी का सप्लाई कितना है, ठीक है। क्या हेल्प करते हैं फैक्टर्स ट्रांसपिरेशन को रोकने में? तो अगर स्टोमेटा संकन हो जैसे नेरियम में है, या स्टोमेटा ही कम हो, या लीफ बहुत पतली हो जाए। जब लीफ पतली होगी तो सरफेस एरिया नहीं होगी, धूप नहीं पड़ेगी, काम खत्म, अगेन नेरियम हो गया। लॉस ऑफ लीफ हो जाए जैसे कैक्टस में हो गया। क्या फायदा मिलता है ट्रांसपिरेशन का? आपको मुझको बहुत फायदा मिलता है। गर्मी के दिनों में पेड़ के नीचे खड़े हो जाओ, बड़ा मजा आता है, बड़ा सुकून मिलता है। हाँ, गर्मी के नीचे, गर्मी के दिनों में जब खूब दोपहरिया हो, खूब धूप पड़ रही हो आपके शहर में, चारों तरफ पेड़ के नीचे चले जाओ, बड़े घने पेड़ के नीचे चले जाओ, बड़े मजे आते हैं उसमें। हाँ, आपने महसूस किया होगा, ठीक है। तो ट्रांसपिरेशन से कूलिंग इफेक्ट आता है, क्योंकि वहां आसपास क्या होगा, ट्रांसपिरेशन होगा तो एनवायरनमेंट कूल हो जाएगा। ट्रांसपिरेशन से सक्शन पुल पैदा होता है, ठीक है। ये नंबर छोड़ सकते हैं। गटेशन मैं डिस्कस कर चुका हूं, ब्लीडिंग बता देता हूं। अगर किसी प्लांट को कट मार दिया जाए, हाँ भाई तुम गिर जाते हो, चोट लगती है तो तुम क्या करते हो? ब्लीडिंग। पर तुम्हारे में खून बहता है, प्लांट में खून तोड़ना है, किसी ने प्लांट को स्पेशली रबड़ पेड़ को कट मार दिया तो क्या होगा? ब्लीडिंग। जब सेल सेप निकलने लगता है फ्रॉम अ कट और रप्चर्ड पार्ट, ठीक है। चलिए अगला चैप्टर, फोटो। फोटो मतलब लाइट, सिंथेसिस मतलब यूनियन। तो एक ऐसा प्रोसेस जो सिर्फ ग्रीन प्लांट्स कर सकते हैं, जिनमें क्लोरोफिल है, जिनमें क्लोरोफिल है, वो सब्सटेंस फूड बना सकते हैं। किसकी मदद से? कार्बन डाइऑक्साइड से, वाटर की मदद से और सोलर एनर्जी, सन एनर्जी से। चलिए, फोटोसिंथेसिस ना होता शायद आप और मैं, अरे तुम खा क्या रहे हो भाई? तुमने कहा सर हम तो पूरा समय अंडा खाते हैं, मछली खाते हैं।
कोई मीट मटन खाते हैं, अरे भाई तब भी तुम प्लांट पे डिपेंडेंट हो। सर वो कैसे? अरे भाई ये मछली, ये अंडा देने वाला जानवर भी तो कोई ना कोई प्लांट पे डिपेंड करता है, समझ गए ना? तो इसीलिए डायरेक्टली और indirectly every organism is dependent on photosynthesis for food. ठीक है, हम ऑक्सीजन जो ले रहे हैं वो भी आ रहा है। इस डायग्राम को देख लीजिए, बड़ा खूबसूरत प्यारा था डायग्राम है, इंपॉर्टेंट डायग्राम है। ये है एक क्लोरोप्लास्ट। क्या है ये? क्लोरोप्लास्ट। आपको लगेगा ये तो कोई नया शहर है। हाँ भाई, इस शहर का नाम है क्लोरोप्लास्ट सिटी। याद रखोगे, क्या खूबसूरत शहर है, देखो कितना प्यारा सा हरा शहर है। क्या खास बात है इस सिटी में, इस शहर को देखिए, इस शहर के ग्राउंड मटेरियल का नाम है स्ट्रोमा। मैं पूछूंगा आपसे अभी थोड़ी देर में, क्या नाम है इस शहर के ग्राउंड मटेरियल का नाम है स्ट्रोमा। और इसमें बड़ी बड़ी बिल्डिंगें हैं, इन बिल्डिंग का नाम है ग्रैनम। सिंगुलर को कहते हैं क्या? ग्रैनम। प्लूरल को ग्रेना कहते हैं। ये जो बिल्डिंग दिख रही है पूरी, ये ये, ये पूरी बिल्डिंग, और इस बिल्डिंग में जो फ्लोर है, floor number one, floor number two, floor number three, four, five, कई फ्लोर की बिल्डिंग है। देखिए कितनी बड़ी बड़ी टावर्स बड़े हैं, बिल्डिंग बने ना, बॉम्बे आ गए हम लोग। इन बिल्डिंग का नाम है थाइलाकॉइड्स। इन फ्लोर का, बिल्डिंग नहीं सॉरी, बिल्डिंग का नाम है, मैं लिख दे रहा हूं बिल्डिंग, पूरी बिल्डिंग का नाम है ग्रेनम। पर ये बिल्डिंग का जो एक फ्लोर है, twentieth floor, tenth floor, eighteenth floor, ये क्या है? ये जो फ्लोर है ये है थाइलाकॉइड्स। ठीक है, इन थाइलाकॉइड्स के अंदर होते हैं क्या? क्लोरोफिल, इनके अंदर होते हैं, इसके अंदर। ठीक है, ये जो दिख रहा है इसको कहते हैं फ्रेट। ये एक बिल्डिंग से दूसरे बिल्डिंग में जाने का जो रास्ता दिख रहा है, यहां लेबल्ड नहीं है, मैं लेबल कर दे रहा हूं, इसका नाम है फ्रेट, एफ आर ई टी। आप देख पा रहे हैं एक बिल्डिंग से दूसरे बिल्डिंग जाने का रास्ता बना हुआ है, एफ आर ई टी। ठीक है, आइए देखें तो क्लोरोफिल क्या है? एक ग्रीन कलर का पिगमेंट है जो कि पाया जाता है क्लोरोप्लास्ट के अंदर, और क्लोरोप्लास्ट में भी कहां कहां? थाइलाकॉइड के अंदर। ठीक है, नेक्स्ट क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट कहां पाया जाता है? तो जवाब है मीसोफिल सेल्स में। कहां पर? मीसोफिल सेल्स में। अगर बहुत धूप पड़ेगी तो भी प्लांट क्या हो जाएगा, अपनी क्लोरोफिल लूज कर जाएगा, डिसइंटीग्रेट कर जाएगा, और अगर अवे फ्रॉम सनलाइट रखोगे तो भी हो जाएगा, क्योंकि नई क्लोरोफिल फॉर्म नहीं होंगे।
आइए इसको छोड़ सकते हैं, इस पॉइंट पे आते हैं। लाइट डिपेंडेंट फोटोसिंथेसिस दो स्टेज में टेक प्लेस करती है। एक हम कहते हैं फोटो केमिकल फेज, जिसमें हम कहते हैं लाइट डिपेंडेंट फेज। क्यों? ये लाइट के प्रेजेंस में इनिशिएट होता है। क्या यहां पे वर्ड आएगा? इनिशिएट, I word आएगा यहां पर, इनिशिएट, ठीक है। नाम है फोटोकेमिकल फेज। इस समय क्या होता है, पहले क्लोरोफिल एक्टिवेट हो जाती है, सनलाइट मिलने से क्लोरोफिल को क्या होता है, एक्टिवेट हो जाती है। क्या बन जाती है वो? फोटॉन्स बन जाती हैं, ठीक है। और क्या होता है, ये पानी के पार्टिकल्स को ब्रेक करती हैं, पानी के पार्टिकल्स हाइड्रोजन ऑक्सीजन में ब्रेक हो जाते हैं, और ये हाइड्रोजन आगे जाके एनएडीपी, क्या कीवर्ड है? एनएडीपी। फुल फॉर्म याद कर लीजिए, फुल फॉर्म पूछ सकता है एनएडीपी। एनएडीपी का फुल फॉर्म है निकोटिमाइड, निकोटीन, निको, निकोटिन अमाइड, निकोटिन, हाँ निकोटिन तो मटेरियल सुना होगा ना, सिगरेट में पाया जाता है। Nicotinamide adenine dinucleotide phosphate, ठीक है, nicotinamide adenine dinucleotide and phosphate, yes, ये बन जाता है एनएडीपीएच, क्योंकि इसमें हाइड्रोजन आके ऐड हो जाता है, ठीक है। ऑक्सीजन रिलीज होती है, लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन में ही ऑक्सीजन पैदा होती है, एडीपी एटीपी बनता है। अगला फेज है डार्क फेज। डार्क फेज का मतलब ये नहीं है कि रात के अंधेरे में ये फेज प्लेस पे करेगा, बस in the absence of light, इसको लाइट नहीं चाहिए। इस स्टेज में ग्लूकोज स्टार्च बन जाता है, ध्यान दीजिएगा, ग्लूकोज स्टार्च बन जाता है। ये रहा आपके पास सीन पर एक। लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन में ऑक्सीजन पैदा हो रहा है, एटीपी पैदा हो रही है, एडीपी एनएडीपीएच पैदा हो रहा है, और लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन में ग्लूकोज पैदा हो रहा है, शुगर पैदा हो रही है, ध्यान दीजिएगा। अगेन लीफ के सरफेस एरिया बड़ा होना चाहिए, लीफ थिन होना चाहिए, ठीक है, इससे फोटोसिंथेसिस होने की संभावना ग्रीननेस से बढ़ती है, ठीक है। नेक्स्ट है क्या रिजल्ट निकलता है, मैंने कहा ग्लूकोज निकलता है। ग्लूकोज प्लांट स्टोर कर सकता है या इनसॉल्युबल स्टार्च के रूप में, सुक्रोज के रूप में कन्वर्ट कर देता है। और पानी, यस, पानी रीयूटिलाइज हो जाता है, ऑक्सीजन तो हमारे लिए प्लांट्स दे ही रहा है, ये जो जीवनदायिनी ऑक्सीजन है वो प्लांट्स दे रहा है। चलिए अब फोटोसिंथेसिस किस पे डिपेंड करती है? फोटोसिंथेसिस डिपेंड करती है बाहर एक्सटर्नल फैक्टर है, लाइट पे, कार्बन डाइऑक्साइड पे, वाटर पे और टेम्परेचर पर।
और इंटरनल फैक्टर क्या है? क्लोरोफिल, प्रोटोप्लाज्म और स्ट्रक्चर ऑफ लीफ। ध्यान दीजिएगा, जिस लीफ में थिक क्यूटिकल होगा, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ स्टोमेटा कैसा होगा, इस पर भी डिपेंड करेगा लीफ का फोटोसिंथेसिस। थिन लीफ होनी चाहिए, याद रखिएगा। अब ये है, हमें टेस्ट करना है कि ग्रीन प्लांट में फोटोसिंथेसिस होता है। सबसे पहले हमको आना चाहिए डी स्टार्चिंग करना। चार स्टेप में डी स्टार्चिंग करते हैं। सबसे पहले एक, एक पॉटेड प्लांट को क्या करना है, सनलाइट से अवे कर लेना होता है हमेशा, ठीक है। डी स्टार्चिंग मतलब होता है स्टार्च रिमूव करना। 24 से 48 घंटे, 24 टू 48 आवर्स को अगर प्लांट को सनलाइट से अवे रख दोगे, उसमें से स्टार्च जो उसका स्टोर्ड फूड था, याद है ना, स्टोर्ड फूड था, वो हटम खत्म हो जाएगा। इसे हम कहते हैं डी स्टार्चिंग। अच्छा, आयोडीन टेस्ट क्या करता है? बताता है कि प्लांट में स्टार्च है कि नहीं है। कैसे करेंगे, ध्यान से देखिए। पहले स्टेज में लीफ को बॉईल कर देंगे, किस पे? बॉइलिंग वाटर पे। इससे उसके अंदर की सेल्स मर जाएंगी। इसके बाद क्या करेंगे, इस लीफ को इथेनॉल में, इस लीफ को एक जार ऑफ इथेनॉल में बंद कर देंगे, इसके अंदर का क्लोरोफिल रिमूव हो जाएगा। फिर इस लीफ को अगेन हॉट वाटर में पोर करेंगे ताकि लीफ पोरस बन जाए। और अब इसमें क्या करेंगे, ड्रॉप ऑफ आयोडीन डालेंगे। आयोडीन डालने से अगर ब्लू ब्लैक कलर हो रहा है तो समझ जाएंगे लीफ में स्टार्च है। समझ गए, टेस्ट क्लियर है। आओ देखें क्या शो करना चाहते हैं। लीफ में क्लोरोफिल है तो ही क्या होगा, chlorophyll is the only organ, only part which helps in photosynthesis. क्या ऐसा है? क्लोरोफिल ही, तो क्लोरोफिल वाली लीफ ऐसी लेते हैं, वेरीगेटेड लीफ लेते हैं, ऐसी लीफ लेते हैं जो कुछ ग्रीन है कुछ येलो है। जब इसका डी स्टार्चिंग करेंगे, पहले क्या करेंगे, डी स्टार्चिंग करेंगे, 24 आवर्स अवे फ्रॉम सनलाइट रख देंगे, और जिस लीफ पे स्टार्चिंग करना है उसको, उस पॉटेड प्लांट को वापस स्टार्च सनलाइट में ले आएंगे। सनलाइट में लाने के बाद उसको छोड़ेंगे, कुछ घंटों बाद, कुछ घंटे बाद इसका स्टार्च टेस्ट करेंगे, देखेंगे जहां जहां ग्रीन पोर्शन था, जहां जहां ग्रीन पोर्शन था वहां पर स्टार्च का पोर्शन ब्लू ब्लैक कलर होगा, और ब्लू ब्लैक कलर प्रूव करता है आयोडीन पे। हाँ, iodine is the test for starch. अगर स्टार्च का कलर ब्लू ब्लैक हो गया तो यस यस उसके अंदर स्टार्च है। सॉरी, आयोडीन का कलर ब्लू ब्लैक हो गया तो यस उसके अंदर स्टार्च है, प्रूव हो जाएगा। और क्या करना है, सनलाइट का टेस्ट करना है कि सनलाइट इज नेसेसरी। तो पॉटेड प्लांट को पहले डी स्टार्च किया, अवे फ्रॉम सनलाइट रखा। अब फिर उसके बाद क्या करेंगे, हर बार देख रहे हो पहले डी स्टार्च कर रहे हैं, फिर अब क्या करेंगे, इसको सनलाइट में ले जाएंगे, एक लीफ पे ब्लैक पेपर लगा देंगे और कुछ हिस्से में लगा देंगे, और फिर इसी लीफ को तोड़ करके इसका स्टार्च टेस्ट करेंगे। जितने हिस्से में ब्लैक पेपर लगाया जहां पे सनलाइट नहीं पहुंच पाई होगी, वहां पे स्टार्च टेस्ट नहीं हो पाएगा, अर्थात वहां कलर ब्लू ब्लैक नहीं होगा। नतीजा क्या पता चला? पता ये चला कि इसका मतलब है ये जो पार्ट जहां पे सनलाइट नहीं पहुंची है वहां पे स्टार्च नहीं बना है, वहां पे फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाया। सो हेंस प्रूफ कि कि सनलाइट जरूरी है। अब कार्बन डाइऑक्साइड जरूरी है, इसके लिए क्या करेंगे, एक पॉटेड प्लांट को पहले डीस्टार्च करेंगे, फिर उसमें क्या करेंगे, देखिए एक फ्लास्क में जिसके अंदर हमने क्या रखा है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। ये क्या करता है, ये कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब कर देता है। किसको एब्जॉर्ब कर देता है? कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब कर लेता है। इसका मतलब है कि इस प्लांट की लीफ को ध्यान से देखो, इस लीफ को, सिर्फ इसको नहीं, इसको, इसको कार्बन डाइऑक्साइड नहीं मिलेगी क्योंकि यहां पे पोटेशियम डाई पोटेशियम हाइड्रोक्साइड रखा है। कुछ घंटों बाद इस लीफ को तोड़ेंगे और इस पे करेंगे स्टार्च टेस्ट। क्या करेंगे, इस पर स्टार्च टेस्ट करेंगे, स्टार्च पुट करेंगे। अगर देखेंगे कि ये ब्लू ब्लैक नहीं हो रहा है, सच में नहीं होगा, तो पता चल जाएगा कि इसका मतलब ये लीफ क्या नहीं कर रही थी, फोटोसिंथेसिस नहीं कर पा रही थी। जबकि ये लीफ पे करेंगे तो ब्लू ब्लैक हो जाएगी, इस लीफ पे करेंगे तो ब्लू ब्लैक हो जाएगी। इसका मतलब है कि इसको कार्बन डाइऑक्साइड नहीं मिल रही थी, ये फोटोसिंथेसिस नहीं कर पा रहा था। हाँ, आइए अब एक ऐसा एक्सपेरिमेंट जिसमें बताना है कि ऑक्सीजन नेसेसरी है। क्या बताना है, क्या प्रूव करना है, ऑक्सीजन इज नेसेसरी। इसके लिए डीस्टार्चिंग नहीं करना है। अभी तक तो डीस्टार्चिंग सर बार बार आप बोल रहे थे। हाँ भाई, मैं बार बार बोलता कि प्लांट को अवे फ्रॉम सनलाइट रखो, इसको नहीं बोलूंगा। देखिए पॉटेड प्लांट को लेना है, खास करके वाटर प्लांट लेना है, जैसे वेलिसनेरिया ले लो, लोटस टाइप का ले लो, ऐसा प्लांट, हाइड्रिला ले लो, समझ गए, पानी वाला पौधा लो, उस पर इन्वर्टेड फनल लगा दो। पहले फनल लगा दिया, इन्वर्टेड फनल इन्वर्ट कर दिया, उसके ऊपर एक test tube filled with water invert कर दो। फनल के स्टेम पर ये test tube filled with water invert कर दो और उसको सनलाइट में रहने दो। याद रखना, इसको डीस्टार्चिंग नहीं करना था। देखेंगे कि बबल्स ऑफ गैसेस इवॉल्व हो रही हैं और ये पानी का मॉलिक्यूल, पानी का लेवल डाउन होता जा रहा है। जैसे जैसे बबल्स भरते जा रही है पानी, जब ये गैसेस भर जाएगी, क्या करो, एक बर्निंग स्प्लिंटर इसके पास ले आओ। अगर बर्निंग स्प्लिंटर लाने के बाद ये स्प्लिंटर तेज जलने लगता है, समझ जाना कि ऑक्सीजन प्रोड्यूस हुई है, और ऐसा होगा। चलिए, फोटोसिंथेसिस से फूड मिलता है, ऑक्सीजन मिलती है, चलिए इसको छोड़ सकते हैं। आता है केमिकल कोऑर्डिनेशन इन प्लांट्स, तगड़ा चैप्टर खत्म। इंपॉर्टेंट चैप्टर मैंने एक फोटोसिंथेसिस बता दिया, लॉन्ग क्वेश्चन के लिए तैयार रहना उस पर। क्या एब्जॉर्प्शन बाय रूट्स और फोटोसिंथेसिस से लॉन्ग क्वेश्चन आ रहा है, प्लीज ध्यान दीजिएगा।
तो हम बात करते हैं हार्मोन्स की, और स्पेशली आपका टॉपिक है आज का प्लांट में मौजूद हार्मोन्स। तो प्लांट भी स्टिमुलाई को रिस्पॉन्ड करते हैं। स्टिमुलाई क्या होते हैं? वो एक्सटर्नल एजेंट हो सकते हैं, इंटरनल एजेंट हो सकते हैं, जिस पर बॉडी रिएक्ट करती है। आपने कोई गर्म चीज छुई, हाथ पीछे खेल लिया, तुमने क्या किया, रिस्पॉन्ड किया, और ये जो गर्म चीज थी ये क्या थी, ये एक स्टिमुलाई था। लाइट है, आंख में लग रही है, आपको तेज लाइट लग रही है तो आप रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, तो स्टिमुलाई को रिस्पॉन्ड करना। प्लांट क्या करते हैं, स्टिमुलाई को रिस्पॉन्ड करते हैं by producing a messenger, chemical messenger called as hormone. ठीक है, प्लांट की ग्रोथ भी हार्मोन पर डिपेंड करती है। प्लांट और हमारे बीच में मूवमेंट में बड़ा अंतर है। हमारा मूवमेंट क्विक है, इमीडिएट है, प्लांट का स्लो है, प्लांट का ग्रेजुअल है। समझ गए? प्लांट के मूवमेंट अगर ग्रोथ एरिया में हो रहे होते हैं, मेरिस्टेमेटिक होते हैं। ठीक है, प्लांट के हार्मोन को सबसे पहले बताया था विलियम बेसिल्स ने, विलियम बेलिस ने, सॉरी बेसिल बोल दिया मैंने, विलियम बेलिस ने और अर्नेस्ट स्टार्लिंग ने। ठीक है, हार्मोन शब्द फाइटो हार्मोन्स कहा गया यस प्लांट के हार्मोन को। फाइटो मतलब प्लांट्स। सबसे पहले हार्मोन आ रहे हैं, ऑक्सिन के बारे में बात कर रहे हैं। हाँ, इन्वेंटर का नाम मत याद करिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब ऑक्सिन शब्द का मतलब ही होता है to grow. The word auxin means to grow. पहला ग्रोथ हार्मोन, क्या कीवर्ड है? फर्स्ट ग्रोथ हार्मोन था ऑक्सिन। ऑक्सिन प्लांट्स के अंदर बहुत सारे पाए जाते हैं, बहुत सारे जगहों पाए, जहां जहां प्लांट का ग्रोइंग रीजन होगा, क्या क्या, जहां जहां प्लांट का ग्रोइंग रीजन होगा सब में पाया जाएगा। रूट के टिप में, एपेक्स में, शूट के टिप में, टिप मतलब एपेक्स। ठीक है, ठीक। नेक्स्ट आ जाइए ऑक्सिन। देखिए लाइट मिलते ही ऑक्सिन्स लाइट की तरफ प्लांट की ग्रोथ कर दे रहे हैं। देख रहे हैं आप ऑक्सिन्स का effect. Auxin stem, root, fruits में सेल एलोंगेशन करता है। ठीक है, इवन एजिंग करता है। क्या चीज? एजिंग और falling of leaf. MCQ, name the hormone which is result for the ageing of the leaf, falling of the leaf. तो जवाब है ऑक्सिन्स। ठीक है, बड्स के ग्रो करने में मदद करता है। एक वर्ड आता है पार्थिनोकार्पी। क्या होता है इसका मतलब? कुछ ऐसे प्लांट्स जो बिना सीड के ग्रो कर जाते हैं उसे कहते हैं Parthenocarpy. Plants which develop without fertilization, without formation of fruits. हाँ, ऑक्सिन्स क्या कर सकते हैं? फ्रूट फॉर्मेशन देने में मदद करते हैं बिना फर्टिलाइजेशन के। हाँ, बिना मेल और फीमेल गैमेट के फ्यूज हुए प्लांट भी प्रोडक्शन कर सकता है। हम इसे कहते हैं पार्थेनोकार्पी। प्रोसेस का नाम है पार्थेनोकार्पिक फ्रूट। एग्जाम्पल है कौन सा? Apple, tomato, banana. कौन मदद कर रहा है हमें? Hormone. MCQ question, short question, what is parthenocarpy? अगला हार्मोन गिबरलिन्स, ठीक है, ये भी मेरिस्टेमेटिक रीजन्स में पाया जाता है, ग्रोथ में मदद करता है, स्पेशली, स्पेशली लेंथ इंक्रीज करने में, प्लांट के दो नोड्स के बीच में पाया जाता है, ठीक है, प्लांट की लंबाई बढ़ाता है, increase the length of grapes कर सकता है, एप्पल्स को बड़ा कर सकता है, उसके शेप को इंप्रूव कर सकता है। एप्पल बड़े बड़े जो देख रहे हो तुम आजकल बाजार में जा रहे हो पांच सौ रुपए किलो, चार सौ रुपए किलो वाले भी एप्पल्स मिल रहे हैं, बड़े बड़े मिल रहे हैं। कैसे? इसी गिबरलिन्स की वजह से, समझ गए। साइटोकाइनिन्स, साइटोकाइनिन्स ये भी रूट टिप्स में लगभग सेम है, सेल डिवीजन में मदद करते हैं ऑलमोस्ट आप देखेंगे। और एक खास बात है, साइटोकाइनिन्स क्या करते हैं, जो सीड डॉर्मेंट में चली जाती है, सो जाती है, उसको जगा देती है, ठीक है ना, ये एक नई चीज है। एक आता है ethylene, the only hormone, one word MCQ, एक हार्मोन which is a gas, क्या नाम है? एथिलीन, ठीक है। ज्यादातर मैंने कहा ये मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज में पाया जाता है। फ्रूट्स को राइपन करने में, हाँ आपने सुना होगा कच्चे केले पका दिए जाते हैं, कच्चा आम पका दिया जाता है, इथाइलिन है ये। और एस्कॉर्बिक एसिड्स, ये सारे हार्मोन से सबसे उल्टा हार्मोन है। अभी तक जितने हार्मोन पढ़े सबका काम था ग्रोथ एक्सटेंड करना, लेंथ इंक्रीज करना, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू में पाया जाना। हाँ अभी तक बताया इंक्रीज इन लेंथ करना, शेप इंक्रीज करना, या उल्टा है, उल्टा। ये हार्मोन क्या करता है? ग्रोथ को रोकता है। क्या करता है? ग्रोथ को रोकता है। फ्रूट और सीड्स में highest amount of A B A ascorbic acid पाया जाता है, ठीक है। स्लो डाउन करता है, याद रखिएगा, क्या करता है? स्लो डाउन करता है, ठीक है। कई बार उसको बोलते हैं स्ट्रेस हार्मोन। क्या वर्ड है? Word stress hormone. आइए, ट्रॉपिक मूवमेंट, जब प्लांट किसी पर्टिकुलर रिस्पॉन्स के तरफ मूवमेंट दिखाता है उसे हम लोग कहते हैं ट्रॉपिज्म। क्या वर्ड बोलते हैं? वर्ड ट्रॉपिज्म। रूट्स जो होती हैं प्लांट की वो हमेशा टुवर्ड्स ग्रेविटी जाती है, तो वो क्या कर रही हैं? ट्रॉपिज्म।
क्या करना? ट्रोपिज्म ट्रोपोज वर्ड से बनाया गया, इसका मतलब है टू टर्न। क्या? To turn. तो प्लांट का ग्रोथ, ध्यान से सुनिएगा, प्लांट का growth movement in response to one direction by an external stimuli is called as tropic movement. Plant किसी एक दिशा में, मैंने कहा आप अपने घर के अंदर, विंडो के अंदर, घर के अंदर मैंने बोला एक गमला, एक पॉटेड प्लांट रख दीजिए, विंडो ओपन कर दीजिए, सनलाइट विंडो के बाहर आ रही हो, कुछ दिन बाद आप ऑब्जर्व करेंगे कि आपके ऊपर का शूट का हिस्सा, प्लांट के शूट का हिस्सा अपने आप विंडो की तरफ बेंट हो जाएगा, सनलाइट की तरफ बेंट हो जाएगा। ये क्या है भाई? ट्रोपिज्म। क्या है? ट्रोपिज्म। ये सनलाइट क्या है? यही है स्टिमुलाई। ये वो स्टिमुलाई है जिसकी तरफ प्लांट की शूट क्या हो जा रही है? बेंट हो जा रही है। समझ गए? Tropic movement. फोटो का एग्जांपल मैंने दे दिया कि प्लांट्स की shoots positively, positively towards the sunlight जा रही हैं और रूट्स नेगेटिव होती हैं, सनलाइट से अवे रहना पसंद करती हैं, इसीलिए तो ग्राउंड के नीचे होती हैं। देखा, याद रखोगे। ऑक्सिन्स क्या करते हैं? प्रोटोट्रोपिज्म में मदद करते हैं। इस हार्मोन के बारे में बताया था, पहला hormone, the first hormone to be discovered by was auxins. फिर आता है जियोट्रोपिज्म, अर्थात अर्थ की तरफ जाना। मैंने कहा था रूट्स अर्थ की तरफ जाना चाहती हैं तो वो पॉजिटिव जियोट्रोपिज्म है, जबकि शूट्स इसका अपोजिट काम करती हैं, नेगेटिव जियोट्रोपिज्म। दोनों हो गया एग्जांपल देख लीजिए। हाइड्रो मतलब पानी, again roots positive towards the पानी है, जहां जहां रूट्स होगा पानी होगा वहां वहां रूट्स अपने आप पहुंच जाएंगी, आपको कुछ नहीं करना है, अपने आप रूट वहां क्या करेगी, टुवर्ड्स the water grow कर जाएगी। हम इसे कहते हैं पॉजिटिव हाइड्रोट्रोपिक। थिग्मो कीवर्ड याद करो, थिग्मो मतलब टच। क्या कीवर्ड है? टच। देखिए इस डायग्राम में क्या हो रहा है, एक प्लांट की स्टेम को एक क्रीपर क्या कर रहा है, एनरोल कर ले रहा है। देखिए इस डायग्राम को देखिए, कसकटा, वाइन्स ऐसे पेड़ हैं जो बैम्बू के सपोर्ट पे अपने आप को ट्वाइन कर ले रहे हैं। आप बैम्बू की जगह कुछ और रख दीजिए, कोई दूसरा पौधा रख दीजिए, कोई ट्यूबलाइट रख दीजिए वहां पर, हाँ भाई कुछ रख दीजिए वहां पर सपोर्ट के लिए, कुछ भी। उस पेड़ को क्या काम करना है, अपने आप क्या करेगा, उसके टेंड्रिल्स बनेंगे, तो वो टच के प्रति बहुत सेंसिटिव होता है। मनी प्लांट भी इसका अच्छा एग्जांपल है। अब आता है कैमो, मतलब केमिकल के प्रति। क्या वर्ड है? केमिकल के प्रति।
तो इसका नाम है केमोट्रोपिज्म। जैसे कि कुछ प्लांट्स में शुगर्स और पेप्टोन्स के प्रति क्या हो जाती है, ये रहा पोलन ट्यूब क्या कर रही है, देखिए अट्रैक्टेड टुवर्ड्स दी ओव्यूल हो जा रही है, ठीक है ना। द मूवमेंट ऑफ फंजाई, जैसे फंजाई भी क्या करती है, जहां रिचर फूड एरियाज होते हैं वहां चले जाते हैं, ठीक है ना। आइए, ये तो मैंने एग्जांपल बता दिया। एक प्लांट है जो सनलाइट की तरफ पॉटेड हुआ है, देखिए सनलाइट तरफ इसकी चले जाएंगी। सिमिलरली ये रहा रूट्स का वाला एग्जाम्पल। ये वाला एग्जाम्पल देखिए, ये शो करने के लिए कि पॉटेड प्लांट है जो अर्थ की तरफ बेंट हो रही है, वो देखिए उसकी प्लांट की रूट्स अर्थ की तरफ बेंड हो रही है, जबकि शूट्स कहां जा रही है, अवे फ्रॉम अर्थ जा रही है, ग्रेविटी के अगेंस्ट जा रही है। सिमिलरली वाटर वाला है, ये हाइड्रोट्रोपिज्म वाला है। आइए सर्कुलेटरी सिस्टम, एक ऐसा सिस्टम जो आपकी बॉडी में ऑक्सीजन, आपकी बॉडी में ब्लड मूवमेंट करा रहा है, ट्रांसपोर्ट करा रहा है, ठीक है। आपकी बॉडी को सर्कुलेटरी सिस्टम की सख्त जरूरत है। आपकी बॉडी में फ्लूइड्स ब्लड्स के रूप में, टिश्यू फ्लूइड्स के रूप में, लिम्फ के रूप में क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं, और मूव कराने वाला है ये सर्कुलेटरी सिस्टम, ठीक है। आइए एक एक करके पढ़ते हैं। आपके ब्लड के बारे में जानते हैं तो ब्लड हार्ट से आर्टरीज में जाता है, हार्ट से आर्टरी, ए से आर्टरी, ए से अवे। क्या हार्ट से कहां जाता है, आर्टरीज में जाता है, और आर्टरीज से पहुंचता है वेन्स में, और वेन्स से बैक टू दी हार्ट। तो एक कंप्लीट साइकिल फॉर्म करता है, इसीलिए इसको कहते हैं सर्कुलेशन, ब्लड सर्कुलेशन। कितना ब्लड होता है एक एडल्ट के पास, तो पांच से छह लीटर है ब्लड। और ब्लड का टेस्ट सॉल्टी है, ध्यान दीजिएगा। कभी खून चूसा है कि नहीं आपने चोट लगने पर? नहीं। कभी चोट लग जाती है, हाँ वो सॉल्टी होता है, ध्यान दीजिएगा। और ब्लड का कलर क्या है, red in the artery and dark red in the vein. आइए ब्लड का फंक्शंस पढ़ें। ब्लड का फंक्शन है फूड को, कार्बन डाइऑक्साइड को, डाइजेस्टेड मटेरियल को ट्रांसपोर्ट करना। ब्लड हेल्प करता है इवन क्लॉटिंग में, ब्लड हेल्प करता है लॉस ऑफ ब्लड में। आइए ब्लड के दो मेन पार्ट हैं, प्लाज्मा पार्ट है जिसको हम लिक्विड पार्ट, फ्लूइड पार्ट कहते हैं। दूसरा सेलुलर पार्ट है, सेल्स होती है, तीन होती है, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स। सबसे पहले बात करते हैं प्लाज्मा पार्ट, लिक्विड पार्ट। ये लाइट येलो कलर्ड होता है। कौन सा कलर होता है? लाइट येलो कलर्ड होता है। किससे बना होता है? वाटर, प्रोटीन और इनऑर्गेनिक सॉल्ट से बना होता है। अगर इसी प्लाज्मा में से क्या आ जाए, प्रोटीन फाइब्रिनोजन निकाल दिया जाए तो उसका नाम हो जाता है सीरम। क्या नाम हो जाता है? सीरम।
आइए देखें, आपको ढेर सारा मैं सेलुलर पार्ट दिखा रहा हूं एक साथ। ये आर्टरी है, इस आर्टरी से निकलता हुआ आपको प्लेटलेट्स भी दिखाई दे रहा होगा जो कि राउंड सर्कुलर दिखाई दे रहा है, छोटा छोटा प्लेट्स दिखाई दे रहा है। और ये बाइकॉनकेव न्यूक्लियस जो दिख रहा है, शेप दिख रहा है, ये है आरबीसी, और कोई फिक्स शेप नहीं है डब्ल्यूबीसी। तो तीन स्ट्रक्चर हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स। आरबीसी की बात करते हैं, शेप देख लीजिए कैसा है, बीच से, बीच से थिन है और एजेस से क्या है, थिक है। ध्यान से देखिए, हम लोग इसे कहते हैं बाइकॉनकेव डिस्क लाइक। क्या है? Biconcave disc like, flat at the centre and rounded at the periphery. Size कितना है? 7 माइक्रोन। तो इसका शेप इसको क्या बनाता है? लार्ज सरफेस एरिया वाला बनाता है, इसकी शेप और कॉन्केव होने का, जिसकी वजह से ब्लड में ऑक्सीजन एब्जॉर्ब करने की क्षमता बढ़ जाती है। आरबीसी, आइए, हमारे हीमोग्लोबिन जो है, जो कि ब्लड के अंदर मौजूद एक केमिकल है, क्या है? हमारे आरबीसी में पाया जाने वाला केमिकल है, इसके अंदर है क्या? एक रेस्पिरेटरी पिगमेंट जो कि ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब कर सकता है। हाँ, कार्बन मोनोऑक्साइड को उससे 6 गुना ज्यादा एब्जॉर्ब कर सकता है। तो इसी में मैंने कहा था कि अगर हम कार्बन डाइऑक्साइड गलती से एब्जॉर्ब कर लें, सूंघ लें, क्योंकि इसकी कोई ओडर नहीं होती है, कार्बन डाइऑक्साइड ओडरलेस गैस होती है, आदमी मर जाता है, आदमी मर जाता है। वजह यह है कि कार्बन डाइऑक्साइड एब्जॉर्ब करने के बाद उसको ऑक्सीजन एब्जॉर्ब करने की एबिलिटी खत्म हो जाती है। आइए आरबीसी के बारे में जानें। आरबीसी लॉन्ग बोन्स में पैदा होती है, लॉन्ग बोन्स में। ये जो आपकी आर्म बोन है, यहाँ पे जो स्टर्नम है, ये लॉन्ग बोन है, हाँ, यहाँ एकदम सीक सेंटर में है स्टर्नम, यहाँ पे पैदा होती है, ब्रेस्ट बोन इसे बोलते हैं। और एक न्यूबॉर्न में, एक, एक एम्ब्रियो के अंदर जो माँ के अंदर बॉर्न है, उसके लिवर और स्प्लीन में पैदा होती है। आरबीसी के पास न्यूक्लियस नहीं होता है, इसकी लाइफ है 120 डेज है, और इसका डेथ प्लेस भी स्प्लीन और वापस लॉन्ग बोन है। लॉन्ग बोन पैदा भी होता है, लॉन्ग बोन में डेथ भी होता है। एक आरबीसी की खास बात है कि उसमें ना तो न्यूक्लियस होता है, ना तो माइटोकॉन्ड्रिया होता है, और ना तो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है। इन तीनों के न होने से फायदा ही है। न्यूक्लियस न होने से एनर्जी वेस्ट नहीं होती है। हाँ, उसका शेप बाय कॉन्केव हो जाता है, बीच से थिक, सॉरी बीच से थिन एंड साइड से थिकन्ड हो जाता है, पेरीफेरी में हो जाता है। नो माइटोकॉन्ड्रिया की वजह से मैंने कहा इसमें जो ऑक्सीजन प्रोड्यूस हो रही है वो कंज्यूम्ड नहीं हो रही है। एंड लास्ट, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम नहीं है इसके अंदर, क्योंकि इसके अंदर क्या है, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर नहीं है। चलो, अगर किसी सेल में आरबीसी बहुत ज्यादा बढ़ जाए तो उसे एक बीमारी कहते हैं, हाँ, एक तरह का ये कैंसरस बीमारी है, नाम है पॉलीसाइथीमिया। और इसका उल्टा हो जाए, आरबीसी कम हो जाए बॉडी में, तो भी बीमारी है, नाम है एरिथ्रोपीनिया।
चलिए, अप्रोक्सीमेटली हर बॉडी में यस नई सेल्स बन रही होती हैं, इसीलिए अगर हम किसी को ब्लड देंगे आरबीसी तो टेंशन मत लीजिए, आपको आरबीसी वापस डेवलप हो जाती है। डब्ल्यूबीसी जिसको हम व्हाइट ब्लड सेल्स कहते हैं, ल्यूकोसाइट्स कहते हैं, इनमें हीमोग्लोबिन भी नहीं होता है, पर हां इसमें न्यूक्लियस होता है। इसका शेप कोई फिक्स नहीं होता है, इसका नंबर बहुत कम है, 4000 टू 8000। ज्यादातर ये भी आर रेड बोन्स मैरो में पैदा होती हैं और लिम्फ नोड्स में। चलिए, पर इनकी लाइफ बहुत कम है, सिर्फ 2 वीक्स। किस काम आती है? ये हमारी बॉडी को सुरक्षित करती है, हमारी बॉडी को इम्यूनिटी देती है। क्या इम्यूनिटी देती है? ये फाइगोसाइटोसिस करती हैं, अर्थात बैक्टीरिया सेल्स को एनगल्फ कर लेती हैं। हाँ, बैक्टीरिया सेल्स को खा जाती है, क्योंकि ये क्या करती है, शेप चेंज कर सकती है। हाँ, इसमें आपको इसका शेप का डायग्राम आना चाहिए। डायग्राम कहां चले गया जी इसका? ये डायग्राम आना चाहिए, ये डायग्राम आ रहा होता है। प्लीज इस डायग्राम को देख लीजिएगा, बाय नेचर कट, बाय मिस्टेक कट गया है, जिसमें आप देखेंगे कि डॉट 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 स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है खूब सारा, वो ग्रेन्युलर है। हाँ, डब्ल्यूबीसी दो टाइप के होंगे, बड़े ग्रेन्युलर जिसमें ग्रेन्यूल्स के रूप में डॉट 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 के रूप में साइटोप्लाज्म दिखाई देगा, जिसमें न्यूट्रोफिल्स, एसिनोफिल्स और बेसोफिल्स हैं। और जिसमें डब्ल्यूबीसी लिक्विड टाइप के हैं विदाउट ग्रेन्यूल्स, थिक ग्रेन्यूल्स, वो दो टाइप के, लिम्फो और मोनो। इनका डायग्राम करना है। इसमें न्यूक्लियस के शेप से आप पहचान जाएंगे। इसमें क्या होगा, न्यूक्लियस सिंगल होगा, एक लार्ज न्यूक्लियस होगा, और इसमें क्या होगा, न्यूक्लियस क्या होंगे, लोब्स में होंगे, ब्रांच में बने होंगे। इसके डायग्राम का न्यूक्लियस पहचान लीजिएगा। ये डायग्राम करना है, मैं कह रहा हूं। अब आ गया प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स 2 लाख से 4 लाख पर क्यूबिक मिलीमीटर में पाए जाते हैं। पहली चीज, प्लेटलेट्स एक बड़े से सेल मेगो मेगा कैरियोसाइट से, मेगा कैरियोसाइट से बने होते हैं। एक जायंट सेल होती है, उसे टूट टूट के निकलते हैं। ये भी कहां होते हैं, सेम प्लेस है, बोन मैरो। सबसे स्मॉलेस्ट लाइफ इसी में है। कितनी? 3 से 5 दिन बस। 120 दिन आरबीसी की, 2 वीक डब्ल्यूबीसी की लाइफ, और 3 से 5 दिन सबसे कम लाइफ ही है। और डेथ कहां होती है इसकी? स्प्लीन में। ये थ्रोम्बोकिनेज नाम का एक केमिकल रिलीज करते हैं, जिसकी वजह से ब्लड क्लॉट होता है। खून इसीलिए आपका लगातार बहता नहीं रहता है जब चोट लगती है, कुछ देर बाद खून बहने के बाद अपने आप बंद हो जाता है। समझ गए ना? हीमोफीलिया जिनको बीमारी होती है, याद करिएगा, उनमें यही प्रॉब्लम हो रही होती है, उनमें ब्लड प्लेटलेट्स नहीं रुक रही होती है, ब्लड प्लेटलेट्स ज्यादा फॉर्म नहीं होती है।
चलिए क्या होता है क्लॉटिंग के दौरान देख लीजिए। जहां इंजर्ड सेल होती है वहां प्लेटलेट्स क्या करती हैं, थ्रोम्बोकिनेस, क्या थ्रोम्बोकिनेस नाम का एक फैक्टर रिलीज करती हैं। थ्रोम्बोकिनेस प्रोथ्रोम्बिन के साथ रिएक्ट करके थ्रोम्बिन बनाता है। थ्रोम्बिन आगे जाकर फाइब्रिनोजन के साथ क्या करती है, फाइब्रिन। फाइब्रिन क्या होता है, थ्रेड लाइक मटेरियल होता है, एक मैशी मटेरियल होता है जो कि क्या करता है, आरबीसी को आगे जाने से रोक लेता है। हम लोग उसको कहते हैं क्लॉट हो गया, ब्लड रुक गया। ये रहा ब्लड का ग्रुप्स, दो ग्रुप्स हैं एबीओ और आरएच। ध्यान दीजिएगा, जब हम ब्लड ग्रुप ए की बात करते हैं तो उसमें एंटीजन ए है और एंटीबॉडी कौन सी है इसमें, बी। सारे में ऐसे ही याद करना है। एंटीजन बी की बात, बी की बात करेंगे तो एंटीजन बी है पर एंटीबॉडी ए है। तो एबीओ सिस्टम में जो चार ग्रुप है वो ए, बी और ओ है, ठीक है। इसमें ओ सबको ब्लड दे सकता है, पूरा दानी है, और ए बी सबसे ले सकता है, पूरा, यस, सबसे रिसीवर है। चलो आरएच सिस्टम क्या बताता है, ये बताता है कि ब्लड आपका, कई बताते हैं ना कि मेरा ब्लड ओ पॉजिटिव है, तो वो पॉजिटिव क्या बताना चाहते हैं कि उसके ब्लड में आरएच है, जिसमें आरएच नाम का फैक्टर होगा। आरएच एक रेसिस नाम का एक पदार्थ होता है, एक तरह का प्रोटीन होता है, जिसको पहले मंकी में डिस्कवर किया गया था। अगर आपके ब्लड में है तो आप, आप क्या है, जो भी आपका नाम है ए ओ ए बी, सॉरी, जो भी आपके ब्लड का ग्रुप का नाम है, उस ब्लड ग्रुप के साथ प्लस लग जाएगा, क्योंकि आपके पास आरएच है, और आपके ब्लड में आरएच नहीं है तो नेगेटिव लग जाएगा। समझ गए? तो इसीलिए बोलते हैं ओ पॉजिटिव या ओ नेगेटिव। पॉजिटिव है तो मतलब आपके पास आरएच है, ओ है और आप प्लस है, ठीक है। ब्लड सर्कुलेशन, तो हमने बताया ब्लड का सर्कुलेशन का सबसे मेन ऑर्गन है कौन, हार्ट। हार्ट एक पंपिंग मशीन है, एक जायंट पंपिंग, जितना बड़ा तुम्हारा ये फिस्ट है, क्या मुट्ठी बंद कर लो, ऐसे करो, देखो जितना बड़ा तुम्हारी फिस्ट होगी, जितनी बड़ी होगी तुम्हारी फिस्ट के बराबर तुम्हारा हार्ट है। इसका मतलब जो मोटा आदमी है, जिसके हाथ मोटे हैं, तो उसकी फिस्ट मोटी है, यस, उसका हार्ट भी मोटा ही होगा। समझ गए? तो कहां पर है हार्ट का location? One word location, centre between the two lungs, right above the diaphragm. Diaphragm नाम की मसल के ऊपर और दोनों लंग्स के बीच में। हार्ट के ऊपर जो डबल लेयर मेम्ब्रेन है उसका नाम है पेरिकार्डियम। क्या नाम है? पेरिकार्डियम। हार्ट में चार चैम्बर हैं, दो ऊपर के चैम्बर हैं हम लोग ऑरिकल्स बोलते हैं, दो नीचे के चैम्बर्स हैं हम लोग वेंट्रिकल्स बोलते हैं। जो ऊपर के चैम्बर है जिसको हम आर्टरिया भी बोलते हैं, इनकी वॉल्स थिन होती है, ऊपर के चैम्बर की वॉल थिन होती है, नीचे के चैम्बर की वॉल थिक होती है। आइए जब हार्ट को ब्लड वेसल वापस ब्लड लेके आ रही है तो हम लोग उसे कहते हैं वेना कावा, और ले जा रही हैं, सॉरी लोअर पार्ट से ला रही है कि अपर पार्ट से? ऊपर वाले पार्ट से ला रही है तो एंटीरियर, लोअर पार्ट से ला रही है तो पोस्टीरियर। पल्मोनरी आर्टरी लंग के लिए है। एरोटा क्या करती है? लेफ्ट वेंट्रिकल से निकलती है, लेफ्ट वेंट्रिकल से निकलती है और थ्रू आउट द बॉडी क्या करती है? ऑक्सीजनेटेड ब्लड देती है। हार्ट को कौन ऑक्सीजन दे रहा है भाई? हार्ट को भी तो काम करने के लिए ऑक्सीजन चाहिए कि नहीं चाहिए? हार्ट को भी तो पंपिंग मशीन है, तो कोरोनरी आर्टरी हार्ट में मौजूद आर्टरी है, ठीक है। चार वॉल्स हैं, हम लोग बताने वाले हैं अभी। पहला है राइट ऑरियोवेंट्रिकुलर वॉल, ये राइट ऑरिकल और वेंट्रिकल के बीच में वॉल है, कई बार इसको ट्राइकस्पिड वॉल बोलते हैं। दूसरा है लेफ्ट ऑरियोवेंट्रिकुलर वॉल, अगेन ये मिट्रल वॉल के नाम से भी जाना जाता है। पल्मोनरी वॉल, हाँ पल्मोनरी सेमिलुनर वॉल, ये पल्मोनरी आर्टरी के बेस में पाया जाता है। और चौथा वॉल है एरोटिक वॉल। आइए आपको हम चारों, चारों वॉल का दिखाएं। ये लेबलिंग आ रही है, हार्ट का स्ट्रक्चर लेबल्ड आ रहा है। और क्या आ सकता है आइए देखें। मैं आपको एक सिंगल डायग्राम से दिखा दूं। डबल सर्कुलेशन, क्या देखने जा रहे हैं आप? डबल सर्कुलेशन। क्यों नाम है इसका डबल सर्कुलेशन, जानते हैं आप? डबल क्यों? दो। सर्कुलेशन क्यों? सर्कल। तो ब्लड फ्लोज ट्वाइस, दो बार ब्लड चक्कर काटेगा, इसलिए नाम है डबल सर्कुलेशन। कहां से कहां काटेगा आइए देखिए। ये है हार्ट, ठीक, सिंपल सा डायग्राम बना दिया हार्ट। ये बना दिया मैंने चार चैम्बर। ऊपर के चैम्बर्स थिन वॉल के होते हैं, थिन वॉल के होते हैं। नीचे के चैम्बर थिक एंड मस्कुलर होते हैं। क्या थिन एंड मस्कुलर होते हैं? ऊपर के चैम्बर थिन वॉल्स के क्यों हैं? क्योंकि उनका काम होता है सिर्फ क्या करना, ब्लड को रिसीव करना, ठीक है, वो ऑरिकल्स होते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। यहां पर है राइट ऑरिकल, यहां पर है लेफ्ट ऑरिकल, नीचे आ जाइए, यहां पर है राइट वेंट्रिकल, नीचे आ जाइए लेफ्ट वेंट्रिकल। तो नीचे के वॉल्स, नीचे का चैम्बर वेंट्रिकल है और उसके मसलर वॉल को बनाने के लिए मैंने एक वाइट लेयर और चढ़ा दी क्योंकि उसका काम पंपिंग है मेनली, और इन दोनों का आर्ट्रियम का काम है सिर्फ क्या करना, रिसीविंग द ब्लड। देखिए सबसे पहले देखिए ध्यान से, इस वॉल्व का नाम है लेफ्ट ओरियोवेंट्रिकुलर वॉल्व। सर कहां पर है? देखिए लेफ्ट वेंट्रिकल और ऑरिकल के बीच में है। यहां पर ऑक्सीजनेटेड ब्लड, कौन सा ब्लड? O2 वाला ब्लड आर्टरी से जाता है और ये पूरे बॉडी की सबसे मोटी, सबसे मेजर आर्टरी होती है। हम लोग इसको बोलते हैं एरोटा। क्या बोलते हैं इसको? एरोटा। मैंने कई बार याद दिलाया, ए से आर्टरी, ए से अवे, तो ये हमेशा अवे फ्रॉम जाती है हार्ट। ये क्या करती है? एरोटा अवे फ्रॉम जाती है हार्ट, हार्ट से दूर जाती है। जब ये एरोटा लौटती है लोअर पार्ट से, देखिए एरोटा आकर के, आर्टरीज आकर के सारे ऑर्गन्स को ब्लड देती है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड देती है, और आर्टरीज ब्लड दे रहे के दौरान अपने आप को ब्रेक डाउन कर लेती हैं, ब्रेक डाउन करती बना लेती हैं आर्ट्रियोल। क्या बना लेती हैं? आर्ट्रियोल। ये आर्ट्रियोल्स, आर्टरीज ब्रेक डाउन हो गई, बन गई आर्ट्रियोल। आर्ट्रियोल कंबाइन हो, सॉरी फर्दर ब्रेक डाउन होती हैं और बन जाती हैं कैपिलरीज। यहीं पे exchange of gases take place करती है। कैपिलरीज मैंने शॉर्ट फॉर्म लिख दिया कैप। यही कैप में क्या होता है? ऑक्सीजन रिलीज होता है, कार्बन डाइऑक्साइड एब्जॉर्ब हो जाता है यहाँ कैपिलरीज में। जब आर्टरीज फर्दर ब्रेकडाउन हो जाती हैं और कैपिलरीज जब ज्वाइन करने लगती हैं तो बन जाती हैं वेन्यूल, और वेन्यूल जब ज्वाइन कर जाते हैं बन जाता है वेन। वेन में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। क्या ब्लड होता है? डीऑक्सीजनेटेड, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड वाला खून होता है, गंदा खून होता है। अब ये नीचे लोअर पार्ट से आ रहा है, इसीलिए मैं कहूंगा इसको पोस्टीरियर वेना कावा। ठीक है, अगर अपर पार्ट ऑफ the body से आएगा, हार्ट के ऊपर से आएगा गंदा खून, तो यहां से भी आएगा ना, तो नाम हो जाएगा एंटीरियर वेना कावा। अब ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहां पहुंच चुका है? पहला एक साइकिल कंप्लीट कर चुका है। हम लोग उसको बोलेंगे, हम इसे बोलेंगे क्या? Systematic circulation, systemic circulation, systemic circulation, systemic circulation, short form लिख दे रहा हूं, सिस्टमिक सर्कुलेशन। कहां से कहां तक हो रहा है? लेफ्ट वेंट्रिकल से शुरू, राइट ऑरिकल पे खत्म। Left ventricle to right auricle.
दिखा रहा हूं फिर से देखिए, left ventricle to right auricle, देखा आप देख भी सकते हैं स्क्रीन पे, लेफ्ट और राइट ऑरिकल। आगे ध्यान दीजिए, अब अगला सर्कुलेशन, इस बार जो ब्लड, हाँ सॉरी, इस बार से पहले ब्लड कहां पहुंचा है अभी? ब्लड पहुंचा है यहां पर। ये ब्लड डीऑक्सीजनेटेड है, ऑरिकल से निकलकर पहुंच जाएगा वेंट्रिकल में। ऑरिकल तो सिर्फ रिसीविंग चैम्बर है, यहां पर भी एक वॉल्व है, इसका नाम है ट्राइकस्पिड वॉल्व। कलर देख पा रहे होंगे आप इसका, हाँ मैंने ब्लूइश कलर किया है। यह है tricuspid valve, right auricle ventricle valve, right auricle and ventricle valve के बीच, ठीक है ना। यहां से ब्लड नीचे जाएगा, ये एक कार्बन डाइऑक्साइड से भरा ब्लड होगा, ठीक है ना, क्योंकि नीचे से आया है, कार्बन डाइऑक्साइड कैरी करता हुआ, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है। अब ये ऑक्सीजनेशन के लिए, मतलब ब्लड को कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करना है अपने अंदर से और ऑक्सीजन एब्जॉर्ब करना है, तो अब आपको निकलना है, अब आपको निकलना है कहां, इसको निकलना है यहां। ये वॉल, ये वॉल है पल्मोनरी सेमिलुनर वॉल। क्या नाम है इसका वॉल का? पल्मोनरी सेमिलुनर वॉल। जगह नहीं है, क्यों उसको कहते हैं, आइए दिखाने जा रहे हैं पहले। ये वॉल क्या करेगा, राइट वेंट्रिकल से शुरू होगा, है ना, ये वाला जो आर्टरीज है राइट वेंट्रिकल से शुरू होंगी, ठीक है, और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड यहां से जो आया ले जाएगी। The only artery which carry deoxygenated blood is pulmonary artery, क्योंकि अवे फ्रॉम हार्ट जा रही है इसीलिए इसका नाम है आर्टरी। अवे फ्रॉम हार्ट है इसीलिए इसका नाम आर्टरी है, पर ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ले जा रही है यहां से, ठीक है। और यहां पर क्या होगा, लंग्स में क्या होगा, फिर यहां पर डिफ्यूजन होगा, यहां पर ऑक्सीजन वो एब्जॉर्ब कर लेगी और ये पल्मोनरी वेन बन जाएगा। Pulmonary vein is the only vein which brings oxygenated blood to the heart, back to the heart. अब ये भी एक साइकिल कंप्लीट हो गया, हम लोग उसे कहेंगे क्या, pulmonary circulation. Pulmonary, P U L M, pulmonary circulation. क्या हो रहा है पल्मोनरी सर्कुलेशन? मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूं। ये स्टार्ट हो रहा है राइट वेंट्रिकल से, जा रहा है लेफ्ट ऑरिकल तक। देखिए राइट वेंट्रिकल से शुरू हुआ, यहां से शुरू हुआ और पहुंचा लेफ्ट ऑरिकल तक। अब यहां पर क्या होगा, यहां पर भी ब्लड इस चैम्बर में भर जाएगा, ऑक्सीजनेटेड ब्लड भर जाएगा और ये पहुंचेगा नीचे। इस वॉल्व का नाम है एरोटिक सेमिलुनर वॉल्व। व्हाइट वाला जो वॉल्व दिख रहा है, चारों वॉल्व मैंने अलग अलग कलर से बनाए आपके लिए, एरोटिक सेमिलुनर वॉल्व, ठीक है ना। ये वॉल्व क्या करेगा? यस, वॉल्व का एक ही काम होता है, allows the flow of blood in one direction. याद रखेंगे, ब्लड को सिर्फ एक दिशा में मूव करने के लिए देगा, बैक नहीं जा सकता। एक बार आ गया, पार हो गया, इस चैम्बर में ब्लड आ गया, बैक नहीं जा सकता, बैक फ्लो को रोकता है। क्लियर है? क्यों डबल सर्कुलेशन नाम दिया? क्लियर हो गया। दो सर्कुलेशन मैंने दिखा दी, सिस्टमेटिक, सिस्टमिक सर्कुलेशन और पल्मोनरी सर्कुलेशन। चलिए आगे बढ़ें। अब आप नहीं भूलेंगे, पूरा मैंने क्लियर कर दिया ये डायग्राम, ठीक है। एक हार्ट बीट में लब और डब होता है, टाइम लगता है 0.85 सेकेंड। लब जब राइट और वेंट्रिकुलर वॉल क्लोज होता है तो लब होता है, और डब जब वेंट्रिकुलर मतलब जब सेमिलुनर वॉल क्लोज होता है तो डब। ये पेसमेकर क्या है? सैन का दूसरा नाम पेसमेकर है। यही से हार्ट बीट ओरिजिनेट होती है। क्या वर्ड है? ओरिजिनेट होती है, स्टार्ट होती है, कमांड आता है, कहां से आता है? सैन से। ये भी डायग्राम आपको लेबलिंग के लिए आना चाहिए, लेबलिंग के लिए आना चाहिए। आप देख पा रहे होंगे एस ए एन, देखिए कहां पर है, ठीक है ना। आइए बढ़ते हैं। आर्टरी और वेन का डायग्राम आपको वेरी इंपॉर्टेंट है। क्या कह रहा हूं? वेरी इंपॉर्टेंट डायग्राम है। ये रही आर्टरी, ये रहा when, labelled diagram स्वयं बनाने आना चाहिए, लेबलिंग और डायग्राम दोनों आना चाहिए। आर्टरीज की outer wall thick connective tissue से बनी है। आर्टरीज मैंने बताया था अवे फ्रॉम हार्ट जाती है, यहीं से पल्स मेजर की जाती है, ठीक है, और वेन्स ब्लड ले आती है। देखिए जो अंदर का ल्यूमेन है, जो अंदर की स्पेस है, वो ल्यूमेन बहुत बड़ा है किसमें? वेन में, जबकि आर्टरीज में नैरो ल्यूमेन है। और देखिए जो उसका एंडोथीलियम है, जो थिक लेयर है एंडोथीलियम किसके पास कितनी, जो मस्कुलर वॉल है ना इसकी, है ना, वो बहुत थिक है किसकी? आर्टरीज की, जबकि इसकी मस्कुलर वॉल बहुत थिन है, क्योंकि इसमें ब्लड फ्लो यूनिफॉर्मली करता है किसमें? वेन में, जबकि आर्टरीज में ब्लड स्क्विट मूवमेंट करता है। क्या? स्क्विट मूवमेंट करता है, मतलब तेजी से आता है, फैलते हुए चला जाता है, ठीक है। लिखा है thin muscular wall, wide lumen. अच्छा, आर्टरीज आर्ट्रियोल बनती हैं, आर्ट्रियोल्स आगे जाकर के कैपिलरीज, और कैपिलरीज सबसे नैरो ट्यूब होती हैं, जहां पे एक्चुअली में क्या होता है, हाँ एक्चुअली में single layer of epithelium cell होता है, यहीं पे क्या होता है, exchange of gases take place करती है, ठीक है ना, diffusion take place, diffusion take place करता है।
हाँ, डिफरेंस कर सकते हैं आप, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा, आर्टरीज वेन टॉपिक इंपॉर्टेंट है, सारा डिफरेंस कर लीजिए। आगे डबल सर्कुलेशन मैं बता चुका हूं, रिपीट रिपीट रिपीट। हाँ, एक ऐसा system, a system which starts with arteries and end with, sorry, start with hepatic portal vein की जब बात करते हैं तो एक कैपिलरीज से स्टार्ट होता है, कैपिलरीज पे खत्म होता है। हिपैटिक जब वर्ड आ जाएगा तो समझ जाएगा कि ये लिवर को क्या करता है, ब्लड सप्लाई करता है। हाँ, it supplies blood to the liver. Pulse किसको कहते हैं? हार्ट बीट को काउंट करने को कहते हैं। आइए बाकी सब आप लिम्फ और इस सब पे बहुत ज्यादा स्ट्रेस मत करिए, लिम्फ को कर देंगे, छोड़ देंगे। स्प्लीन बड़ा लिम्फेटिक ऑर्गन है, मैंने बता दिया। स्प्लीन ब्लड रिजर्वायर का काम करता है। स्प्लीन डेड आरबीसी का क्या करता है, बरियल ग्राउंड भी बन जाता है जी। स्प्लीन आरबीसी प्रोड्यूस भी करता है। आइए अगला चैप्टर एक्सक्रीशन, मतलब हमारी बॉडी से केमिकल और नाइट्रोजनस वेस्ट को रिमूव करना। हमारे जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स हैं वो सारे कॉन्स्टिट्यूट होते हैं फॉर्मेशन, स्टोरेज और एलिमिनेशन ऑफ यूरिन से। याद रखिएगा हम बात कर रहे हैं हाँ यूरिन के फॉर्मेशन से। इस डायग्राम को ड्रॉ करना आना चाहिए। मैंने ड्रॉ बोला, लेबलिंग तो ऑटोमेटिक आ ही जाएगा क्योंकि ड्रॉ करने के लिए भी आ सकता है। ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम आप देखेंगे दो किडनी बनी हुई है आपके पास, लेफ्ट और राइट किडनी बनी हुई है। किडनी से आते हुआ एक ट्यूब आ रहा है, नैरो ट्यूब आ रहा है, यूरेटर, जो कि यूरिन लेके आएगा। ये यूरिन टेम्पररीली स्टोर हो जाएगा यूरिनरी ब्लैडर में और यूरेथ्रा से बॉडी से बाहर। ध्यान दीजिएगा, तो हमारी बॉडी में एक्सेस सॉल्ट, वाटर, ये सब रिमूव होना चाहिए। और बात करेंगे एक्सक्रीटरी ऑर्गन की, तो किडनी है, स्किन है, लंग है, लिवर है। किडनी को फिर से देख लीजिए, डायग्राम देख लीजिए, ये लेबल्ड स्ट्रक्चर किडनी का आप देखेंगे। किडनी के पास आउटर मोस्ट रीजन में है कॉर्टेक्स, नाम है रीनल कॉर्टेक्स। उसके अंदर है मेडुला। मेडुला के अंदर क्या दिखाई दे रहा है आपको? पिरामिड्स लाइक स्ट्रक्चर दिख रहे हैं। यस, ये पिरामिड स्ट्रक्चर दिख रहे हैं। और ये रहा front end of the open end of the kidney called as renal pelvis, pelvis, ठीक है ना। रीनल वेन और रीनल आर्टरी दोनों होगी। वेन क्या करती है? इससे डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके जाती है क्या, और आर्टरी ले आती है ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है। Internal structure of kidney, kidney किससे बना है? किडनी बना है large number of kidney tubules called as nephron. कई बार structural and functional unit of kidney पूछा जाएगा तो आप कहेंगे नेफ्रॉन। आइए आपको एक डायग्राम दिखाएं जिसमें आपको क्लियर हो जाएगा ये सारा। आइए देखें कैसे हमारी बॉडी में यूरिन पैदा होता है किडनी में। चलें फटाफट देखते हैं। ये देखिए, एक आती हुई ब्लड वेसल, नाम है afferent, A double F, afferent, short form लिख रहा हूं, अफरेंट आर्ट्रियोल। क्या मैंने लिखा? अफरेंट आर्ट्रियोल। आते समय देखिए कितनी थिक है, और जब ब्लड इसमें से पास हो रहा है, दिखाने के लिए थिक है, यहां से ब्लड यहां जा रहा है। यहां पे क्या है, यहां नैरो कैपिलरीज है, बहुत सारी नैरो कैपिलरीज हो रही हैं यहां पर। और ये जो निकलते समय यहां पर दिख रहा है ईफरेंट है। क्या वर्ड है? इफरेंट आर्ट्रियोल। यहां पर ये है आपका, सर ये क्या बना रहे हैं, देखिए क्या बनाते जा रहे हैं। लेबलिंग भी आनी चाहिए, ड्रॉ करने को भी आपको आना चाहिए। Draw the structure of nephron, renal tubule, kidney tubule, तो यही है स्ट्रक्चर, ठीक है, कई बार मैं बता चुका हूं। देखिए इसको हम लोग कहते हैं बाउमैन कैप्सूल। क्या बोलते हैं इसको? बाउमैन कैप्सूल, ठीक है। और इस पूरे स्ट्रक्चर को कहते हैं मेलफीजन कैप्सूल, जिसके अंदर ये अफरेंट आर्ट्रियोल भी है, ठीक है। ये जो है ग्लोमरस है। क्या है ये? ग्लोमरस। ये सब क्या होता है ग्लोमरस सर? ग्लोमरस कैपिलरीज का नॉट है, N O K N O T, knot, गुच्छा ऑफ कैपिलरीज। यहां से जब ब्लड आ रहा होता है, इसमें खूब सारा वाटर होता है, लिक्विड होता है, ग्लूकोज होता है। ये एक्सेस ब्लड आने की वजह से यहां पे होता है अल्ट्रा फिल्ट्रेशन। क्या होता है स्टेज पे? अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, क्योंकि blood flows in large volume but comes out in small volume, तो it results in excessive pressure. इसी प्रेशर की वजह से कहां पे होता है अल्ट्रा फिल्ट्रेशन। ये जो निकलता हुआ लिक्विड दिखाई दे रहा है, इस लिक्विड का नाम है ग्लोमरस फिल्ट्रेट। क्या नाम है? जी जी लिखा ग्लोमरस फिल्ट्रेट। पर यह यूरिन नहीं है। क्या ये यूरिन नहीं है? Because it contains lot of glucose, potassium, sodium ions, useful material, excess water. ठीक है, कहां से निकला? ग्लोमरस से निकला ग्लोमरस फिल्ट्रेट। अब यहां जो ब्लड निकलेगा वो थिकन्ड सप्लाई ऑफ ब्लड होगा, जिसमें से एक्सेस वाटर रिमूव हो चुका है अफरेंट आर्टेरियोल से। इस पूरे स्ट्रक्चर को कहते हैं हम लोग मेल्फीजियन कैप्सूल। क्या बोलते हैं इस पूरे स्ट्रक्चर को? Malpighian capsule. It consist of Bowman capsule as well as glomerulus. क्या नाम है इसका? मेल्फीजियन कैप्सूल। यहां पर PCT, proximal convoluted tubule, turned tubule है ये। यहां पे, यहां पर होने वाला है री एब्जॉर्प्शन।
यहां पर लूप ऑफ हेनले है, लूप ऑफ हेनले है, हेयर पिन का स्ट्रक्चर होता है इसका। यहां पर है डीसीटी, डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, और यहां पर क्या है ये, ये है कलेक्टिंग डक्ट। क्या है ये? कलेक्टिंग डक्ट, जहां से यूरिन पहुंच रहा है। फाइनली यूरिन यहां पहुंचेगा। यहां पे होगा ट्यूबुलर सिक्रीशन, ट्यूब्यूलर सिक्रीशन यहां पर होगा। यहां पर ट्यूब, इस ट्यूब के अंदर जो जरूरत के आयन थे वो एब्जॉर्ब हो चुके होंगे और इसका static balance, extra ions, extra waste, extra salts सब वापस क्या हो जाएगा, ये ट्यूब रिलीज करेगा, यूरिन में छोड़ देगा। यूरिन फाइनली यहां बनेगी इस स्टेज पे। ये है यूरिन, समझ गए? रीएब्जॉर्प्शन टेक प्लेस कर रहा है यहां पर पीसीटी और पीसीटी और लूप ऑफ हेनले में रीएब्जॉर्प्शन। तो तीन स्टेज में मैंने यूरिन बनता हुआ दिखाई दिया। पहला बताया अल्ट्राफिल्ट्रेशन, दूसरा बताया रीएब्जॉर्प्शन और तीसरा बताया यहां पर ट्यूबुलर सिक्रीशन। तीन स्टेज में यूरिन फॉर्म हो जाएगी। कहां पर फॉर्म होगी देखिए, रीनल ट्यूब में, ट्यूब्यूल में, किडनी ट्यूब्यूल में, नेफ्रॉन में, सबका मतलब एक ही है। ये कहां पाया जाएगा? Cortex region of the kidney में पाया जाएगा। कहां पर? Cortex region of the kidney. आइए दिखाएं आपको अब किडनी का स्ट्रक्चर, फटाफट देखते हैं। ये रहा, यही डायग्राम है, मैंने आपको थोड़ा सा सिंपल करके दिखा दिया। मैंने दिखा दिया आपको सारा स्ट्रक्चर। ये रहा अल्ट्राफिल्ट्रेशन, रीएब्जॉर्प्शन और ट्यूबुलर सिक्रीशन। याद रखिएगा हमारा यूरिन का कलर येलो है। क्यों येलो है? आपसे वन वर्ड क्वेश्चन बनेगा तो जवाब है उसके अंदर यूरोक्रोम पाया जाता है। हमारी बॉडी में 1.5 लीटर तक यूरिन बनाने की क्षमता है। यूरिन एल्कलाइन है, एसिडिक नहीं है, गलती से याद रखिएगा, यूरिन एल्कलाइन है। यूरिन का, यस, यूरिन में अगर ब्लड आ रहा है समझ जाइए बीमारी है, हिमोचीरिया। और अगर ग्लूकोज पास हो रहा है तो ग्लाइकोसूरिया, ये भी बीमारी है, याद रखिएगा। और एल्बुमिन निकल रहा है तो एल्बुमिनीरिया, उसी से जुड़ता हुआ नाम है। और अगर यूरिन से बाइल पिगमेंट निकल रहा है समझ जाइए जॉन्डिस है, लिवर खराब है आपका, अगर पीला पीला यूरिन हो रहा है तो बहुत ज्यादा, समझ गए। यूरिन को कंट्रोल कौन करता है? वन वर्ड क्वेश्चन। तो यूरिन का कंट्रोल है एडीएच। फुल फॉर्म आ सकता है एडीएच का, क्या? एंटीडाययूरेटिक हार्मोन। ये हार्मोन कहां पाया जाता है? Posterior lobe of pituitary gland, pituitary gland के पीछे वाले हिस्से में।
ऑस्मो रेगुलेशन मतलब हमारे बॉडी में पानी, वेस्ट, इसका मेंटेनेंस होना, परसेंटेज ऑफ वाटर और सॉल्ट्स को मेंटेन रखना। अगर कहीं सॉल्ट्स और वाटर, अगर आप सोचते हैं यूरिन रोक करके आप अच्छा कर रहे हैं, जी नहीं, आप बहुत गलत कर रहे हैं। यूरिन रोका मत करिए। अगर आपको जाना है, वॉशरूम जाना है, प्लीज जाइए, चाहे बॉयज हो चाहे गर्ल्स हो, मत रोकिए, क्योंकि आप अपने बॉडी में क्या कर रहे हैं, ऑस्मो रेगुलेशन डिस्टर्ब कर रहे हैं, किडनी पे प्रेशर डाल रहे हैं अपने, ठीक है। तो किडनी का फंक्शन है क्या करना, ऑस्मोटिक प्रेशर को मेंटेन करना। देखिए आर्टिफिशियल किडनी को हम लोग कहते हैं डायलिसिस। नर्वस सिस्टम में वेरी इंपॉर्टेंट डायग्राम, मुझे लगता है ये आप क्लास सिक्स सेवन से कर रहे हैं, जिसमें आप पढ़ रहे हैं कि सेल के ऊपर टॉप मोस्ट में, यस ध्यान से देखिए, आपको मैं दिखा रहा हूं, आपको एक सिंगल न्यूरॉन सेल के टॉप मोस्ट में आपको दिखेगी साइटॉन, जिसको पेरिकैरियन बोलते हैं, उसके अंदर आता है न्यूक्लियस, डेंड्रॉन्स और डेंड्राइट्स उसके फर्दर ब्रांचिंग है, और इसी डेंड्रॉन को, एक लंबे डेंड्रॉन को एक्सॉन कहते हैं। Dendron get elongated, elongated transmission के लिए इसका नाम है एक्सॉन। एक्सॉन की एंडिंग्स कवर्ड होती हैं एक शीट से, नाम है माइलिन शीट, ठीक है ना। इसी के अंदर है मौजूद है न्यूरोलिमा और नोड्स। आइए, पूरा ब्रेन, पूरा स्पाइनल कॉर्ड इसी नर्व या न्यूरॉन से बना हुआ है, ठीक है ना। आइए छोड़ सकते हैं, फंक्शन आना जरूरी है। याद रखिएगा, जहां एक नर्व एंडिंग खत्म हो रही है वहां दूसरी डेंड्राइट्स एंडिंग आ रही है। एक्सॉन खत्म, डेंड्राइट्स आना शुरू हो जाएंगी, जहां दोनों मिलेंगे बनेगा साइनेप्टिक क्लेफ्ट या साइनेप्स। वहां पे एक केमिकल आता है, नाम है एसिटिकोलिन। क्या? एसिटिकोलिन। चलिए, न्यूरॉन तीन टाइप के होंगे, सेंसरी, मोटर और एसोसिएट। सेंसरी क्या करेंगे, रिसेप्टर से ब्रेन तक जाएंगे, और मोटर क्या करेंगे, ब्रेन से ब्रेन से इफेक्टर तक जाएंगे। एसोसिएट दोनों के बीच में होते हैं। आगे कलेक्शन ऑफ एक्सॉन्स को कहते हैं नर्व। आइए, नर्वस सिस्टम में आपको सीएनएस मिलेगा, पीएनएस मिलेगा। आइए, जो ब्रेन से कनेक्टेड है सीएनएस है, और जो ब्रेन से निकलने वाली नर्व्स हैं वो है पीएनएस। ब्रेन का वन वर्ड क्वेश्चन, किससे कवर्ड है ब्रेन? तो मैंने कहा एक ब्रेनी बॉक्स है, नाम है क्रेनियम। ब्रेन में ट्रिपल लेयर मेम्ब्रेन है, नाम है मेनिंजिस। हाँ दिखाता हूं, आपके ब्रेन के ऊपर एक ट्रिपल लेयर मेम्ब्रेन है, इसीलिए तो सर टकराता है किसी चीज से, फटता नहीं है। इसके अंदर एक लिक्विड भरा हुआ है, मेनिंजाइटिस, सॉरी सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड। क्या? सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड। इसके अंदर एक वाटरी लिक्विड भरा हुआ है ब्रेन के अंदर, और तीन लेयर ऑफ मेम्ब्रेन है, ड्यूरा, आर्कनिड, पाई। याद रखिएगा सबसे आउटर मोस्ट लेयर का नाम है पाई मैटर। तीन लेयर हैं मेनिंजिस की, तीन लेयर है, आउटर मोस्ट लेयर का नाम है पाई मैटर।
आइए, ब्रेन के तीन पार्ट हैं, सेरिब्रम, सेरिबेलम और मेडुला। लेबलिंग के लिए डायग्राम याद कर लीजिए, ड्रॉ नहीं आएगा, लेबलिंग आएगा। थोड़ा डायग्राम टिपिकल लगेगा, पर आप एक बार दो पार्ट में इसको डिवाइड करके करिए तो आपको श्योर आ जाएगा। और पहले उस पार्ट्स को याद करिए जो श्योरर पार्ट हैं, जैसे स्पाइनल कॉर्ड आप आसान से पहचान लेंगे, स्पाइनल कॉर्ड आगे जाकर मेडुला ऑब्लोंगाटा बन जाएगा, पहचान जाएंगे, मेडुला ऑब्लोंगाटा का एंड पॉन्स बन जाएगा, पहचान लेंगे, और इसी के ठीक ऊपर मिड ब्रेन बनेगा। तो ये स्ट्रक्चर आपको सीधे सीधे नीचे से मिलता जाएगा। फिर है, फिर यहां से चढ़िए, लेफ्ट साइड क्या राइट साइड है, जल्दी याद हो जाएगा। ठीक है, आपको इसके फंक्शंस याद करने हैं। अगेन ये लेबलिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से करना और कुछ नहीं करना है। तीनों ब्रेन के पार्ट्स आपको आने चाहिए। जैसे एमसीक्यू या शॉर्ट क्वेश्चन बनता है, where does the relay of pain and pressure, आपको कहीं कोई प्रेशर हो रहा है आपकी बॉडी में, कहीं पेन हो रहा है, कहीं कौन बता रहा है, कौन मैसेज भेज रहा है, तो जवाब है थैलेमस। और आपकी बॉडी का टेम्परेचर कौन रेगुलेट कर रहा है, कौन बता रहा है आपको बुखार हो गया है, ये हाइपोथैलेमस। सच में आपका टेम्परेचर हाई हो जाएगा तो बता देगा। मिड ब्रेन में पार्ट्स हैं सेरिबेलम और सॉरी हाइंड ब्रेन में पार्ट्स है सेरिबेलम और पॉन्स। सेरिबेलम आपको चलने फिरने मदद करता है, आपके मस्कुलर एक्टिविटीज को जितने भी आपके कोऑर्डिनेटेड एक्शंस हैं, चाहे वो डांसिंग ही क्यों ना है, वो सब सेरिबेलम की वजह से। और जो जितने भी इनवॉलेंट्री एक्शंस हैं, हार्ट बीट को कंट्रोल करना, लंग्स लिवर के एक्शंस को कंट्रोल करना, इंटरनल ऑर्गन्स को कंट्रोल करना, सब, सब इंटरनल ऑर्गन्स को कंट्रोल करता है मेडुला ओब्लोंगेटा। छोटा ब्रेन सबसे पीछे होता है, ठीक है ना। स्पाइनल कॉर्ड का डायग्राम वेरी इंपॉर्टेंट है। ये डायग्राम आपको ड्रॉ करने के लिए आना चाहिए। Structure of spinal cord is reverse of that of the, हाँ इसमें जो ग्रे मैटर है वो अंदर होता है, व्हाइट मैटर बाहर होता है, जबकि ब्रेन में सेरिब्रम में ठीक उल्टा होता है। ठीक है, आपको पूरा आना चाहिए। ये सेंट्रल कैनाल से लेकर, सॉरी ये स्किन से लेकर के इफेक्टर तक पूरा आना चाहिए ड्रॉ करने। चलिए मैं इसको थोड़ा सा क्विक करूंगा। रिफ्लेक्स भी आपको आता है। रिफ्लेक्स आर्क वो पाथ होता है जिससे इफेक्टर से रिसेप्टर तक क्या हो रहा है, ट्रांसफर होता है। रिफ्लेक्स दो टाइप के होंगे, नेचुरल और अक्वायर्ड। नेचुरल रिफ्लेक्स वो है जो आपको बॉर्न से, पैदा होने से मिली है। आइए सेंस ऑर्गन, थोड़ा फास्ट थोड़ा क्विक, आइए देखें। सबसे पहले बात करते हैं सेंस ऑर्गन में आई की। ये डायग्राम इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको इतना ध्यान नहीं देना है। आ रहे हैं सेंस ऑर्गन में आई के स्ट्रक्चर पे, वेरी इंपॉर्टेंट।
डायग्राम, लेबलिंग, ड्रॉ दोनों आना चाहिए, ठीक है। जब बोल रहा हूं ड्रॉ तो ड्रॉ भी। सबसे पहली लेयर मिलेगी आपको, सबसे आउटर लेयर मिलेगी, वो है कॉन्जेक्टिवा। क्या मिलेगी? कॉन्जेक्टिवा। अक्सर कॉन्जेक्टिवा में वायरल इंफेक्शन हो जाता है, कॉन्जेक्टिवाइटिस। ध्यान दीजिएगा। अगली लेयर जो होगी, यस इसमें कॉन्जेक्टिवा नहीं है इस डायग्राम में, अगली लेयर होगी क्या? स्क्लेरा, ठीक है, क्या नाम है? स्क्लेरा। स्क्लेरा के बाद सेकंड लेयर है कोराइड। कोराइड का सबसे इनर मोस्ट लेयर है रेटिना। तीन लेयर है यहां। अब आगे आइए, फ्रंट की तरफ आइए, आग के आंखों की तरफ आइए, आगे आइए तो आप देखेंगे कि सबसे आगे आपको जो, जो स्क्लेरा लेयर थी वो बन जाएगी कॉर्निया। ट्रांसपेरेंट पार्ट होता है, ये होता है कॉर्निया। कॉर्निया के ठीक पीछे आपको दिखाई देगा एक्वस ह्यूमर, ठीक है, ये एक लिक्विड भरा हुआ है, है ना, इस चैम्बर में। एक्वस ह्यूमर और यस प्यूपिल, आप देख सकते हैं प्यूपिल एक डार्क स्पॉट है आपकी जो आंख के जो बीच में सेंटर जो ब्लैक के अंदर जो ब्लैक गोला है उसकी मैं बात कर रहा हूं। आप देखिए अपनी आंखों में एक ब्लैक सर्कल है, उसके अंदर भी एक छोटा ब्लैक सर्कल है, उसका नाम है प्यूपिल। प्यूपिल वो होल है जो आयरिस की वजह से बना। आयरिस एक मस, सर्कुलर मसल है, उसके स्प्रेड होने से क्या होता है, प्यूपिल भी बड़ी हो जाती है, ज्यादा लाइट अंडर कर पाती है, ठीक है ना। रात को प्यूपिल बड़ा हो जाता है अपने आप, दिन को प्यूपिल छोटा हो जाता है। ब्राइट लाइट जैसे ही आएगी प्यूपिल अपने आप को छोटा कर लेगा, सच में। आयरिस वो मस्कुलर है, सेलुलर मसल है जो आंखों को रंग भी देती है, समझ गए। और इसके पीछे कौन है? आई लेंस है। जो आंखें कमजोर हुई लोगों की, क्या कमजोर हो रहा है? वही अंदर का आई लेंस कमजोर हो रहा है, इसीलिए बाहर वाला लेंस लगाना पड़ रहा है, चश्मा लगाना पड़ रहा है, ठीक है। और उसके पीछे क्या है? अगला जो लेयर है वो है, इस लिक्विड का नाम है विट्रस ह्यूमर। ये जो लिक्विड पीछे भरा हुआ है वो नाम है विट्रस ह्यूमर। लेंस को होल्ड करने के लिए सिलियरी मसल है और सस्पेंसरी लिगामेंट है। यही लेंस का शेप चेंज करती है, पास और दूर के विजन में हेल्प करती है। चलिए, I am very sure आपने मेरे साथ ये अगर फुल वाला वीडियो देखा होगा तो आप श्योरली अच्छा किए होंगे। Yellow spot area of best vision होता है, blind spot area of no vision होता है। आगे करेक्शन ऑफ लेंस पर डायग्राम आपको आना चाहिए, इसको छोड़ सकते हैं आप। करेक्शन ऑफ लेंस पे डायग्राम आपको आना चाहिए, कौन सा लेंस कब चाहिए आपको आना चाहिए, ठीक है। आपको नियर साइटेडनेस है, इसका मतलब है आपको पास की चीज दिखती है, आपको पहनना है कॉन्केव लेंस। देखिए डायग्राम आना चाहिए ड्रॉ करने के लिए, ड्रॉ करने के लिए, ठीक है। सेम ये भी डायग्राम है फार साइटेडनेस ड्रॉ करने के लिए, ड्रॉ करने के लिए। नेक्स्ट आ जाइए, ये सब छोटे छोटे कॉमन प्रॉब्लम्स हैं आंखों की। अगेन ये लेबलिंग का डायग्राम है, ड्रॉ नहीं करना है। ह्यूमन ईयर, सबसे पहला आता है ईयर पिन्ना, ये रहा बाहर इनर पिन्ना, एक्सटर्नल ईयर का पार्ट है। तीन पार्ट हैं, एक्सटर्नल ईयर, मिडिल ईयर और इंटरनल ईयर। तो ईयर पिन्ना जो कि आउटर ईयर का पार्ट है, ठीक है, जिसका काम है साउंड वाइब्रेशंस को रिसीव करना। आप देखेंगे ये वाला हिस्सा, इसके अंदर एक ईयर कैनाल है और उसके अंदर है टिम्पेनम। बस टिम्पेनम मतलब ईयर ड्रम। ये तीनों पार्ट जो है आउटर ईयर है। इसके बाद है इनर ईयर, सीक्वेंस में है, सीक्वेंस में हैमर, एनविल, स्टिरप, तीन स्मॉलेस्ट बोन है बॉडी के, हैमर, एनविल, स्टिरप। इस शेप के बोन है ये, इसका नाम मिडिल ईयर। बस इसके अलावा कोई बोन नहीं है। स्मॉलेस्ट बोन बॉडी के तीनों ही रहते हैं, ठीक है ना। और इसके बाद अंदर आप देखेंगे, स्ट्रक्चर देखेंगे तो आपको दिखेगा कि आपको जो स्टिरप पार्ट वाला पार्ट दिखेगा वो आपको ओवल विंडो में आके मिलता नजर आएगा। ये जो गोल गोल ऊपर सा जाता हुआ दिख रहा है सेमी सर्कुलर बना है, जो ऊपर पर दिखाई दे रहा है round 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 semi circle बन रहा है। और नीचे आपको स्नेल दिखाई दे रहा होगा, क्या स्नेल दिखाई देगा, ये है कॉकिलिया, ठीक है ना। आइए आपको अब ले चलते हैं, ये रहा, इस स्ट्रक्चर को देखिए थोड़ा सा, इस स्ट्रक्चर को देखिए आपको समझ में आ जाएगा। ये रहा स्टिरप, इन तीनों को ईयर ऑसिकल्स के नाम से जानते हैं। जो सेक्युलस और यूट्रिकुलस है बीच में जो दिखाई दे रहा है, इसका नाम एक और भी है वेस्टिब्यूल। ये कॉकिलिया को और सेमी सर्कुलर कैनाल को जोड़ता है। सेमी सर्कुलर कैनाल के बेस में है क्या, एम्प्यूला। तो मेन हियरिंग हो कहां से रही है, वो हो रही है कॉकिलिया से। जो आप हियरिंग कर पा रहे हैं बॉडी का, वैसे ईयर का दो काम है, हियरिंग एंड बॉडी बैलेंस, दोनों इसी पार्ट से होता है। क्या है इसके अंदर, इसके अंदर है एक लिक्विड। हाँ, इसके अंदर एक लिक्विड है, क्या नाम है लिक्विड का, हाँ इस लिक्विड का नाम है, इस लिक्विड का नाम है, क्या नाम डाल दिया है लिक्विड का, हाँ कैनाल है इसके अंदर, लिक्विड का नाम है, फ्लूइड भरा है एंडोलिम्फ। क्या नाम है इसके अंदर है, एंडोलिम्फ। इसके अंदर एंडोलिम्फ नाम का लिक्विड भरा है। इसमें सबसे मेन ऑर्गन है वो ऑर्गन ऑफ कॉटाई है। हम देख रहे हैं किसको, इस सेमी सॉरी इस कॉकिलिया को देख रहे हैं। कॉकिलिया में जो इनर मोस्ट पार्ट में आप देखेंगे, मीडियन वाले पार्ट में देखेंगे ऑर्गन ऑफ कॉटाई है, जहां पर सेंसरी हेयर सेल है, और यही रिसेप्टर क्या करते हैं, ब्रेन को ऑडिटरी नर्व तक मैसेज भेजते हैं कि सर की आवाज आ रही है, ये तो सर का आवाज है। आपको मेरी आवाज भी इसी से पता चल रही है कि सर की आवाज है, क्योंकि आप मेरा वीडियो, मेरी साउंड सुन चुके हैं, तो ब्रेन में उसकी इमेज बनी हुई है साउंड की। हाँ, आप मेरी आवाज आंख बंद करके भी देखेंगे ना तो मेरी आवाज से मुझे पहचान जाएंगे कि सर की आवाज है, हाँ sir Tarun Rupani की आवाज है। तो ऑर्गन ऑफ कॉटाई हियरिंग में मदद करता है। उसी के अंदर है पाया जाता है ये ऑडिटरी कैनाल, ऑडिटरी नर्व, ठीक है। और जो लिक्विड पाया जा रहा है उसका नाम है एंडोलिम्फ, ठीक है।
अच्छा, एम्प्यूला मदद करता है डायनेमिक बैलेंस में, और कौन से बैलेंस में? डायनेमिक। जब आप बॉडी को मोशन में रखते हैं तो आप डायनेमिक बैलेंस में हैं। और यूट्रिकुलस और सेक्युलस दोनों जिसको मिला के वेस्टिब्यूल करते हैं वो बनता है स्टैटिक बैलेंस। जब आप बैठे हुए हैं तब भी आप गिर नहीं रहे हैं, बैठे हुए हैं एक जगह ना, हाँ, तो ये स्टैटिक बैलेंस है, स्टैटिक बैलेंस वेस्टिब्यूल मदद करता है। चलो, that brings to the end of this part, nervous system अर्थात न्यूरॉन्स। आईज की फंक्शन भी कर दिया हम लोगों ने, चलिए सब बहुत कर लिया, ये रिपीट हो रहा है। चलिए आइए फटाफट देखते हैं ये सब कॉमन डिफेक्ट्स। ओ, ओ ये रिपीट हो गया, खुशी खुशी ये रिपीट कर दिया तुमने, हाँ एक बार रिपीट हो गया, डोंट वरी, ये पार्ट रिपीट हो गया, हम लोग एंड के नजदीक है, डोंट वरी। हम लोग बात कर रहे हैं अब नर्वस सिस्टम के बाद एंडोक्राइन सिस्टम की बात कर रहे हैं। एंडोक्राइन सिस्टम, एंडोक्राइन एक ऐसा सिस्टम हमारी बॉडी में जो हार्मोन पैदा करता है। हाँ, एक तरह के केमिकल रेगुलेटर्स होते हैं ये, ठीक है ना। हमारी बॉडी में जो हार्मोन्स हैं वो एक तरह के केमिकल मैसेंजर्स हैं, एक तरह का प्रोटीन है जो very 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 small quantity में प्रोड्यूस होता है। हमारी बॉडी में स्पेसिफिक ऑर्गन पर, टारगेट ऑर्गन पर जाके काम करता है और वहाँ चेंज लाता है, ठीक है। तो दो तरह का कंट्रोल है, एक नर्वस और एक हार्मोनल कंट्रोल है। तो हार्मोनल कंट्रोल वेरी स्लो होता है, जबकि नर्वस कंट्रोल, हाँ अगर कोई चीज हमने गर्म छू ली तो हाथ पीछे आ जाता है, ये नर्वस कंट्रोल का काम है, हार्मोनल कंट्रोल का काम नहीं है। पर आपकी हाइट, ये किसका काम है? हार्मोन का काम, ग्रोथ हार्मोन का काम है, ठीक है। तो हार्मोन सिक्रीशंस होते हैं जो एक स्पेसिफिक ग्लैंड या सेल्स पैदा करती हैं, और हार्मोन वाले ग्लैंड्स को हम लोग कहते हैं एंडोक्राइन ग्लैंड्स, डक्टलेस ग्लैंड बोलते हैं। आइए इस सबको छोड़ सकते हैं, छोटा छोटा क्वेश्चंस बन रहा है इसलिए छोड़ दे रहे हैं। ये डायग्राम आपको आना चाहिए, डायग्राम इसलिए आना चाहिए क्योंकि इसमें आपको जो हार्मोन्स करने हैं, पिट्यूटरी ग्लैंड है जिसको मास्टर ग्लैंड करते हैं हार्मोन का, कहां पाया जाता है? ब्रेन में पाया जाता है, देख लीजिए। सारे अदर हार्मोनल सिस्टम को, हार्मोनल ग्लैंड्स को कंट्रोल करता है। दूसरा हो गया आपके नेक रीजन में पाया जाता है, यहां पर पाया जाता है, थायराइड पर पाया जाता है, थायराइड ग्लैंड्स पे, ठीक है। दूसरा आपका है पेनक्रियास जो कि इंसुलिन प्रोड्यूस कर रहा है, और लास्ट में है एड्रेनालिन जो कि किडनी के ऊपर कैप लाइक स्ट्रक्चर है।
चलो आगे देखें, इनमें से आपको चारों हार्मोन्स ही करने हैं और कुछ नहीं करना है, ठीक है। इस फर्दर ब्रेकेज को आप छोड़ सकते हैं। आपको हार्मोन्स के फंक्शंस नहीं याद करने हैं, फंक्शंस नहीं याद करने हैं। आपको बस पता होना चाहिए कि इमरजेंसी हार्मोन कौन है, तो आपको एड्रेनलिन पता होना चाहिए, ठीक है। आपको इसका अंडर सिक्रीशन ओवर सिक्रीशन याद करना है। क्या चीज? अंडर सिक्रीशन में क्या होने वाला है, ओवर सिक्रीशन हार्मोन में क्या होना है, that's it. और ये कुछ नहीं करना, ये एक्सेस है आपके लिए, ठीक है। मैंने आपको सिर्फ टू द पॉइंट बता दिया। अब जैसे इंसुलिन के बारे में पढ़ते हैं, इंसुलिन कहां पैदा होता है? बीटा सेल में, beta cell of the pancreas में पैदा होता है। क्या करता है हमारी बॉडी में? शुगर लेवल चेक करता है, ठीक है। इंसुलिन के डेफिशिएंसी से क्या होने वाला है और एक्सेस से, अगर अंडर सिक्रेशन हो जाएगा तो डायबिटीज हो जाएगा, हाँ भाई डायबिटीज मेलिटस हो जाएगा। वैसे दो तरह की डायबिटीज है, डायबिटीज इंसिपिडस भी है जिसमें पानी की बॉडी बॉडी में क्या होती है, बार बार यूरिनेशन होता है, और एक होता है डायबिटीज मेलिटस जिसमें बॉडी से यूरिन पास में दौरान शुगर भी निकल जाती है, ग्लूकोज निकल जाती है, और इसका ओवर सिक्रेशन हो जाएगा तो आदमी कोमा में जा सकता है, समझ गए। ग्लूकागॉन नाम का एक और हार्मोन है जो अल्फा सेल्स पैदा करती है स्प्लीन की, ठीक है। आपको सिर्फ क्या करना है, डेफिशिएंसी और उस डेफिशिएंसी हाइपोसिक्रेशन और अंडर सिक्रेशन पढ़ना है। हार्मोन कहां पैदा हो रहा है ये पढ़ना है, ठीक है, और एक्स्ट्रा कुछ नहीं करना है, ठीक है। आगे देखिए, ये पिट्यूटरी ग्लैंड है, मैंने कई बार बोला ये मास्टर ग्लैंड है क्योंकि ये सारे और एंडोक्राइन सिस्टम को कंट्रोल करता है। इसके बीच में एक सेंटर में क्या है, इंटरमीडिएट लोब है जो पोस्टीरियर और एंटीरियर पार्ट को कंट्रोल करता है। यही पोस्टीरियर पार्ट एडीएच, क्या एडीएच हार्मोन पैदा करता है जो कि यूरिन की मात्रा को कंट्रोल करता है, ठीक है। Growth hormone, yes, growth hormone पाया जाता है एंटीरियर वाले पार्ट में। जो आप अगर लंबे हो जाते हैं, अगर आपके क्लास में कोई ताड़ का पेड़ है, हाँ हाँ कोई लंबा या लड़की लंबी है, तो समझ जाइए जीएच हार्मोन ज्यादा पैदा हो गया था, ठीक है ना। ज्यादा जीएच हार्मोन अगर लेटर एज में पैदा होगा, हाँ जब एडल्टहुड में पैदा होगा, तो उसके मुंह और गाल मोटे मोटे हो जाएंगे, इसको कहते हैं एक्रोमेगैली। उसी तरह से मैंने कहा ये हार्मोन पोस्टीरियर ग्लैंड में भी होते हैं, एडीएच, यूरिन की मात्रा को, इसकी वजह से, इनकी डेफिशिएंसी की वजह से एक बीमारी होती है, नाम है डायबिटीज इंसिपिडस, जिसमें आदमी बार बार यूरिन जाने लगता है, ठीक है ना। ऑक्सीटोसिन नाम का एक हार्मोन होता है जो ये फिर से पैदा करता है पोस्टीरियर, कौन, किसकी बात करें, पिट्यूटरी ग्लैंड की। चलो, ये फीमेल में एक्चुअली हेल्प करता है बेबी को बर्न करने के दौरान। रिप्रोडक्टिव सिस्टम, रिसेंटली मैंने एक बार फुल स्लॉट वीडियो बनाया है। आपको इस चैप्टर में क्या करना है, इस चैप्टर में मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का डायग्राम ड्रॉ नहीं करना है प्लीज, लेबलिंग विथ फंक्शन आना चाहिए, लेबलिंग विथ फंक्शन आना चाहिए।
एक एक पार्ट का लेबलिंग और फंक्शन आना चाहिए। सिमिलरली आपको फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन का लेबलिंग विद फंक्शन आना चाहिए। That's it. This brings to the end of your entire biology. खुशी हृदय, एक बात तुम लोग से इतना कहूंगा कि अगर अलग से ही रिप्रोडक्टिव सिस्टम पूरा वन शॉट देखना चाहते हो तो मैंने आपके रिक्वेस्ट करने पर इसको बनाया था जी। हाँ, वो पॉपुलेशन पोल्यूशन नहीं पढ़ा दे, जरूरी है क्या? देखें बच्चे मेरे क्या कह रहे हैं, मैं देखना चाहता हूं। चलिए, अगर खुशी कह रही है सर वो भी पढ़ा दीजिए। ये सब पॉपुलेशन और वो जो चैप्टर है उसमें कोई डायग्राम भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, छोटे छोटे बस एमसीक्यू क्वेश्चन बन सकते हैं उसमें। भाई नेटेलिटी एक वर्ड आ गया, ग्रोथ रेट एक वर्ड आ गया, और क्या है बाकी तो और कुछ है नहीं। मैंने आपको ये चैप्टर डिस्कस कर लिया है, वीडियो भी बना दिया है, अगर डाउट लगेगा तो एक बार गो थ्रू जरूर कर लीजिएगा। चलिए, thank you and take care. और बायोलॉजी आपके बस में, आपके मुट्ठी में है। हम करेंगे कल से हिंदी की भी तैयारी। एक रिक्वेस्ट करूंगा, please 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 please, जब तक आप ड्रॉ नहीं करेंगे बायोलॉजी स्वयं, मैंने जिस जिसको कहा है ड्रॉ करने का उसको ड्रॉ करके ही करना, और जिसको कहा है लेबलिंग के लिए उसका डायग्राम प्लान करके लेबल करके वन टू थ्री पार्ट्स करके प्रैक्टिस कर लेना। Bye from now, take care.